हेलो, आवाज आ रही है आपको? क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं अच्छे से? क्या आवाज आ रही है बराबर? टुन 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 टुन। कैसा लग रहा है लास्ट लेक्चर है? कैसा लग रहा है लास्ट लेक्चर है? कैसा लग रहा है लास्ट लेक्चर है? <laughs> चलो चालू करें। अच्छा पार्टी। अरे क्या हो गया? ओ, ऐसे neet छूट जाएगी, ऐसे लेक्चर में आके छूट गया ना। <laughs> चलो क्या हाल चाल बताओ, सब बढ़िया है? सही है? <laughs> चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कैसे हो यार? मुझे बड़ा अजीब लग रहा है यार, मतलब क्या सफर रहा है अपना ना, one shot ले लेके ले लेके ले लेके बहुत खतरनाक लग रहा है ना। ऐसा लग रहा है क्या ही कर दिया यार अपन ने। बहुत मुश्किल काम था बेटा इतने सारे one shot लेना। तो one shot अपन ने ली है और one shot में पूरा सिलेबस खत्म करना, हर चैप्टर में कुछ भी नहीं छोड़ना। ऐसा भी नहीं कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, पूरा पूरा चैप्टर करना। इजी नहीं था, आप लोगों के लिए भी इजी नहीं था भाई, झेलना पड़ता है, गंदी सी शक्ल है। कोई सुंदर से लड़की होती तो एक बार अच्छा भी लग जाता है भैया देखने में कि पाँच छः घंटे देख लिया। ये गंदी शक्ल वाले आदमी को देख रहे हो तुम छः छः घंटे तक, सात सात घंटे तक, अच्छा नहीं लगता है ना। <laughs> ठीक है, पर कोई बात नहीं है, ऐसा भी होता है। <laughs> कोई बात नहीं, होता है। पर हाँ मेहनत बहुत करी है। अब आज के लेक्चर की कुछ खास बात, ठीक है, कुछ कुछ जिसमें इलेवेंथ क्लास के बच्चे भी आए, ठीक है, ड्रॉपर्स। तो अब देखते हैं एंड तक ज्यादा इलेवेंथ के बच्चे रहेंगे या ड्रॉपर रहेंगे, और लीडर बोर्ड में कौन आएगा। इलेवेंथ वाले अगर आके ड्रॉपर तुम लोगों को पीछे कर गए ना, तो मतलब फिर समझ लो क्या ही हो जाएगा, है ना, इज्जत, इज्जत के इज्जत के कचरे हो जाएंगे भैया। और इलेवेंथ वालों तुम्हारा बराबरी ड्रॉप रोज है, देख लो, ठीक है। <laughs> चलो ठीक है, चालू करें लेक्चर को, ठीक है, let's start the lecture. तो one shot unit and dimensions, क्या क्या पढ़ेंगे आज के लेक्चर में, बात करते हैं। पहले वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज, इनकी बात करेंगे। तो ये क्या होता है बेटा, ये लेंथ नापने के अलग अलग तरीके, जैसे आप अब तक स्केल से नापते थे ना, ये अब स्कूल में एक्सपेरिमेंट वगैरह में इनसे करवाते। इनके ऊपर अभी इस साल जेईई मेन से भी सवाल आया था, तो इनके ऊपर पिछले एक दो साल तीन साल सवाल आने लग गए एक्सपेरिमेंट वाले, तो इन्हीं के ऊपर आते एक्सपेरिमेंट है, बाकी और किसी पे आते नहीं है, तो इनको अपन अच्छे से कर लेंगे। बाकी थोड़े बहुत एक्सपेरिमेंट आपको जितने भी सिलेबस के सब क्लास के अंदर पढ़ाए हैं वैसे तो, पर ये दो अलग से थोड़े से पढ़ने पड़ते हैं, तो उनको अच्छे से पढ़ेंगे अपन, ठीक है। छह कोइंसिडेंस और बारह बबलू Dimension. सर ये क्या होता है? बहुत मजेदार चीज है, मजा आएगा। छह ऐसे कोइंसिडेंस और बारह से बबलू Dimension है आपका। तुम देखोगे ninety nine, ninety percent question इसी से फंसता है पूरा का पूरा neet में। तुम देखो अभी दिखाऊंगा, प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, ठीक है। फिर बात करेंगे एरर।
जो गलतियां आप करते हैं जीवन में बहुत सारी, सिग्निफिकेंट फिगर, राउंडिंग of की बातें करेंगे, और आखिरी में इंट्रोडक्शन पढ़ लेंगे चैप्टर का। हाँ ही सर आखिरी में, हाँ आखिरी में पढ़ेंगे बेटा, ठीक है, क्योंकि इंट्रोडक्शन से क्वेश्चन नहीं आते, <laughs> ठीक है, तो इसलिए आखिरी में पढ़ लेंगे। अपन बहुत simple to the NEET point of view लेके चलेंगे, ठीक है, और जिसको कुछ भी नहीं आता उससे भी सारे सवाल बनेंगे, चिंता मत करो, ठीक है। तो लोड की बात स्टार्ट करते हैं लेक्चर को बेटा। neet का सिलेबस आपके लिए आपके सामने है, यूनिट of मेजरमेंट की बात है, ऐसा UNITS की थोड़ी बात होगी, लीस्ट अकाउंट, सिग्निफिकेंट फिगर्स की बात होगी, एरर्स की बात होगी, डायमेंशंस की बात होगी, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है, बड़ा मजा आएगा, ठीक है। फिर वर्नियर कैलिपर, स्क्रू गेज की बातें होगी। यही neet का सिलेबस है, यही अच्छे से अपन करते हैं, ठीक है। रेडी हो? <laughs> चलो करते हैं लेक्चर को। शुरुआत करेंगे वर्नियर कैलिपर से। बड़ा अजीब सा इंस्ट्रूमेंट है, ऊपर सिंग निकले होते हैं, अजीब से ही कुछ होता है, ठीक है। और बोलते हैं इससे लेंथ मेजर करो। स्कूल में कराते थे ये, किस किसने स्कूल में कराए, किस किसने नहीं कराए, ठीक है। तो बड़ा अजीब सा इंस्ट्रूमेंट होता है, ऐसे कुछ अजीब से टेढ़े मुंह जैसे दिखते हैं, ऐसे घोड़े के मुंह टाइप नहीं दिखते, थोड़ा थोड़ा सा देखो, ऐसे घोड़े का मुंह है, पीछे घोड़े के कान टाइप ऐसे लग रहा है घोड़ा ए, ने ऐसे खड़ा हुआ है, तो बकरी हो गई, बकरी ऐसा भी दिखता है ऐसे तो, ठीक है। तो देखो ऊपर इस टाइप के दो से अलग अलग रहते हैं, इनको बोलते हैं, और नीचे भी दो रहते हैं, इनको बोलते हैं जॉज, जबड़ा। जब मुंह खुलेगा बकरी, जब बकरी जब जबड़ा निकलेगा, ठीक है। रिवीजन क्लास के बारे में बात करते हैं ना बेटा, पहले ये सिलेबस आज खत्म करते हैं अपन, ठीक है। टेक्निकली मंडे को ये हो जाना चाहिए था, और मंडे को मेरी तबीयत थोड़ी खराब हो गई थी। तो ऊपर वाले जो होते हैं इनको बोलते हैं इनर जॉस, इनका नाम दिया गया इनर जॉस, और जो नीचे वाले होते हैं उनको बोलते हैं आउटर जॉस। आउटर जॉस बड़ा सिंपल है, मुश्किल कुछ नहीं होता बेटा, ठीक है। अब दो स्केल इसमें दिखती है, एक ऊपर की तरफ एक स्केल दिखता है, एक नीचे की तरफ स्केल दिखता है। ऊपर वाले को नाम दिया गया मेन स्केल, ठीक है, और नीचे वाले को नाम दिया गया वर्नियर स्केल। वर्नियर भाई ने बनाया तो अपना नाम तो देगा ना भाई, वर्नियर स्केल की बात करी इसने, ठीक है। अब जो होता है ये अंदर से ऐसे ये हरे कलर का दिखा है ना, ये, ये वाला पार्ट मूवेबल होता है, आगे पीछे मूव कर सकते हो। ये फिक्स होता है ये वाला जो, इसको मूव नहीं कर सकते, दिस इज फिक्स। दूसरा वाला मूवेबल होता है। तो अब क्या करते हैं, जो भी आपको लेंथ नापनी है इसके अंदर फंसा के ऐसे जबड़ा बंद कर देते हैं, ठीक है। अब थोड़ा थोड़ा इसके बारे में पढ़ेंगे, फिर समझेंगे ये काम कैसे करता है, क्यों इसकी इंपॉर्टेंस है, क्यों पढ़ते हैं इसको, स्केल से बेटर ये क्यों होता है, बात करेंगे, बड़ा मजा आएगा, ठीक है। तो देखो बात करते हैं, पहले सबका काम समझते हैं, ठीक है। कभी जैसे लेट से सिलेंडर है, आपको इसके अंदर की डायमीटर नापनी है, जैसे पाइप पाइप होता है ना, अब पाइप में बाहर जैसे पाइप है, एक थिकनेस होती है पाइप में, तो अगर आपको अंदर की डायमीटर नापनी है तो आप इनर जॉस यूज करो, ऊपर वाले ऐसे अंदर लो, ऐसे जबड़ा फंसा दो अंदर, तो यहाँ जो लेंथ आ जाएगी वो निकाल लेंगे अपन। कैसे निकालते हो सीखेंगे। आउटर, इसका नाम आउटर जो क्यों रखा नीचे वालों का, क्योंकि उनसे आउटर डायमीटर नाप सकते हो आप, इजी है। और ऐसे अलग अलग चीजों की किसी की भी लेंथ इससे नापी जा सकती है। पीछे जो टेल होती है ना बेटा, टेल का यूज है डेप्थ नापने में, किसी कुएं या किसी भी पाइप वाइप की ऐसे डेप्थ या लेंथ नापनी हो, मेनली डेप्थ नापने में काम आती है।
सबका अपना अपना यूज है, ठीक है। अपन को मेनली अपने सिलेबस में इस पे बात करेंगे सारी की सारी, बड़ा इंटरेस्टिंग है। आप समझते हैं ये काम कैसे करता है। देखो समझो, वर्नियर कैलिपर का कंसेप्ट बहुत सिंपल है। जैसे लेट्स एग्जांपल मैं यहाँ पे दो, दो रिमोट ले लेता हूँ, ठीक है। देखो ये दो रिमोट है, बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, मुश्किल कुछ नहीं। देखो चलो एक काम करो, पहले समझो लीस्ट काउंट क्या होता है। लीस्ट काउंट मतलब क्या होता है, सबसे छोटा, सबसे छोटा कितना नाप सकता है। हर इंस्ट्रूमेंट का एक लीस्ट काउंट होता है, सबसे छोटा कितना नाप सकता है उसको लीस्ट काउंट बोलते हैं। जैसे एक आपका सिंपल जो स्केल होता है जो आपके नॉर्मल घर में आप यूज करते हो, स्टील का या प्लास्टिक का, zero three four five six seven eight nine ten, ऐसे ये, ये कितना नाप सकता है, ये सेंटीमीटर में होता है, जीरो सेंटीमीटर वन सेंटीमीटर। बताओ इसका लीस्ट काउंट एलसी कितना है, आप लोग बताओ इसका लीस्ट काउंट कितना होगा। बहुत सिंपल सवाल है बेटा, इस स्केल के सबसे छोटा कितना नाप सकते हो, सबसे छोटा क्या नाप पाओगे आप बताओ। बड़ा सिंपल है, मुश्किल कुछ नहीं है, इजी इजी है, बहुत मुश्किल नहीं है, अरे भयंकर आसान है चीजें। बताओ जल्दी बताओ, सबसे छोटा क्या नाप सकते हैं इससे? इससे सबसे छोटा नाप सकते हैं बेटा। देखो ये एक सेंटीमीटर है, देखो इसमें दस हिस्से करे गए, तो ये एक छोटा सा जो हिस्सा होता है ये कितने का होता है, एक मिलीमीटर का होता है। इसे छोटा नापना पॉसिबल नहीं है। तो जो आपका नॉर्मल स्केल होता है उसे सबसे, उसका लीस्ट काउंट कितना हो जाता है बेटा, एक मिलीमीटर। अरे आया, इससे छोटा नाप नहीं सकते आप, पॉइंट वन सेंटीमीटर या एक मिलीमीटर जो चाहे बोल लो, तो सबसे छोटा ये नाप सकते हो। जैसे एक आपका थर्मोमीटर ले लें, जैसे लेट से थर्मोमीटर है आपका ये, ऐसा, ठीक है, इसमें लाल लाल कुछ भरा हुआ है अंदर, इसमें ट्यूब होती है, मर्क्यूरी भर जाता है ट्यूब में, मर्क्यूरी एच जी, ठीक है, तो इसे भरा हुआ है मर्क्यूरी इसके अंदर, इसके अंदर ऐसा दे रखा है one degree Celsius, two degree Celsius, three degree Celsius, चार डिग्री, ऐसा करते करते सबसे छोटा कितना नाप सकते हो आप इससे बताओ, इसका लीस्ट काउंट कितना होगा। हर इंस्ट्रूमेंट का एक लीस्ट काउंट होता है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना, उससे छोटा आप नाप ही नहीं सकते, पॉसिबल ही नहीं है नापना। बताइए जल्दी से। <laughs> हाँ बेटा, वो छोटे लाइन्स कितने होते हैं बेटा, दस लाइन होती है ना, तभी तो एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होते हैं। सबसे छोटा कितना नाप सकते हो आप इसे बताओ सर? एक डिग्री नाप सकते हैं सर, एक डिग्री का डिफरेंस। अच्छा, इसको मैंने चेंज कर दिया, इसमें बीच में भी ऐसी लाइनें लगाने लग गया, बताओ इसका लीस्ट काउंट कितना होता है। अच्छा, एमबीबीएस में भी लीस्ट काउंट पे सवाल आता है, बहुत सही सवाल होता है, मतलब बताऊंगा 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 एंड में बताऊंगा, याद दिला देना मेरे को लास्ट में। बताओ सर एमबीबीएस में कैसे सवाल आते हैं, फर्स्ट ईयर में सवाल पूछते हैं बेटा, और उसमें जो गलती करते हैं ना उसकी वाट लगा देते हैं फिर। अब कितना हो जाएगा, देखो अब इसके बीच का आधा भी नाप पा रहा है ये, तो अब लीस्ट काउंट अब नया कितना हो जाएगा बेटा, पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस।
बात समझ में आई? बड़ा इजी है। <laughs> क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन ले लेते हैं बेटा, एंड में बात करते हैं क्या लेना है अगला। वर्नियर कैलिपर में आप देखते हैं लीस्ट काउंट कैसे होता है बेटा। सिंपल सा एक चाहिए, आपके पास एक ये डंडा है दस मीटर का, और एक और डंडा ले लेते हैं अपन नौ, अपन ले लेते हैं चलो सात मीटर का। ये दो, दो डंडे आपके पास हैं, सबसे छोटा क्या डिस्टेंस नाप सकते हो आप? तो देखो ये दो डंडे, एक दस मीटर का डंडा है और एक ये सात मीटर का डंडा है। इन दोनों में से सबसे छोटा क्या नाप सकते हो? दस मीटर नाप सकते हो या सात मीटर नाप सकते हो? चलो आपके पास ऑप्शन दे रहा हूँ, ए बी सी डी तो नहीं होगा। ए है दस, बी है सात, सी है तीन, डी है दो। चलिए फोर्टी फाइव सेकेंड दे देता हूँ, बताइए सबसे छोटा क्या नाप सकते हो आप इससे? बड़ा सिंपल है, तो मुश्किल नहीं, आसान सा कंसेप्ट है बेटा। सबसे छोटा क्या नाप सकते हो आप? समझो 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 समझो, बड़ा डंडा छोटा डंडा, बड़ा डंडा छोटा डंडा, बताओ सोचो। बड़ा इजी, मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। देखो बेटा आप सबसे छोटा नाप सकते हो दस और ये, ये समझना, ध्यान, ध्यान से समझना बेटा, सबसे छोटा क्या नाप सकते हो, देखो ध्यान से समझना। और आप सब गलत बोल रहे हो, गलत क्यों बोल रहे हो सर? देखो सब देखो, जब ये दो डंडे ऐसे रखे हुए हैं तो ये डिस्टेंस भी तो हो गया, देखो ये डिस्टेंस दिख रहा है जो इन दोनों के बीच का है, ये डिस्टेंस भी तो आप नाप सकते हो भैया कि कोई अगर यहाँ फंस गया, हमारा कोई बबलू यहाँ आके फंस गया तो एग्जैक्ट इसके बीच में, तो उसकी लेंथ कितनी हो जाएगी? टेन माइनस सेवन, तो उसका लीस्ट काउंट कितना हो जाएगा बेटा? तीन मीटर होगा। समझ में आया बच्चों बात? अरे बोलो समझ में आया? बड़ा इजी कंसेप्ट है बेटा ये, पर ये कंसेप्ट पे पूरा एक इंस्ट्रूमेंट बना डाला अपन ने। आप इसको भी तो नाप सकते हो बबलू को जो इनके बीच में आया है, दिमाग कॉमन सेंस इस्तेमाल करना है। तो आंसर क्या होगा? तीन तक, सबसे छोटा आप तीन नाप सकते हो उसमें, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। देखिए कितने लोगों ने सही करा और बहुत कम लोगों ने, मैक्सिमम लोगों ने यही गलती करी, साथ करा। अब समझ में गलती क्या होती है बेटा? यही कंसेप्ट पूरा वर्नियर कैलिपर का, इस कंसेप्ट पूरा वर्नियर कैलिपर बन गया, ठीक है। समझो वर्नियर कैलिपर में क्या होता है बेटा, दो स्केलें होती है, एक ऊपर स्केल चलती है और एक नीचे स्केल चलती है। ऊपर स्केल जो होती है उसका लीस्ट काउंट को बोलते हैं अपन मेन स्केल डिवीजन। क्या बोलते हैं बेटा? Main scale division. इसको एम एस डी से भी लिखते हैं, मैं इसको मूछ वाला एम बना के भी लिखता हूं, मूछ वाला एम। तो ये छोटे से की लेंथ क्या है? मूछ वाला एम, ठीक है। नीचे जो होता है वर्नियर स्केल चलता है बेटा, इसमें थोड़ा सा छोटा होता है, ये थोड़ा सा छोटा होता है, थोड़ा सा छोटा होता है। तो इसके अंदर ये जो एक डिस्टेंस होता है इसको बोलते हैं क्या? वर्नियर स्केल डिवीजन। अपने नाम पे रख दिया छोरे ने, वर्नियर स्केल डिवीजन।
तो ये इसको वीएसडी भी बोलेंगे और मैं चिड़िया उड़ वाला भी बोलता हूं इसको, चिड़िया उड़, चिड़िया उड़ वाला भी, ठीक है, चिड़िया उड़, चिड़िया उड़ वाला भी बोलता हूं मैं इसको। तो आपके पास वही दो डंडे आ गए बेटा, समझो, एक मेन स्केल वाला और इससे थोड़ा सा छोटा होता है ये वर्नियर स्केल वाला, चिड़िया उड़। आप बताओ इसका लीस्ट काउंट क्या होगा? बड़ा सिंपल है, मुश्किल मुश्किल क्वेश्चन, आसान सवाल होता है बेटा, जल्दी बताइए what will be the least count. अरे बोलो क्लियर है, बताओ। मुच्छड़ वाला एम इतना इस छोटा इससे नाप सकते हो आप, इसे छोटे, इससे चिड़िया उड़ वाला एम वी नाप सकते हो, चिड़िया उड़ वाला वी नाप सकते हो, इन दोनों का लीस्ट काउंट क्या हो जाएगा? <laughs> बोलो बोलो बोलो, बहुत सही। महेंद्र, महेंद्र सिंह धोनी और विराट सिंह धोनी, अरे बेटा क्या बात कर दी आपने। <laughs> चलो देखो, दो चार लिखो, बहुत सही। पोल बेटा आप यूट्यूब पे यस नो कमेंट या जो भी एबीसीडी टाइप कर दिया करो, पोल रजिस्टर कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा बेटा, मुच्छड़ माइनस चिड़िया, ये निकलता है आपका लीस्ट काउंट, क्योंकि इतना छोटा नाप सकते हैं। जनरली अलग-अलग टाइप के स्केल होते हैं बेटा। जनरली ये मेन स्केल तो आपका 1 मिलीमीटर के अराउंड ही होता है, जैसे नॉर्मल स्केल होता है, ठीक है। वर्नियर स्केल जनरली कितना हो जाता है बेटा, 0.9 एम एम हो जाता है। तो जनरली लीस्ट काउंट जो होता है कितना आ जाता है वो 1 माइनस 0.1, यही वाला आपके स्कूल में होता है जनरली। तो 0 1 माइनस 0.9, 0.1 एम एम तक नाप सकते हो आप इससे। तो वर्नियर कैलिपर का यूज क्या हो गया बेटा, और छोटा डिस्टेंस नाप पा रहे थे। नॉर्मल स्केल से कितना नाप पा रहे थे आप, 1 मिलीमीटर तक का, यहां पे 0.1 मिलीमीटर तक आप नाप पाते हो। यही डिफरेंस होता है और कोई फर्क नहीं है, ठीक है, सिर्फ यही डिफरेंस होता है और यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, छोटा छोटा नापने के काम आता है। आओ समझते हैं सवाल, डायरेक्ट सवाल देखेंगे पहले। बताओ smallest main scale division M, मुच्छड़ एम, मुच्छड़ 1 M M. Smallest vernier scale division कितना है? चिड़िया उड़ू 0.9 एम एम। लीस्ट काउंट बताओ कितना होगा इसका। आपको पास करने के लिए पूरे 10 सेकंड दे रहा हूं मैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। कैसा मुच्छड़ माइनस चिड़िया, सिंपल है भाई। 1 माइनस 0.9, 0.1 एम एम होगा। अगला सवाल करो, स्मॉलेस्ट मेन स्केल डिवीजन 1 दे दिया और वर्नियर का 1.3 दे दिया, वर्नियर बड़ा हो गया, कोई दिक्कत नहीं, अभी भी सब्ट्रैक्ट ही करना है। लीस्ट काउंट बताओ, वही होगा, बड़ा माइनस छोटा कर दो, चिड़िया माइनस एम कर दो, एक ही बात है भाई। दो लकड़ियां हैं, एक एक की, एक 1.3 की, सब्ट्रैक्ट ही करना है लीस्ट काउंट के लिए, कितना हो जाएगा 1.3 माइनस 1। ऐसे सवाल सिलेबस में आते नहीं, सिर्फ आपको कंसेप्ट के लिए बता रहा हूं कि हो जाता है ऐसा भी। 0.3 एम एम, सिंपल है। अगला सवाल बताइए, स्मॉलेस्ट मेन स्केल डिवीजन मुच्छड़, स्मॉलेस्ट वर्नियर है 0.99, चिड़िया उड़, बताइए लीस्ट काउंट कितना हो जाएगा? हो जाएगा मुच्छड़ माइनस चिड़िया उड़, कितना हो जाएगा? वर्नियर स्केल वी से <laughs> चिड़िया उड़, 1 माइनस 0.99, 0.01, और छोटा नाप सकता है बेटा। और ये आखिरी वाला एक होमवर्क लो, तो आपको निकालना है कि कैसे निकाला जाता है। इजी है तो मुश्किल मुश्किल नहीं है, ठीक है। अगली चीज पे आते हैं, देखो बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है। अब देखो ध्यान से देखना बेटा, थोड़ा सा ये सवाल इधर आगे आ गया, आगे ले जाता हूँ इसको मैं, एक सेकंड रुकना है ना। ओके समझते हैं कैसे वर्नियर कैलिपर काम करता है, समझो बहुत ध्यान से देखना बेटा। How does vernier caliper work. तो तीन स्टेप में अपन काम लेते हैं इसका। पहली स्टेप में अपन क्या करते हैं, पहली स्टेप में क्या करते हैं अपन, इसको पहले यहाँ जी-, एकदम जीरो पर आके सटाक कर देते हैं, और ये ऊपर और नीचे की लाइन एकदम मैच होनी चाहिए, ये हमेशा मैच होनी चाहिए। इसको देखते हैं जीरो एरर तो नहीं है, मतलब अगर ये मैच नहीं हो रही मतलब कुछ गड़बड़ है, डिफॉल्ट है, फॉल्टी आ गया है, तो चेक करना पड़ता है। वरना स्कूल वाले होते हैं ना, पैसे ले लेते हैं बाद में, बोलते हैं कि तुमने सही दिया था, तुमने खराब करके दे दिया, लाओ हमको 500 रुपए लाओ फाइन में। स्कूल वालों को तो फाइन काटने का जो शौक है ना, कोई हद ही नहीं होती। तो पहले चेक कर लिया करो स्कूल में, ये जीरो एरर चेक करते हैं, step number 1। Step number 2, object फंसा दो इसके अंदर, तुम्हें ये नापना है, ये नापना है, ये नापना है, जो नापना है इसको इसके अंदर फंसा दो, फंसा दो, दोनों जबड़े में डाल दो। घोड़े के पहले देखो, घोड़े का जबड़े देखो बंद होने पे सही है, फिर जबड़े से नापना, पहले से ज-, जबड़ा बंद कर दिया आपने, सही है ये, फिर ये डाल दिया, आओ आओ ये लाइन नापेंगे, कैसे नापेंगे देखो, बड़ा आसान है। क्या करते हैं अपन बेटा देखो, ऐसे सपोज यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट फंस गया आके, ऑब्जेक्ट जबड़ों में फंस गया आके। अब इसको जूम करके देखेंगे कैसे काम चलता है, देखना ध्यान से बेटा। लेट से ये आपका ऑब्जेक्ट को यहाँ पे आके फंसा, ऐसा ऑब्जेक्ट फंस गया, तो आप देखोगे ध्यान से देखना मेन स्केल पे कहां पे आ रहा है ये। मेन स्केल 1 मिलीमीटर में चल रहा है, देखो ये 10 मिलीमीटर, 20 मिलीमीटर, 30, क्या आपको दिख रहा है? 30 से थोड़ा सा आगे है ये, हट रहे डिलीट हो तो 30 से थोड़ा सा आगे दिखा आपको, ये 30, 31, 32, इधर देखो ध्यान, ये ऐसा, इसको थोड़ा जूम करके दिखा दिया, ये ऐसा कुछ 32 पे आ रहा है। तो आपका जो, अब आपको एग्जैक्ट नहीं बता सकते आप इन दोनों के बीच का है, तो जो इसकी लेंथ होगी वो 32 से लेकर 33 मिलीमीटर के बीच में होनी चाहिए, या आपने मेन स्केल से नाप दिया, ठीक है। अब एग्जैक्ट निकालने के लिए वर्नियर काम आएगा। कैसे आएगा भैया, आएगा बताएगा, चिंता ना करो, सिंपल है, मुश्किल कुछ नहीं है। आप क्या करोगे, उसको जबड़े में अंदर फंसाया और ये स्केल देख रहे हैं आपने, हाँ 32 आ रहा है सर, यहाँ पे फंसाया आकर। अब क्या करोगे बेटा, देखना ध्यान से, यहीं पर वर्नियर स्केल जैसे यहाँ पे फंसा हुआ है, तो वर्नियर स्केल क्या करता है बेटा समझना, वो जो इतना सा हिस्सा आपका था, ये जो आपका एक हिस्सा इतना सा था, इसको जूम करके इतना बड़ा हिस्सा बना देता है ताकि आप एग्जैक्ट नाप पाओ। वर्नियर ने क्या करा, जूम का काम कर दिया, तो जो आपका इतना सा एक मिलीमीटर था उसके 10 हिस्से कर दिए वर्नियर ने, दिख रहा है आपको? ये, ये हटा दो, हाँ ये बकवास लिखा हुआ है, इसने क्या कर दिया, इसके 10 हिस्से कर दिए। अब देखो ध्यान से कैसे करोगे, आपको देखना है कौन सा इससे मैच मार रहा है। देखो आपको लाइन देखनी है, ये थोड़े पीछे आ रही है, थोड़े पीछे आ रही है, थोड़े पीछे आ रही है, करते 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 देखो ये 9 वाली जो लाइन है ये थोड़ी सी एकदम स्ट्रेट लाइन में फंस रही, दिख रहा है आपको? थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा बेटा, थोड़ा डायग्राम रफ है, आगे अच्छे डायग्राम आएँगे, ठीक है। ये 9 वाली लाइन देखो एकदम एकदम सीधी फंस रही है इसके ऊपर, इसका मतलब क्या है, ये 1 मिलीमीटर का है, जो बचा हुआ 1 मिलीमीटर था, इसके 10 हिस्से फाड़ दिए, 10 हिस्से फाड़ के कर दिए। एक हिस्सा कितने का, 0.1 एम एम का। तो बताओ ये यहाँ से यहाँ तक की ये लेंथ कितनी हो जाएगी, जल्दी बताओ, ये हो जाएगी 0.9 एम एम। तो ये जो था यहाँ तक तो 32 आ गया था, और इसका चूँकि एक ये एक एम एम के फाड़ के हिस्से कर दिया आपके वर्नियर कैलिपर में, सिंपल है, मुश्किल कुछ नहीं है। तो इसकी एक्चुअल लेंथ क्या हो जाएगी, ये प्लस इतना सा और ऐड करना है आपको, इतना सा मतलब यहाँ पे 9 तक आया ये, तो इसकी जो एक्चुअल लेंथ हो जाएगी कितनी हो जाएगी, 32 और 0.9 जोड़ो तो 32.9 एम एम या 3.29 सेंटीमीटर में। बेटा इसमें देखना सेंटीमीटर और मिलीमीटर में बहुत घपला करते हैं क्वेश्चनों में, आया भी है समझ में आपको? समझ में वर्नियर कैलिपर यूज कैसे होता है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन होते हैं, बहुत टफ सवाल, इसमें एक ही सवाल आता है बस, और सवाल ही नहीं बनते, दो सवाल, दो सवाल, सवाल ही नहीं। और मैं तो प्रैक्टिकल यूज करना सिखा रहा हूँ क्योंकि एक्सपेरिमेंटल पढ़ना है ना, अभी एक मेरे पास पढ़ा हुआ नहीं वर्नियर, वरना लाके दिखा देता। सिंपल होता है, बहुत आसान होते हैं सवाल, ठीक है। कुछ जिसने कभी जीवन में देखा वो भी कर लेगा। अब तो कुछ नहीं, इस एक मिलीमीटर को फाड़ के बड़ा कर दिया, वो जूम करते हो ना आप, जूम कर लिया मैग्नीफाइंग ग्लास में, जूम कर दिया, तो मानो ये मैग्नीफाई होके इतना बन गया। अब आपको ये दूसरा निकालना है डिस्टेंस, तो देखो जिसमें मैच कर रहा है वो डिस्टेंस हो जाएगा। एक दो सवाल और करते हैं, ठीक है। <laughs> अब इजी हो जाएगा। देखो अब बहुत सुंदर डायग्राम अपन ने बनाए, इससे आपके लिए सॉल्व करना बहुत आसान हो जाएगा।
आपको लेंथ बतानी है, ये मिलीमीटर में और ये फटा हुआ हिस्सा है। सबसे पहले स्टेप वन आप देखोगे क्या, कहां तक ये यहां पे आ रहा है। चलो कुछ नहीं, आप मुझे बता दो इसके मिलीमीटर में लेंथ कितनी होगी, वर्नियर का पार्ट छोड़ो अभी। ये क्या दिख रहा है आपको, 20 11 12 से 20 तक आ गया, 10 11 12 से 20 तक आ गया, ये कहां पर फंसा बताओ। इसकी इसको बोलते हैं main scale reading, M S R, main scale reading कितनी होगी बताओ चलो। और इसमें देखो ये कहां फंस रहा है कि यहां कहीं फंस रहा है इसके आगे, तो ये बताओ इसमें मेन स्केल रीडिंग कितनी होगी, तो इतना बता दो। इंटीजर टाइप है, फर्स्ट वाला आपको करना है ट्राई, 45 सेकेंड से स्टार्टिंग द पोल। फर्स्ट वाले में बताओ मेन स्केल रीडिंग कितनी होगी, बस इतना सा बताना है, और ज्यादा आपसे एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा मैं, बस इतना सा बता दो पक्का बेटा। एमएम मत लिखो, ऑप्शन रजिस्टर नहीं करेगा, सिर्फ सिर्फ डायरेक्ट लिख दो 21 22 कितनी होगी, कि भाई 21 तो है ये कम से कम, जल्दी बताओ। तो मेन स्केल रीडिंग क्या आ रही है इसकी, दिख रहा है आपको, देखो 20 के आगे 21, तो मेन स्केल रीडिंग क्या आ गई बेटा इसकी 21 एमएमए पर लिखने की जरूरत नहीं है, वो ऑप्शन रजिस्टर नहीं करेगा। तो मेन स्केल रीडिंग आई इसकी, अरे ये तो एबीसीडी हो गया, इसको <laughs> स्टॉप करते हैं, ये करके रिजल्ट देख लेते हैं। अभी तो इसमें तो एक भी नहीं आएगा, सॉरी। 21 सेकंड वाले का कर लेते हैं अपन अच्छे से, ठीक है, इंटीजर टाइप करना है। सेकंड वाले की बताओ मेन स्केल रीडिंग क्या होगी अब, सेकंड वाले की बतानी है आपको, इंटीजर टाइप है 20 21, देखो कित-, कितने जा रही है मेन स्केल रीडिंग सेकंड वाले की, बताओ जल्दी बताओ सेकंड वाले की क्या होगी। इजी है, मुश्किल नहीं है, एकदम आसान है। सेकंड वाले की मेन स्केल रीडिंग बताइए, इंटीजर टाइप है, 45 सेकंड से करिए ट्राई। सेकंड वाले की बताओ मेन स्केल रीडिंग क्या होगी। ये तो नॉर्मल स्केल का आपको निकालना ऑलरेडी आता है, बहुत सिंपल है, मुश्किल नहीं है, ठीक है। तैयार हो देखने के लिए आप? चलो देखें, तो ये हो जाएगी 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27। तो उसकी मेन स्केल रीडिंग कितनी हो गई बेटा, 27 हो गई। एमएम लिखने की जरूरत नहीं है आपको। आई होप सबको समझ में आ गया होगा, एकदम आसान है, ठीक है। देखिए कितने लोगों ने सही कर दिया। सेकंड वाले की जो मेन स्केल रीडिंग है कितनी आ रही है बेटा, 27। Stop the poll, check the result, कितने सही करा, तो काफी सारे लोगों ने सही कर लिया, 245, बहुत सही बेटा। अब देखो बात करें वर्नियर स्केल रीडिंग की, इसमें कितनी आती है, ये कितने का होता है, एक पॉइंट वन एम एम का होता है। आपको पहले देखना होता है कौन सा मैच मार रहा है। इसमें देखो कौन सा, आपको अब ये डिस्टेंस इतनू सा ये निकालना है, इसके लिए अपन यहां देखेंगे। देखो कौन सी लाइन है जो एग्जैक्ट मैच कर रही है। देखो पहली वाली तो पीछे है, दूसरी वाली भी थोड़ी सी पीछे है, तीसरी वाली भी थोड़ी सी पीछे है, ये थोड़ी सी आगे पीछे, ये वाली दिख रही है मेरे को। देखो ये वाली लाइन थोड़ी सी, देखो ये वाली, देखो थोड़ा आगे पीछे कर कर के देखो, ये वाली लाइन सबसे ज्यादा पास दिख रही है आपको, एग्जैक्ट मैच मार रही है ये वाली लाइन। देखो दिखा है एग्जैक्ट मैच मारते हुए, देखिए ये लाइन, ये भी थोड़ी सी बढ़ाने में गलती करी, थोड़ी सी ये भी हल्की सी आगे हल्के सी कम आगे, हाँ यहाँ पे देखो ये एग्जैक्ट मैच मार गई। देखिए आपको मैच मारते हुए लाइन, दिख रहा है आपको? इसमें काउंटिंग करो इससे, वन टू थ्री और ये four, five six seven eight nine और टेन, तो चार में आया, मतलब ये वाली ये लेंथ कितनी आ गई बेटा बताओ, जो यहाँ पर ये जो छूट गई ये आ गई कितनी, पॉइंट फोर एम एम। तो टोटल लेंथ कितनी आ जाएगी बताओ, ट्वेंटी वन तो थी और इसका पॉइंट फोर और आ गया मिलीमीटर। अब बताओ क्लियर हुआ? तो सेकंड वाला आप करके बताओ, अभी समझ में आया कैसे निकाला? इजी है तो मुश्किल कुछ ना होता बेटा, आसान सवाल होते हैं। इसमें बताओ बेटा, चलो अब इसमें देखो क्या हो रहा है, कहाँ मैच मार रहा है, ये तो नहीं है, ये नहीं है, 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 इन दोनों में से कहीं पे एक मैच है। देखो ये भी हल्का सा आगे, बहुत ध्यान से देखोगे ये वाला मुझे मैच दिख रहा है, एग्जैक्ट मैच हुआ है। अब बेटा देखो आपको एग्जाम में एग्जैक्ट मैच दिखेगा या स्कूल में एग्जैक्ट दिखता है, थोड़े बड़ी स्क्रीन पे दिखाना मुश्किल होता है, तो ये एग्जैक्ट मैच है, एग्जैक्ट मैच। अब आप गिन लो कितना हुआ, एक तो जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ वाला एग्जैक्ट मैच हुआ, तो ये हो गया पॉइंट एट एम एम। बताइए टोटल लेंथ कितनी आ जाएगी, जल्दी बताओ ये टोटल लेंथ क्या आएगी इसकी, जो भी आपने नापा होगा। अब, अब बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। ट्वेंटी सेवन तो था ही सही, इसका क्या आ गया, पॉइंट एट एम एम आ गया। ऐसे नापा जाता है बेटा ये चीज। बात समझ में आई कैसे होते हैं वाले सवाल, बड़े इजी होते, मुश्किल कुछ नहीं होते बेटा, ठीक है। चलो अब आओ समझाए कैसे आपको क्वेश्चन मिलते हैं, समझते हैं कैसे क्वेश्चन मिलते हैं, कैसे ये काम करता है, बहुत अच्छे समझेंगे, चिंता मत करो, बहुत मजा आएगा। चलो देखो, let's see how this works, ठीक है, ध्यान से देखना बेटा कैसा काम कर रहा है, देखो ध्यान से। अपन क्या करते हैं, इसको इस तरीके से बनाते हैं वर्नियर स्केल को कि इसके देखना ध्यान से, इसको मैं एग्जैक्ट आके यहाँ पे जीरो पे यहाँ मिला देता हूँ। चलो अरे ये तो एग्जैक्ट मिलने का नाम ही नहीं ले रहा, थोड़ा सा इधर है, ये ऐसे देखो ध्यान से, ऐसा मिलाते हैं अपन इसको कि देखना ऐसा वर्नियर स्केल बनाया जाता है कि इसके देखो यहाँ पे मेन स्केल के कितने डिवीजन है, दिख रहा है आपको ये, ये कितने डिवीजन है मेन स्केल के बताओ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ डिवीजन है। तो मेन स्केल के नौ डिवीजन, नौ इंटू मुच्छड़, सिंपल है, बराबर बराबर। वर्नियर के कितने डिवीजन आए गिनो, ये ये पूरा दस के दस हो गए वर्नियर के, तो दस चिड़िया, इनकी लेंथ बराबर होगी, देखो यहां से यहां तक की। ये बनाया ऐसा किया जाता है कि इसके नौ इसके दस के बराबर आ जाए, तो नाइन मेन स्केल डिवीजन टेन चिड़िया, एक चिड़िया की लेंथ कितनी हो जाएगी? नाइन मेन स्केल डिवीजन मुच्छड़ बाय टेन, कितना आ जाएगा? Point nine times of M. अच्छा, ये एक एम छोटा वाला जनरली कितना होता है? वन मिलीमीटर, तो पॉइंट नाइन एम कितना आ जाएगा? पॉइंट नाइन मिलीमीटर। तो लीस्ट काउंट कितना हो जाता है? मुच्छड़ माइनस चिड़िया, one minus zero point nine, zero point one M M आ जाता है। ये पूरा वर्नियर स्केल का कैसे सॉल्व करते हैं आपको आ गया। चलो यहां तक क्लियर हुआ कैसे करा बेटा? देखो <laughs> अरे वो देखो क्लियर हुआ कैसे करा गया, बड़ा इजी होता है लीस्ट काउंट निकालना। अब लीस्ट काउंट निकालते हैं सवालों में, सवाल करते हैं। पहला सवाल बताइए, दस डिवीजन है वर्नियर स्केल के, नौ डिवीजन मेन स्केल के बराबर आ गया है, स्टैंडर्ड है तो अपना स्टैंडर्ड वाला हो गया। तो मेन स्केल डिवीजन जो है वो मुच्छड़ वन एम एम दे रखा है। Find the vernier scale division, चिड़िया निकालो। चलो चिड़िया कितनी आती है तो पता है अपने को सर, ये वाला तो सर हमको आता है। दस डिवीजन of वर्नियर स्केल, दस चिड़िया बराबर nine division of main scale, nine मुच्छड़, तो अपने और एक मुच्छड़ कितना दे रखा है वन एम एम, तो चिड़िया कितना आ जाएगा अपॉन में टेन, पॉइंट नाइन एम एम, चिड़िया आ गया पॉइंट नाइन एम एम। और लीस्ट काउंट कैसे निकालेंगे? मुच्छड़ माइनस चिड़िया, one minus point nine, point one M M. चलो एक मैंने कर दिया, बचे हुए आप आपको करने। सेकंड वाला सबसे पहले देखते हैं कौन करता है, स्टार्ट करो करना, बड़ा इजी। सेकंड वाला मैं वेट कर रहा हूं आप लोगों का करने के लिए। इसने क्या बोला, बीस डिवीजन है वर्नियर स्केल के, तो बीस चिड़िया इक्वल टू सोलह डिवीजन है। <laughs> चिड़िया बेटा वर्नियर स्केल डिवीजन एक चिड़िया बोलते हैं ना अपन, सोलह डिवीजन है मेन स्केल के, सोलह में मुच्छड़, ठीक है, और मुच्छड़ की वैल्यू कितनी रखी है, कितनी, एक एम एम, तो सोलह एम एम। सबसे पहले किसने पॉइंट टू निकाला, वेदिका, वेरी गुड वेदिका, ठीक है। चिड़िया कितना हो जाएगा बताओ, सिक्सटीन बाई ट्वेंटी कितना आएगा ये, काटो फोर फोर जा, काटो फोर फाइव जा, फाइव बाय फोर कितना होगा, point eight M M. Least count कितना आएगा जल्दी बताइए भैया, लीस्ट काउंट कितना आएगा, माइनस कर दो, मुच्छड़ माइनस चिड़िया, one minus zero point eight आ जाएगा zero point two M M. ऐसे सवाल होता है वर्नियर स्केल, बड़ा आसान होता है बेटा, कोई फर्जी टॉपिक है, दम ही नहीं इस टॉपिक में। इसके अलावा सवाल ही नहीं आता बेटा। एक सवाल आता है लीस्ट काउंट निकालो, दूसरा आता है रीडिंग निकालो, वो इससे भी आसान होता है। एक तो होमवर्क करेगा आपका ये वाला, ये वाला आप अभी कर दो फटाफट से। पचास डिवीजन है वर्नियर स्केल के, forty nine division of main scale के बराबर है। एकदम आसान, आप देखो कि इतने सिंपल इसकी कोई हद ही नहीं होती। देखो फिफ्टी डिवीजन है वर्नियर स्केल के, फिफ्टी चिड़िया, फिफ्टी चिड़िया बराबर forty nine division main scale के, फोर्टी नाइन मुच्छड़, तो च-, और मेन स्केल कितना है, चार एम एम का दे रखा है बेटा, तो फोर्टी नाइन इंटू फोर करना पड़ेगा, ये कोई दिक्कत नहीं, कर लेंगे। चिड़िया क्या आ जाएगा, देखो इसमें फर्क क्या है, मेन स्केल को चार दे दिया जो अपन हमेशा वन लेते थे, forty nine into four by fifty. Again बड़ा आसान है, मुश्किल मुश्किल नहीं, आसान आसान सवाल होते हैं बेटा। देखो इजी है, एकदम इजी है। अब कैसे करेंगे, देखो फोर्टी नाइन फोर ज़ा कितना होगा, इजी है तो मुश्किल नहीं है। फोर्टी नाइन फोर ज़ा निकालो बराबर से, फोर्टी नाइन फोर ज़ा कितना होगा, फोर्टी नाइन टू ज़ा नाइनटी एट, टू ज़ा one ninety six upon fifty. Easy है। चलो इसको एक काम करो, ऊपर भी इंटू नीचे भी इंटू टू कर लो, डबल कर लो, ये कितना हो जाएगा, सिक्स टू ज़ा एटी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स टू ज़ा हो जाएगा ट्वेल्व, नाइन टू ज़ा एटीन और three ninety two by hundred. तो ये अपना सॉल्व होके आ रहा है three point nine two M M. Least count कैसे निकालोगे, मुच्छड़ माइनस चिड़िया, कैसे करोगे बताओ, चार माइनस थ्री पॉइंट नाइन टू कितना आ जाएगा, zero point zero eight M M. बहुत इंटरेस्टिंग सवाल होता है बेटा ये। भाई बात समझ में आई? महारिविजन बेटा कर लेंगे ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। पहले आज खत्म करो सिलेबस अच्छे से, और ऐसा फोड़ गए हो चैप्टर को कि लोग बोले भाई क्या ही पढ़ लिया तुमने। ये वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज बेटा तीन तीन चार चार ड्रॉप के बाद भी लोगों को समझ नहीं आता है, पता ही नहीं क्या है उन लोगों को। देख के अरे सर इसका वर्नियर का नहीं होगा सवाल, अरे आसान है, अभी तुम्हें समझ में आ रहा है ना क्या है, बस दो लकड़ियां हैं उससे निकाल दिया और कुछ भी नहीं करा गया। आखिरी होमवर्क है करियो। चलो न्यूमेरिकल्स हमेशा क्या होता है बेटा, सिंपल सा गेम होता है। रीडिंग जो होती है लेंथ हमेशा क्या निकल के आएगी बेटा, मेन स्केल डिवीजन या मेन स्केल की रीडिंग होगी plus least count into vernier scale की रीडिंग होगी। यही तो अब तक अपन कर रहे थे, देखो यही अपन अब तक कर रहे थे। सर ये कब करा अपन ने, देखो देखो यही तो तुमने करा, देखो मेन स्केल की रीडिंग 21 थी, वर्नियर की रीडिंग क्या थी 4, इंटू लीस्ट काउंट कर दिया 0.4, वही तो तुम निकाल रहे थे इतनी देर से, बस इसी को सवालों के फॉर्मेट में करते हैं, ठीक है। तो यह आपको सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बन गया है सवाल करने के लिए। तैयार हो भैया? लेट्स स्टार्ट द क्वेश्चंस। देखिए, 10 division of vernier scale equal to 9 division of main scale, main scale की लेंथ है 1 मिलीमीटर। स्टैंडर्ड वाला सवाल, स्टैंडर्ड वर्नियर के लिए पर दे रखा है, जो सब स्कूलों में यही वाला होता है। तो आपका लीस्ट काउंट अपने को डायरेक्ट पता है पॉइंट वन एम एम होता है इसका, इसका तो याद ही रखो बेटा, 9-10 वाला। अब सवाल में आएगा length, reading of main scale 11 है, वर्नियर स्केल की 3 है। अब 3 मतलब पॉइंट थ्री पता है अपने को, पर ठीक है, लेंथ निकालो, मेन स्केल रीडिंग, या तुम देखो डायरेक्ट ही कर दो ना यार, 11 है उसका पॉइंट थ्री, ग्यारह पॉइंट थ्री आंसर आ जाएगा, पेन उठाओगे पाप पड़ेगा। डायरेक्ट सवाल होते बिना पेन के, बहुत फर्जी सवाल होते हैं। पर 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 लेट से आपको नहीं आता ये सब, फॉर्मूला पता है हमको तो सर।
हाय, मैं हूँ डोरा, मैं लगाऊंगी फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या होता है? Reading is equal to main scale reading plus least count into vernier scale reading. Main scale reading कितनी है? 11 mm। लीस्ट काउंट कितना है? 0.1 mm। इंटू वर्नियर स्केल रीडिंग कितनी है? 3। 11 प्लस 0.3 आ गया 11.3। वाओ, मैं कितनी स्मार्ट हूँ, मैं हूँ डोरा।
अरे बोलो भैया आया समझ में? फर्जी सवाल डायरेक्ट करने का सवाल होता ही है, इसमें कोई इतनी मेहनत, स्टैंडर्ड वाला तो डायरेक्ट हो जाता है। हाँ, अब वर्नियर कुछ अजीब अजीब कर दे तो अलग बात होती है। क्या दम था इस सवाल में, हट, ये आते हैं सवाल, ठीक है। इसमें जेईई मेंस की PYQ भी डालती है, मैं ईयर लिखना भूल गया, टाइम कम था टाइप करने का। 10 division of vernier scale equal to 9 division of main scale, main scale का 1 मिलीमीटर वाला वही स्टैंडर्ड दे दिया फिर से। लीस्ट काउंट 0.1 पता है आपको, इसका 0.1 एम एम। बताइए फटाफट से बताओ। मेन स्केल की रीडिंग 1.8 सेंटीमीटर है उसकी, बेटा ये 1.8 सेंटीमीटर है, मिलीमीटर में कर लो 18 मिलीमीटर, ठीक है, फंसना मत, ये सेंटीमीटर में फंसाते हैं। जल्दी से बताओ, एक सेकंड में आंसर बताओ क्या होगा। पेन उठाओगे पाप पड़ेगा, फटाफट से बताओ। वर्नियर स्केल की 2 है, जल्दी बताओ, टाइम वेस्ट नहीं करना, फटाफट बताओ, फटाफट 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 बताओ, जल्दी से बताओ, इससे आसान सवाल ही नहीं भैया, जल्दी बताओ क्या होगा इसका आंसर। <laughs> इजी है, इजी है, नहीं गलती कर दी ना बहुत लोगों ने, तो कैसे आएगा, हट बेटा ये मिलीमीटर में सेंटीमीटर में दे दिया है, ये 18 मिलीमीटर होगा, गलती जो कर रहे हो समझे। ये, ये उल्लू बना दिया रे।
ये ज़ीरो टू फंसा दिया, ज़ीरो टू फंसा दिया। यही गलती करते बच्चे भी, एग्ज़ाम में भी यही गलती करके आते बेटा। फंसना नहीं है, डायरेक्ट 18.2 आंसर है, पेन उठाओगे पप पड़ेगा, पर नहीं।
हाय, मैं हूँ डोरा, मैं लगाऊँगी फॉर्मूला। लेंथ होता है main scale reading plus least count into vernier scale reading. यही मेन स्केल रीडिंग कितनी है? 1.8 सेंटीमीटर प्लस लीस्ट काउंट है 0.1 मिलीमीटर इंटू वर्नियर स्केल 2 है, तो 1.8 सेंटीमीटर प्लस 0.2 मिलीमीटर। ये मिलीमीटर सेंटीमीटर ऐड नहीं हो सकता। देखो समोसा में समोसे और कचौरी में कचौरी ऐड होती है बच्चों, तो सेंटीमीटर और मिलीमीटर ऐड नहीं कर सकते, दोनों सेंटीमीटर होंगे तो ही ऐड होगा। इंसान की शादी इंसान से होती है, कुत्ते से नहीं हो सकती। सेम वे में सेंटीमीटर में सेंटीमीटर, मिलीमीटर में मिलीमीटर ऐड होता है, ठीक है। तो इसको लिख दो 118 मिलीमीटर प्लस 0.2 मिलीमीटर। अब आपको पता है कैसे होगा? मेरे को ही पता है, अंधी नहीं हूँ मैं, आके दिख रहा है मेरे को 18.2 मिलीमीटर होगा।
ये आ गया आपका आंसर। बड़ा फर्जी सवाल था, तो मुश्किल मुश्किल कुछ ना था। वो सेंटीमीटर में ऑप्शन है तो 1.82 सेंटीमीटर रख दे भाई, और क्या लेगा तू, कुछ हो, जा जा बेटा जा, जी ले अपनी जिंदगी। फर्जी सवाल होते हैं, कोई दम नहीं होता इन सवालों में। एक और कर लो फटाफट से, एक चलो होमवर्क है आपके लिए, करो। डायरेक्ट सवाल है, आंसर होगा ट्वेंटी, इसका eight twenty three point eight, ले पेन उठाओगे पाप पड़ेगा, डायरेक्ट आंसर आ गया। करना है घर पे सवाल, ठीक है। अब एक अजीब नया ना, इसमें डायरेक्ट नहीं हो पाएगा, देखो इसमें डायरेक्ट नहीं हो पाएगा, यहाँ अलग आ गया वर्नियर कैलिपर, दस नौ दस नौ वाला नहीं है बेटा, तो इसमें पहले लीस्ट काउंट निकालना पड़ेगा। 20 डिवीजन of वर्नियर स्केल मतलब 20 चिड़िया इक्वल टू 16 डिवीजन of मेन स्केल, 16 मुच्छड़।
वी
सवाल पड़ा तो 20 चिड़िया बराबर 16 मुच्छड़, चिड़िया बराबर 16 बाई 20 मुच्छड़, मुच्छड़ दे रखा है 1 एम एम का, देखो मेन स्केल डिवीजन मुच्छड़ के दे दिया 1 एम एम दे दिया, चिड़िया आ जाएगा 16 बाई 20, काटो 4 4 जा 4 5 जा, काटो 0.8 एम एम। तो बताओ लीस्ट काउंट कितना होगा भैया इसका?
मुच्छड़ माइनस चिड़िया
1 माइनस 0.8, तो लीस्ट काउंट 0.2 एम एम आ जाएगा। अब बाकी का सवाल तो वैसा का वैसा ही है, देखो भाई।
हाय, मैं उडूरा में लगाऊँगी फॉर्मूला। लेंथ होता है main scale reading plus least count into vernier scale reading. Main scale कितना है? 11.6 सेंटीमीटर, तो 116 एम एम लिख दो मैं डायरेक्ट।
सेंटीमीटर में है आप लोग, गड़बड़ मत करियो।
प्लस लीस्ट काउंट कितना आया? 0.2, into vernier scale पे थ्री है, तो one one six plus zero point six, one one six point six, यम यम।
आए भैया, बड़ा इजी सवाल होता, मुश्किल मुश्किल ना होता सवाल, पर ये आपको घुमा दिया। दिस इज टफ सवाल, आई लाइक दिस क्वेश्चन। इसमें कैलिपर ही बदल दिया आपका। <laughs> ये तो ये तो गए आप घर से अपना कैलिपर लेके चले गए अलग तरीके का। स्कूल की मैडम भी बोले अरे ये कैसे हो गया, ये तो कुछ अजीब ही आ रहा है। <laughs> तो बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल बन जाता है ये वाला, ठीक है। दोनों कंसेप्ट कंबाइन कर दिया, इससे टफ बनता ही नहीं है कुछ भी। यही टफ था बेटा, ये टफ था सर, हाँ ये टफ था बेटा। अब एक होमवर्क है आपका, करियो ट्राई, ठीक है। इजी है, मुश्किल मुश्किल नहीं है, करना ट्राई। चलो अगला देखिए सवाल है आपके लिए, diameter of a cylinder is measured using vernier caliper with no zero error, how blah, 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 it is found that vernier scale lies between ये और ये, मतलब मिलीमीटर में ले लें तो बोल रहा है 51 मिलीमीटर और फिफ्टी, 51.5 इन दोनों के बीच में, यहां आपका वर्नियर स्केल है, यहां आपका वर्नियर स्केल है। तो मेन स्केल रीडिंग कितनी आ जाएगी बेटा, 51। अच्छा, ये जेई एडवांस का सवाल है बेटा, जेई एडवांस का सवाल है ये, ठीक है, शायद जहां तक मुझे याद है। तो 51 तो ये आप मिलीमीटर में निकालते हैं अपन, ठीक है। मेन स्केल रीडिंग आ गई 51 मिलीमीटर, ठीक है भैया। The vernier scale has 50 division equal to 2.45 centimetre. अरे जेई एडवांस का सवाल कर रहे हैं अपन, मेंस और neet के इतने इजी थे, मैं क्या करता, मैं एडवांस का उठा लाया। तो 50 डिवीजन of इक्विवेलेंट टू 50, उसने क्या बोला, वर्नियर स्केल के 50 डिवीजन इसके बराबर है, 50 चिड़िया बराबर मिलीमीटर में क्या होगा, 24.5। कोई मुश्किल नहीं, इजी है। चलो चिड़िया बराबर 24.5 अपॉन में 50, तो 2.45 अपॉन में 5, सॉल्व कर लो फटाफट से, क्या मुश्किल है इसमें, करो। 5 टू जा 10, सॉरी डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई नहीं करना, तो 0 पॉइंट क्या हो जाएगा, 5 फोर जा 20, ठीक है, 5 एट जा और 0 पॉइंट ये आ जाएगा आपका लीस्ट काउंट, सॉरी ये आपका आ जाएगा चिड़िया। समझ में आई बच्चों बात? अच्छा बताओ मेन स्केल डिवीजन कितना दे रखा है उन्होंने, डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट दिया है, बहुत इनडायरेक्ट सवाल है बेटा। देखो इनडायरेक्ट क्यों है बेटा, ध्यान, ध्यान से देखो, ये इनडायरेक्ट बहुत ज्यादा इनडायरेक्ट है, हल्का फुल्का इनडायरेक्ट हो तो बात भी समझू, दिस इज वेरी इनडायरेक्ट सवाल। अच्छा मैंने कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक करी कि भैया वहां पे देखो 50 25 बार जाएगा, सही है, इसका डबल करें तो ये क्या जाएगा फोर फोर्टी, नहीं कुछ गड़बड़ करी बेटा मैंने, sorry I have done some mistake.
कैलकुलेट करूँ कितना आ रहा है, 48, 49, ये आ जाए 0.49 आ रहा है। सॉरी मैंने मिस्टेक कर दी कैलकुलेशन में, सॉरी 0.4, 0.49 आ रहा है, ठीक है, सॉरी, हाँ
I am sorry.
होती है गलती। चल देखो इधर, मेन स्केल डिवीजन कितने का है, उन्होंने बोला है यहाँ पे देखो 51, 5.1 से 5.15, मतलब 51 से 51.5, मतलब बोला है ये डिवीजन एक कितने का होगा, 0.5 एम एम का होगा। क्या सही सवाल दिया है, कुछ भी डायरेक्टली नहीं दिया। जिसका कंसेप्ट कमजोर है उसके पिताजी भी सवाल नहीं कर सकते। बताइए लीस्ट काउंट कैसे निकालोगे? मुच्छड़ माइनस चिड़िया, 0.5 माइनस 0.49, तो 0.01 एम एम आएगा लीस्ट काउंट। क्या सवाल दिया है, मतलब इससे टफ सवाल आज तक बना ही नहीं ऐसा लगता है मेरे को। मजा आया? या। अरे बोलो भैया क्लियर हुई बात? अब सवाल करते हैं, अब देखे ध्यान से। The twenty fourth division of vernier scale exactly coincide, vernier scale reading दे दी, लेंथ निकालेंगे, main scale reading plus least count into vernier scale reading. क्या सवाल दिया है, मतलब क्या सवाल दिया है। मेन स्केल रीडिंग आई थी 51 एम एम, लीस्ट काउंट कितना है 0.01 इंटू 24, तो 0.24, तो आ जाएगा 51.24 एम एम। ऑप्शन क्या होगा 5.124 सेंटीमीटर। और ये कहलाता है सवाल, ये कहलाता है सवाल। अब जब सवाल में कुछ भी टफ नहीं था, सवाल लेंदी था, फंसे समझ, समझो सवाल समझो। इस सवाल को फिर से करते हैं। इन सवाल ने बहुत सिंपल तरीके से आपको यही सवाल मैं ऐसे दे देता। मेन स्केल डिवीजन जो है कितने का है, 0.5 का है। वर्नियर स्केल जो है 0.49 है, ठीक है। मेन स्केल की रीडिंग जो है वो है 51 एम एम, और वर्नियर स्केल की जो रीडिंग है वो कितनी है 24। लेंथ बताओ। अभी ये सवाल बहुत इजी हो गया, अभी सवाल बहुत इजी हो गया। टफ है बेटा, ध्यान से देखना, हर किसी से नहीं होगा ये सवाल। और आपके वो दोस्त जो neet की तैयारी कर रहे हैं और जिनका कॉन्फिडेंस बहुत हाई है और आपकी इच्छा है उनका कॉन्फिडेंस थोड़ा लो हो जाए, उनको ये सवाल जाके दे दो, <laughs> बड़ा मजा आएगा, ठीक है। कैसे निकालोगे? Main scale reading plus least count into vernier scale reading. 51 plus 0.01, least count निकालो सब्ट्रैक्ट करके दोनों को, ठीक है। ये कितना आ जाएगा 51 मिलीमीटर, सॉरी मेन की तो रीडिंग, सॉरी इससे निकलेगा ना, सब्ट्रैक्ट करके निकालो लीस्ट काउंट, मुच्छड़ माइनस चिड़िया, 0.5 माइनस 0.49, पॉइंट से पॉइंट मिला ओ into vernier scale reading कितना आया बेटा? 24, यह जाएगा 51.24 एम एम। अब ये सवाल इजी हो गया। प्रॉब्लम है सर ये कैसे निकाला आपने और ये कैसे निकाला, दिखाते कैसे निकाला बेटा। सवाल में दिया था ये 51 से 51.5 मिलीमीटर के बीच में, मतलब ये दोनों नाप सकते हो आप, तो इन दोनों का ये हो गया लीस्ट काउंट, ये, ये निकल कर आ गया आपका 0.5। और ऊपर लिखा वर्नियर स्केल के 50 डिवीजन है जो 2.45 सेंटीमीटर के बराबर है, 50 चिड़िया बराबर 2.45, उससे चिड़िया निकल कर आ गई आपकी। ऐसे सवाल सॉल्व हुआ पूरा का पूरा बेटा। This is very difficult question और बहुत फर्जी तरीके से निपटा दिया अपन ने। इजी है तो मुश्किल, अरे आसान है, इतना लोड मत लो, आएगा नहीं ये सवाल, ठीक है, बता रहा था बस, मजा आता है करने में। अब बताइए आप, ये अपना स्टैंडर्ड वर्नियर स्केल है, वर्नियर कैलिपर है, ठीक है। नॉर्मल सवाल जल्दी से सॉल्व करके दिखाइए। आप लोग करेंगे, पोल स्टार्ट कर रहा हूं, पूरा एक मिनट दे रहा हूं, करिए ट्राई। एक मिनट है, आप एबीसीडी टाइप का क्या लग रहा है आपको आंसर? नॉर्मल वर्नियर कैलिपर है, इजी है तो मुश्किल, जो अपन अब तक करते आ रहे थे वही है। सबसे पहले गिनना चालू करो बेटा, ये क्या है, सेंटीमीटर में दे रखा है, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, अपन मिलीमीटर में कर ले 20 30 40, गिनो कितना आएगा ये 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, तो ये आगे निकल के 28 मिलीमीटर। आगे बात करें, यहाँ कौन सा वाला एकदम मैच मार रहा है, देखो ये थोड़ा आगे थोड़ा कम आगे हल्का सा कम होते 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 तो ये देखो ये वाला एग्जैक्ट मैच मार गया। गिनो कितना है, 1 2 3 4 5 6 7, तो आपका आंसर डायरेक्ट कितना हो जाएगा 28.7 एम एम। तो कौन सा आंसर होगा बताइए? हट, इजी हो गया। चलो ये भी वाई क्यू था बेटा। <laughs> ऐसे सवाल आते हैं क्या सर? हाँ ऐसे ही आते हैं। वो पेपर में आपको एग्जैक्ट मैच होता हुआ दिखेगा, ऐसा नहीं होगा कि आगे पीछे जा रहा है, टेंशन मत लो। चलिए <clears throat> आप अगला सवाल है जीरो एरर बताना है, वही सेम सवाल, कुछ नहीं। देखो ये जीरो पे जीरो मैच नहीं कर रहा, दिख रहा है आपको, हल्का सा आगे जा रहा है, तो बताओ कितना आगे जा रहा है, गिन लो भैया, कुछ नहीं गिन लो कौन सा मैच कर रहा है, ये वाला मैच कर रहा है, वही 1 2 3 4 5 6, तो पॉइंट सिक्स एम एम का क्या आ गया बेटा, जीरो एरर आ गया। पॉइंट सिक्स एम एम का क्या आ गया बेटा, जीरो एरर आ गया। दैट्स इट। बड़ा इजी सवाल होते हैं, सवाल आर नॉट डिफिकल्ट, बहुत आसान सवाल होते हैं।
जीरो पर जीरो नहीं है, इतना एक्स्ट्रा है, कितना एक्स्ट्रा है, पॉइंट सिक्स, क्योंकि छह वाले लाइन कौन साइड कर गई। इतना ही होता है और कुछ नहीं बेटा। तो खराब है, खराब दे दिया आपको स्कूल वालों ने, ठीक है, खत्म है ये टॉपिक। आओ एक एक टफ सवाल और कर लेते हैं, फिर खत्म करते हैं इसको। बताओ, दस, वही स्टैंडर्ड वाला, दस डिवीजन वर्नियर के, नौ डिवीजन मेन स्केल के, मेन स्केल डिवीजन की जो रीडिंग है वो वन एम एम आती है, least count zero point, least count zero point one M M होता है। वही सेम सवाल है भैया, वही सेम सवाल है, कुछ नया नहीं आया। मेन स्केल रीडिंग इतनी है, वर्नियर स्केल की थ्री है, डायरेक्ट बता दो कितना हो जाएगा, इलेवन पॉइंट थ्री एम एम हो गया। पर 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 देख ध्यान से बबलू, देख ध्यान से, जीरो एरर दे रखा था, फाइंड मेजरमेंट जीरो एरर पॉइंट फोर एम एम का है। इसका मतलब ये है, ये स्केल की दिक्कत है, समझो ये पॉइंट फोर हमेशा ज्यादा बताता है, जीरो एरर मतलब, मतलब जीरो होगा, होना चाहिए था, तब पॉइंट फोर हो गया। समझ रहे हो बात को? जब जीरो एरर होना चाहिए था तो पॉइंट फोर बता, समझो एक बंदा है, उसके अकाउंट में जितने भी रुपए होते हैं झांकी मारने के लिए दस रुपए ज्यादा बताता है, उसके बाद एक भी रुपए नहीं होंगे तो बोलेगा दस रुपए, तो जीरो एरर दस का है। तो अगर सौ रुपए होंगे तो कितना बोलेगा, एक सौ दस रुपए। समझ में आया? क्योंकि दस रुपए ज्यादा बताता है, गंदी आदत है उसकी, हमेशा वो बोलेगा दस रुपए ज्यादा है। मैंने बोला दो सौ रुपए उसके अकाउंट में, वो कितना बताएगा, दो सौ दस। तो अगर उस बंदे ने बोला उसके अकाउंट में है पांच सौ रुपए, तो एग्जैक्ट कितने होंगे, फोर नाइनटी होंगे, क्योंकि दस ज्यादा बताता है, गंदी बात है। वही सेम जीरो एरर होता है, हमेशा पॉइंट फोर ज्यादा बताता है, ये उसने बताया। तो जो एक्चुअल होगा, लेंथ एक्चुअल, वो क्या होगा, लेंथ माइनस जीरो एरर, तो eleven point three minus zero point four, point से पॉइंट मिला, ओ माइनस करें बेटा, देखो काटो जीरो हो जाएगा, नाइन, टेन पॉइंट नाइन, तो जो एक्चुअल लेंथ निकल के आएगी क्या आएगी, टेन पॉइंट नाइन एम एम। समझ में आया? जीरो एरर के सवाल सबसे फर्जी सवाल होते हैं, देख माइनस करना होता है, मेरे में एक लाख है, अरे वाह बहुत बढ़िया। समझ में आया क्या होता है? तो इसकी गंदी आदत थी, हमेशा इतना बताता था ज्यादा एक्स्ट्रा, <laughs> तो ठीक है अपन को पता है माइनस कर देंगे। क्लियर है बच्चों बात? इजी सवाल होते हैं। अब ये एक होमवर्क लो भैया, इसमें हमेशा ये कम बताता था, तो जो आंसर आएगा उसमें ऐड कर देंगे, ठीक है, करना अपने आप। लास्ट सवाल इस टाइप का, फटाफट से देखो बेटा, main scale division of a vernier caliper has n division per centimetre, मतलब एक सेंटीमीटर में कितने डिवीजन है? एन डिवीजन मेन स्केल में। सिंपल सी बात है, ठीक है। तो अपना मुच्छड़ की वैल्यू क्या आ जाएगी? वन बाय एन सेंटीमीटर, ठीक है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, सिंपल सी बात है तो, ठीक है। The least count of n division of vernier scale equal to n minus one division of main scale, ठीक है, देख लेते हैं। N division of vernier scale is equal to n minus one division of main scale. Simple सवाल। अच्छा, मेन स्केल के कितने हैं खुद? One by n, n minus one by n, ठीक है, कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। तो वर्नियर स्केल क्या हो जाएगा? N minus one by n square. ये वर्नियर स्केल डिवीजन या चिड़िया हो गई, चिड़िया निकल गई आपकी। पूछा क्या है? लीस्ट काउंट पूछा है, कर लो। मुच्छड़ माइनस चिड़िया निकालो कितना हो रहा है, one by n minus n minus one by n square. ध्यान से देखना बेटा, सवाल इजी है, मुश्किल नहीं है, थोड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। देखो ठीक है, सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है सवाल। एन चिड़िया बराबर एन माइनस वन, ठीक है, सिंपल है सवाल, मुश्किल सवाल बहुत इजी है। देखो ध्यान से देखना बेटा, <clears throat> सॉल्व करें। मैं कुछ गड़बड़ तो नहीं करी, मेरे को लग रहा है कहीं पे कुछ गलती कर दी है। देखे जरा, N division of vernier scale coincide with n minus one division of main scale, ये बिल्कुल सही करा गया है, ठीक है। तो इसको अपन लीस्ट काउंट कैसे निकालेंगे? मेन स्केल का माइनस वर्नियर स्केल का, ये भी सही करा गया है। सॉल्व करते हैं, हाँ सो हो जाएगा। देखो पहले एलसीएम लेना पड़ेगा, नीचे भी एन ऊपर भी एन मल्टीप्लाई करो, तो जगह एन माइनस पूरे मल्टीप्लाई होगा, एन प्लस वन अपॉन में एन स्क्वायर, काटो वन बाय एन स्क्वायर आ जाएगा आंसर। अच्छा वो वाले का आंसर क्या सी था ना? हाँ, काफी लोगों ने सही करा था, वन बाय एन स्क्वायर इसका आंसर आ गया। दैट्स इट। सवाल इजी होता है बेटा, सवाल भयंकर आसान होता है, थोड़ी कैलकुलेशन करनी पड़ जाती है बस कभी कभी, वो भी ज्यादा मुश्किल कैलकुलेशन नहीं आती है। अच्छा जिसको इलेवेंथ वाले बच्चे इनको इनमें प्रॉब्लम आ रही है बेटा, ये क्लास में कराऊंगा मैं, ठीक है, तो लोड मत लो। आते हैं अगले इंस्ट्रूमेंट में, पहले वापस पॉइंट देख ले बेटा। N division of vernier scale बराबर n minus division of main scale जब भी दे रखा हो तो लीस्ट काउंट अपन डायरेक्ट बोल देते क्या, एक्स बाय एन, ठीक है, या मुच्छड़ माइनस चिड़िया। रीडिंग कैसे निकालते हैं? Main scale reading plus least count into vernier scale reading, और लेंथ एक्चुअल के लिए लेंथ माइनस जीरो एरर कर देते हैं अगर दे रखा हो तो।
सिंपल सिंपल सवाल होते हैं, कुछ मुश्किल नहीं होता बेटा। अगला इंस्ट्रूमेंट आएगा आपका माइक्रोमीटर या स्क्रू गेज। अगेन बड़ा आसान सा है पर इंटरेस्टिंग है, बड़ा ध्यान से देखना बेटा। स्क्रू गेज में कैसे काम करता है, स्क्रू गेज बड़ा इंटरेस्टिंग होता है, मैं बताता हूँ आपको, कुछ मिल जाए मेरे को उसको बताने के लिए बड़ा मजा आ जाएगा। एक मिनट को मैं डस्टबिन लेके आया, डस्टबिन से पढ़ाएंगे, मजा आएगा बिल्कुल। देखो एक ma'am, can I take this, thank you very much ma'am. देखो बेटा डस्टबिन तो नहीं, कुछ और बढ़िया मिल गया। देखो समझते, देखो कैसे करेंगे। जैसे लेट से ये अभी इसका इस्तेमाल करके आप बीन बैग से समझेंगे कैसे होता है। ऐसे डिवाइस होती है, इसका नाम है स्क्रू गेज, ठीक है। इसमें क्या होता है, यहाँ पर एक दो ऐसी जगह होती है, इसको जैसे ऐसे गोल गोल स्क्रू ड्राइवर से गोल गोल घुमाते हैं, तो यहाँ सामान फंस जाता है, ठीक है, यहाँ फंस जाता है जो भी सामान आपको चाहिए, तो इसको बोलते हैं एनविल, ठीक है, उसको बोलते हैं स्पिंडल, ये जो आगे बढ़ता है स्पिंडल। थोड़ा दिख नहीं रहा होगा इसलिए फिर से लिख रहा हूँ बेटा, ठीक है। अब यहाँ पे दो रीडिंग चलती है, हाँ विजय देख लेना बेटा, देखो एक चलती है ये रीडिंग, यहाँ पे इसे बोलते हैं स्लीव या मेन स्केल रीडिंग। वहां पे वर्नियर था ना बेटा, यहाँ वर्नियर नहीं होता, यहाँ पे क्या होता है, ये ऐसा स्क्रू ड्राइवर से गोल गोल घूमता है, दिख रहा है ये ऐसे गोल गोल घूमता है यहाँ से, इसको टिम्बल बोलते हैं। क्या टिम्बल? हाँ टिम्बल, टिम्बल है टिम्बल। इसके ऊपर जो रीडिंग आती है इसको बोलते हैं सर्कुलर स्केल रीडिंग। वर्नियर के क्या नाम रख दिया, सर्कुलर स्केल रीडिंग, ठीक है, सी एस आर बोल दो, रीडिंग सी एस आर हो जाता है। समझते हैं काम कैसे करता है बेटा, देखो ये काम इस तरीके से करेगा, ठीक है, ये ऐसे काम करेगा कि यहां पर लेट से ये एक रीडिंग है एक मिलीमीटर की, ठीक है, मेन स्केल पे। यहां पर अब आप स्क्रू ड्राइवर से गोल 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 घुमाओगे, देखो समझो तो क्या होगा, इसे स्क्रू ड्राइवर ऐसा है यहाँ पे, देखो समझो। अब अरे ये क्या होगा, हाँ देखो अब आप क्या करोगे, यहां पर ऐसा है जैसे ये गोल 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 घुमा के वापस ऐसे लाओगे, एक बार गोल घुमाने में ये इतना आगे बढ़ जाता है, समझ रहे हो क्या होगा। ये ऐसा चालू करा आपने गोल घुमाना, गोल इतना आ गया वापस से, मतलब, मतलब क्या हुआ इसका, समझना ध्यान से। सर्कल पे आपने यहां पर से स्टार्ट करा एक सर्कुलर स्केल लेकर, देखो ध्यान बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग है। सर्कल से स्टार्ट करा आपने यहाँ पे, ऐसे सर्कल गोल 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 घुमाया, सर्कल में मान लो एन डिवीजन थे, तो इसका ये जो लेंथ मान लेते हैं पी, ये पूरा गोल घूम के वापस आ जाएगा यहाँ पे, इसमें एन डिवीजन से। अब एक की लेंथ मान लूं मैं कितनी है, सबसे छोटा लीस्ट काउंट। एन की लेंथ कितनी हो जाएगी बताओ, एन इंटू लीस्ट काउंट बराबर ये पी हो जाता है। इसको पिच भी बोलते हैं बेटा। मतलब समझो आपने इधर पूरा एन घुमा डाला और यहां इतना सा घुमा, इतना सा आगे बढ़ा, मतलब आपके पूरे जो एन डिवीजन थे, एक की लेंथ लीस्ट काउंट है, एन की लेंथ कितनी हो जाएगी, एन इंटू लीस्ट काउंट। तो आपने ये एक सिंपल से इसको बहुत बड़े हिस्से में मैग्नीफाई कर दिया, तो आप बहुत प्रिसाइज तक लेंथ नाप सकते हो। फॉर एग्जाम्पल देखें, फॉर एग्जाम्पल देखो कि मालूम पड़ा यहां पे एक मिलीमीटर था और ये एक मीटर चलाने में सर्कल में ऐसे हंड्रेड काउंट है, ऐसे हंड्रेड हो गए पूरे, वन जीरो से चालू वन टू थ्री ऐसे हंड्रेड तक नंबर हो गए। तो यहां पर एक मिलीमीटर आगे बढ़ाने में सौ घूम जाते। तो लीस्ट काउंट कितने, देखो सबसे छोटा ये नाप सकते हो आप, मतलब तो लीस्ट काउंट कैसे निकालोगे, बहुत ईजी है, तो मुश्किल नहीं है। कैसे निकालोगे जल्दी से लीस्ट काउंट बताओ। एक मिलीमीटर में सौ आ गए, लीस्ट काउंट क्या हो जाएगा, एक मिलीमीटर बाय सौ, एक एम एम बाय सौ, zero point one M M, zero point zero one M M, ये आ जाएगा इसका लीस्ट काउंट। कितना आसान होता है। तो लीस्ट काउंट का फॉर्मूला निकल के आता है बेटा क्या, पिच अपॉन में number of division, that's it. ये आता है लीस्ट काउंट का फॉर्मूला। अरे बोलो क्लियर है बात? <laughs> आया समझ में? कितना इंटरेस्टिंग है। हाँ सॉरी, ये आखिरी वाला नाइन्टी नाइन होगा क्योंकि ये सौ हो जाएगा, सौ मतलब जीरो आ गया, नाइन्टी एट नाइन्टी सेवन ऐसा चलता जाता है। हिंदी वाला नाइन लिख दिया, ठीक है, बड़ा इजी होता है। आया समझ में बात? ये इस वर्नियर से भी आसान है, सच बताओ। देखो कितना आसान सवाल आता है, देखो कैसे सॉल्व करते हैं, देखो वही सेम चीज है। एक मिलीमीटर का लीस्ट काउंट है, फटाफट बताओ मेन स्केल रीडिंग कितनी आ रही है इसके अंदर, बताओ ये मेन स्केल रीडिंग कितनी आ रही है, जल्दी बताओ। सिमिलरली इसमें भी बताओ मेन स्केल रीडिंग कितनी आ रही है, जल्दी बताओ। Twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, तो ये आ गए ट्वेंटी फाइव मिलीमीटर। इसमें बताओ मेन स्केल रीडिंग कितनी आ रही है, forty one, forty two, forty three, forty four, forty five, forty six, forty seven, ये आ गए फोर्टी सेवन मिलीमीटर। अब एक सर्कल वाला जीरो पॉइंट जीरो वन का है, ये पांच घूम गया तो कितना हो जाएगा, ये इसकी लेंथ कितनी हो गई, मतलब point zero point zero five हो गई, twenty five plus zero point zero five, ये आपका आंसर आ गया। तो और छोटा नाप लिया वर्नियर कैलिपर से, ये होता है स्क्रू गेज। तो बड़ा जो पतले पतले वायर वायर होते हैं ना, उनके डायमीटर मेजर कर लेता है, ये बड़ा सही चीज होती है। आया समझ में? अगला 47 के आगे, अब जी पूरा गोल घूम के 96 तक आ गया है। बताओ इसकी लेंथ कितनी होगी? आप लोग बताएँ, वेट कर रहा हूं मैं, 10 सेकेंड है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, टाइम अप। तो ये 47 तो होगा और उसमें 96 आ गया, एक 0.01 का होता है, 0.96 एम एम हो गया। यही तो होता है बस, और कुछ नहीं। आया समझ में? इतना आसान है। दिख रहे हो आप, ये एग्जैक्ट 96 पे आ रहे, फंस रहा है ये वाला। खल्लास। और देखिए सवाल आप, पिच है एक एम एम की, number of circular straight division है 100, फाइंड लीस्ट काउंट बताइए। एकदम सिंपल सवाल है। 1 मिलीमीटर में 100 हिस्से कर दिए बस, और कुछ नहीं। तो एक हिस्सा कितने का? 0.01। अरे सर
हाँ, लगाऊंगी फॉर्मूला, पिच अपॉन में नंबर of डिवीजन होता है। पीछे एक मिलीमीटर, नंबर of डिवीजन कितना है सर? हंड्रेड है सर। सर ये zero point zero one M M आ जाएगा सर। ये आई मैं कितनी स्मार्ट हूँ सर।
फर्जी सवाल में इतना टाइम क्यों लगा रहे हो भाई? ये 5 पिच है, इसको 80 में डिवाइड कर दिया। लीस्ट काउंट बताओ। हाँ बेटा प्रैक्टिकल पोर्शन ही करा रहा हूँ, यही होता है प्रैक्टिकल। जल्दी बताओ, शुरुआत प्रैक्टिकल से करिए, जल्दी बताइए। 5 का 80 से कर दिया भैया,
हाँ मैं हूँ टोरा, मैं लगाऊंगी फॉर्मूला। लीस्ट काउंट होता है पिच अपॉन में नंबर of डिवीजन। <laughs> आपका फॉर्मूला दिख रहा है, मुझे भी दिख रहा है, अंधे नहीं हूँ मैं। देखो जरा ध्यान से, पिच होती है फाइव की, अपॉन कितने डिवीजन है एटी। अब काटा कूटी चालू करे सर, कर देते भैया। एट से काटो, कैसे काटोगे इसको सर? ये तो बहुत टफ है। अरे काटो रे, पॉइंट लगाओ, जीरो पॉइंट, अभी टेन छोड़ रहा हूँ नीचे, ठीक है। जीरो पॉइंट कैसे करोगे? एट फाइव ज़ा फोर्टी एट, सिक्स ज़ा फोर्टी एट होता है, ठीक है। टू बच जाएगा ट्वेंटी, एट टू ज़ा सिक्सटीन होता है, हाँ पॉइंट सिक्स टू फाइव आ जाएगा ये, तो ये zero point zero six two five हो जाएगा, ठीक है। जीरो पॉइंट लगाया, फिफ्टी आ गया, हाँ zero point zero six two five answer है इसका।
सिंपल हो गया भैया, it's very easy, not that difficult. M M ये इसका लीस्ट काउंट हो गया। अगला सवाल, लीस्ट काउंट मेन स्केल का 2 है, नंबर of डिवीजन 50 है। सिंपल है भाई, टू बाई फिफ्टी कर लो। अब कर लोगे यार, क्या मुश्किल है। पॉइंट जीरो फोर आएगा यहाँ तक मुझे लग रहा है। फिर भी देखो ये 2 सवाल होमवर्क करो घर पे।
अरे भैया हो जाएगा, इजी है, फर्जी सवाल है, कोई दम नहीं होता इन सवालों में, एकदम नालायक सवाल होते हैं, कोई दम वाले नहीं होते। न्यूमेरिकल कैसे करेंगे भाई? लेंथ बराबर main scale reading plus least count into circular scale reading आ जाएगा। और क्या करो सवाल। एक वायर था, फंसा दिया था, हाँ फंसा दिया जो भी हो, मेन स्केल पे रीडिंग है तीन मिलीमीटर एम एस आर, ठीक है भैया। सर्कुलर स्केल पर रीडिंग आई सौ में से फोर्टी फाइव, ठीक है, पीछे एक एम एम, लीस्ट का मतलब भैया अपना हो गया जीरो पॉइंट जीरो वन वाला, एक बाय सौ। तो बताओ सर्कुलर स्केल रीडिंग आ गई फोर्टी फाइव, लीस्ट काउंट आपको पता है इस वाले में कितना होगा, जीरो पॉइंट जीरो वन होगा। फटाफट बताओ क्या होगा आंसर, क्या होगा? Length is
Main scale reading plus least count into circular scale reading. क्या है भैया? Three plus zero point zero one into forty five, three point four five M M.
Direct भी कर सकते थे बेटा यार, ठीक है। <laughs> अरे कोई दिक्कत नहीं बेटा, हाँ बेटे वही बेटा यूनिट एंड डायमेंशन में आपको रिवीजन भी नहीं करना पड़ेगा, वो कुछ और नहीं करना पड़ेगा, मोर देन इनफ है neet के लिए। जो मैं करा रहा हूँ इसके बाहर का क्लास के बाद वापस रिवीजन तक नहीं करना है। आज क्लास ऐसी करो कि neet तक वापस ना देखना पड़े कुछ भी, ठीक है। अब सेम सवाल बार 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 आते हैं, हर बार वही है, लीस्ट काउंट निकालो, एक मिलीमीटर की पिच है और पचास डिवीजन है, तो अपॉन में डिवीजन, तो क्या हो जाएगा one by fifty, zero point zero two आ जाएगा। फिर वही होगा हमेशा, एक मेन स्केल रीडिंग दे रखी होगी, एक सर्कुलर स्केल रीडिंग दे रखी होगी। Length main scale reading plus least count into circular scale reading, that's it, और कुछ होता ही नहीं है। मेन स्केल कितना है टेन एम एम, लीस्ट काउंट आया zero point zero two, circular scale कितना दे रखा है तीन, तो टेन पॉइंट जीरो सिक्स आपका आंसर आ गया। सारे सवाल ऐसे ही होते हैं, बहुत फर्जी सवाल है। अब देखो ये टॉपिक बहुत टफ लगे क्या आपको? मतलब लोग पता नहीं क्यों उनको बोलते टफेस्ट टॉपिक है सर, सर पूरा फिजिक्स आता है सर, बस ये सर वन ईयर कैलिपर नहीं आता, स्क्रू गेज नहीं आता, फर्जी सवाल। अभी अभी बनने लग जाएगा, इजी है, ठीक है। चलो अब बच्चे दो चार सवाल होमवर्क लो, आराम से करो, इजी सवाल है, दो चार पांच सवाल होमवर्क है, ठीक है। तो कुछ नहीं, माइक्रोमीटर या स्क्रू गेज में क्या होता है बेटा, लीस्ट काउंट को पिच अपॉन में नंबर of डिवीजन से लिखते हैं, वही लेंथ वही फॉर्मूला निकल के आता है, कोई अलग चीज नहीं, वही चीज चल रही है। चलिए आओ चैप्टर स्टार्ट करें।
ठीक है भैया, चलो एक बार मैं पूछ लेता हूँ कितने लोगों को समझ में आया, कितनों को नहीं आया। एक क्विकली एक, एक, एक अपन पोल ले लेते हैं, ठीक है। पोल ले रहा हूँ मैं, सिक्सटी सेकेंड का टाइम है, वोट टाइप। समझ में आया तो यस लिखो, नहीं आया तो नो लिखो। आए तो यस, नहीं आए तो नो। सिंपल सी बात है बेटा। अब देखो वर्नियर स्केल पढ़ने में एक घंटा लगा, स्क्रू गेज दस मिनट का, वही चीज होती है, कुछ मुश्किल नहीं है, इजी सी चीज है। पोल चल रहा है, यस या नो लिख दो, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा तो वाई या एन लिख दो बस, इजी है, तो मुश्किल कुछ नहीं है, ठीक है। इजी भैया, विद Basic से one shot करा देंगे, इतना लोड मत लो भाई, बैठा है सब करवाएगा। अच्छा कोई इलेवंथ वाला भी सब भाग गए, कोई बचा हुआ है? मेरे को लग रहा है इलेवंथ वाला तो फ-, फट्टू है, भाग, भाग गए शायद। <laughs> उनको लग रहा ये क्या बढ़ा दिया आपने, हमने शुरुआत ऐसी करी थी, भाग जाते बच्चे। आया भैया, इजी है। चलो देखिए कितने लोगों का आ गया, स्टॉप करे पोल, देखिए कितनों को समझ में आ गया। तो नाइन्टी परसेंट लोगों को समझ में आ गया, टेन परसेंट जो नहीं आया बेटा मैं एंड में एक बार और रिव्यू करवा दूंगा, ठीक है। इजी है, मुश्किल कुछ नहीं, आसान से सवाल होते हैं, ठीक है। चलो अब वही बात करें फिजिकल क्वांटिटी की। याद करो वेक्टर में भी यहीं से शुरुआत करी थी भैया, फिजिकल क्वांटिटी होता क्या है? सिंपल सी बात है, जिसको आप नाप सकते हो उसको फिजिकल क्वांटिटी बोलते हैं। गुस्सा नहीं होता, मुझे पचास किलो गुस्सा आ गया तो भाई तेरी प्रॉब्लम, नाप नहीं सकता मैं, काउंट ही नहीं करूंगा। फिजिकल क्वांटिटी वो जिसको आप नाप सकते हो, नाप नहीं सकते। <laughs> बबली मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं, कितना करता है बता, चल दस किलो पच्चीस किलो बता सकता है क्या नहीं? तो तेरा प्यार का कोई सेंस नहीं, क्योंकि तेरे प्यार फिजिकल क्वांटिटी नहीं। तो बेटा याद रखो, प्यार फिजिकल क्वांटिटी नहीं होता, पर neet के नंबर फिजिकल क्वांटिटी होता है। बताते हैं ना कितने नंबर है सात सौ बीस में से। तो प्यार पे ध्यान दोगे वैल्यू नहीं है, क्योंकि फिजिकल क्वांटिटी नहीं है, पर neet के नंबर पे ध्यान दो, वो नाप सकते हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज। <laughs> चलो देखो बात करते हैं, सात फंडामेंटल क्वांटिटीज मान के चलते हैं अपन। ये सात फंडामेंटल होती है, बाकी सारी इनसे अपन डिराइव कर लेते हैं। सात फंडामेंटल कैसे याद रखते हैं? एम एल टी कल्टी, एम एल टी कल्टी, एम एल टी कटली जो चाहे बोलो। Mass, length, time, current, amount of substance, luminous intensity और टेम्परेचर। सात फंडामेंटल होती है एम एल टी कल्टी, बाकी सारी इनसे अपन डिराइव करते हैं। रेस्ट ऑल आर डिराइव्ड, सब इनसे डिराइव। जैसे आप बोलोगे स्पीड किसे निकालते हैं? डिस्टेंस अपॉन में टाइम। डिस्टेंस मतलब लेंथ हो गया, टाइम मतलब टी हो गया, तो लेंथ और टाइम में आ गया नहीं आ गया सब कुछ। तो ये सात से बची हुई पूरी दुनिया की सब डिराइव हो जाती है। तो इन सात को बेटा क्या बोलते हैं बेटा अपन? Basic फंडामेंटल क्वांटिटीज बोलते हैं, ठीक है। अब इनको नापने के लिए यूनिट लगती है, मीटर सेंटीमीटर सब। अब हर जमाने के अलग अलग यूनिट है। तो अपन ने कुछ एक नई चीज सोची, अपन ने बोला अपन बात करेंगे किसकी, अपन बात करेंगे Dimension की। अब से याद रखना बेटा, जब कभी भी मास दे रखा होगा अपन उसको लिखेंगे कैपिटल एम, लेंथ को लिखेंगे कैपिटल एल, टाइम को लिखेंगे कैपिटल टी। करंट को या तो आई से लिख सकते हो या फिर ए से लिख सकते हो। करंट एम्पियर में नापते हैं ना, कितने एम्पियर का करंट है, इसलिए ए से भी लिख लेते हैं। और ना अमाउंट of सब्सटेंस मत मोल में नापते हैं, एन से लिखते हैं मोल को। ये इनके ऊपर कभी बात नहीं होती। टेम्परेचर को आप केल्विन से नापते हो तो के लिख सकते हो इसके लिए आगे, या कई जगह पे थीटा भी लिख देते हैं इसको। सिंपल सिंपल अपने सिलेबस में मेनली इन चार पे बातें होगी। माल्ट एम ए एल टी पे बातें होती है, एम टी एल है मल्टा, इन पे बातें होती है। आओ सवाल समझे, Dimension एनालिसिस क्या होता है। अपन ने बोला दुनिया में जितनी भी क्वांटिटीज है सब इन सात में आ सकती है, नहीं आ सकती, सात में ला दो। तो फोर्स फॉर एग्जांपल, फोर्स बराबर मा मास इंटू एक्सेलरेशन होता है। मास मतलब एम आ गया क्वांटिटी में, एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन होता है बेटा क्या, अपना वेलोसिटी अपॉन में टाइम, ठीक है। वेलोसिटी खुद क्या होता है, टाइम मतलब टी आ गया, टाइम आ गया। वेलोसिटी फंडामेंटल नहीं है, वेलोसिटी क्या होता है बेटा, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो क्या क्या आ गया, एक एम आ गया, डिस्टेंस मतलब लेंथ आ गया, और टाइम और टाइम मतलब नीचे टाइम का स्क्वायर आ गया। उसको मैं कैसे लिखूंगा, फोर्स को एम की पावर वन, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस टू। तो ऐसे आप जब कभी भी किसी भी चीज को उसके फंडामेंटल Dimension की पावर में लिखते हो, इसको बोलते हैं डायमेंशनल एनालिसिस करना बेटा। इसे बोलते हैं क्या, Dimension का एनालिसिस करना। बात समझ में आई बेटा, Dimension एनालिसिस क्या होता है? जो बहुत उधर डेप्थ में नहीं घुसा कि यूनिट क्या होती है वो वगैरह, एंड में देखेंगे वो सब चीजें। और मैं वो पार्ट कर रहा हूँ जिसमें neet में सवाल आता है, एग्जैक्ट सवाल उठ के आता है। अभी आप पागल हो जाओगे, इतने सवाल इसके ऊपर बनेंगे neet में। बट तुम इंस्टा यूज, हाँ मैं इंस्टा यूज करता हूँ, मेरा डॉक्टर आईडी, मेरा डॉक्टर आयुध मेरा आईडी है। एग्जाम क्या सब लोग आके फॉलो करियो, अभी मत करियो, अभी पढ़ाई में ध्यान लगाइयो, ठीक है बंदर। <laughs> अरे बोलो समझ में आया बेटा, ये क्लियर हो गया? फटाफट देखो, बल्ले बल्ले दे दो, बल्ले बल्ले दे चैट। बेटा सिलेबस पेंडिंग है, बात करता हूँ किस तरीके से करना है। बहुत Basic कंसेप्ट होता है Dimension एनालिसिस का। एक और तरीके से भी कर सकते थे बेटा, देखो ऐसे भी कर सकते थे आप। फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, मास नापते हैं केजी में, एक्सेलरेशन होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में। देखो केजी मतलब मास हो गया, मीटर है मतलब लेंथ हो गया, सेकेंड का स्क्वायर मतलब टाइम का स्क्वायर हो गया। तो M one L one T minus two, ऐसे भी कर सकते थे बेटा।
समझ में ही बच्चों बात? इजी है। <laughs> तो अब जाकर पूरे सिलेबस में हजारों Dimension एनालिसिस होते हैं, सारे रटने पड़ेंगे। नहीं बेटा, बारह बता रहा हूं, बारह याद कर लो, याद करवा दूंगा मैं अभी। इसको मैं बोलता हूं बारह। पहले कुछ Basic सवाल निकाल लेते हैं, फिर अपन बारह पे आते हैं। Find dimension of length, L होगा सर डायरेक्ट, तो अपन बोलेंगे M zero L one T zero, जो नहीं उसके माथे पे जीरो लगा दिया। मास का है सर, ये तो बड़ा ही है, M one L zero T zero, time M zero L zero T one. Area बताओ, एरिया कैसे सर, एरिया सर एरिया कैसे करोगे? थोड़ा थोड़ा दिमाग। एरिया लेंथ का स्क्वायर होता है, एम और टी में तो जीरो रहेगा, लेंथ का स्क्वायर हो जाएगा। वॉल्यूम क्या होता है, मीटर क्यूब में देते हैं, लेंथ का क्यूब होता है ना, तो भैया भैया एम जीरो एल का क्यूब टी की पावर जीरो आ गया। डेंसिटी, डेंसिटी तो उड़ गया सर, डेंसिटी कैसे? अरे ए बबलू, डेंसिटी क्या होता है? मास अपॉन में वॉल्यूम। मास मतलब एम, वॉल्यूम मतलब एल का cube, M L cube, T में जीरो रख दो, नहीं दे रखा तो M one L cube, L minus three, sorry ऊपर आएगा ना, टी जीरो। भैया आया समझ में? इजी है तो बहुत टफ है। अरे इससे आसान क्या ही होगा जीवन में, एकदम फर्जी सवाल होते हैं वाले। कुछ और सवाल करके बताओ। चलो स्पीड का क्या होगा? स्पीड का बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आता है ये। इसी का टेम्परेचर थोड़ा बढ़ा देते हैं क्योंकि मुझे लग रही है ठंड। टेम्परेचर बढ़ाइए, सत्ताईस कर देता हूँ, थोड़ा सही रहेगा। अब ये बताइए, जल्दी बताइए क्या होगा स्पीड का? इजी है, आया। स्पीड कैसे देते हो आप? डिस्टेंस मीटर पर सेकंड में देते हो, तो मीटर बोले तो लेंथ, सेकंड बोले तो टाइम, तो एल टी माइनस वन होता है, एम जीरो लगा दो चाहिए तो, सिर्फ एल टी माइनस वन भी लिख सकते हो वैसे तो। ये हो गया इसका Dimension. बेटा इसको याद रखना इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा ये। जैसे स्पीड of लाइट होती है ना सी, बहुत बार सवाल में स्पीड of लाइट सी दे देते हैं, सेम Dimension, स्पीड ही तो है, कोई भी स्पीड का यही होगा। एक्सेलरेशन का अब आपको पता है ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में दिया जाता है, तो मीटर मतलब लेंथ, सेकेंड का square T square, M zero L one T minus two हो गया। ओ कितना टफ पढ़ा दिया सर आपने, तो आ ही नहीं रहा। वेलोसिटी सेम है, स्पीड सेम ही चीज होती है, L T minus one. Current ये ए की पावर जीरो लिखेंगे, ए की पावर वन लिखेंगे, ना एम होगा ना एल, जो फंडामेंटल है ना, ना टी होगा, सिर्फ ए होगा। चार्ज कैसे निकालते हैं? Current into time.
तो हो जाता है eight A one T one. अरे करंट यही तो था, कितना charge, D Q by D T, charge upon में time, rate of flow of charge, कितना चार्ज गया कितने टाइम में, तो चार्ज है करंट इनटू टाइम, तो एट चार्ज एट, कहाँ चार्ज करे, charge at your home. Force का भी जस्ट निकाला अपन ने, फोर्स अगेन बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा, याद रखना, M L T minus two होता है force, very important to learn, ठीक है। एक अपन ने याद करा L T minus one speed का, फोर्स है M L T minus two, बड़ा ईजी है। अगला आता है प्रेशर, फोर्स अपॉन में एरिया, फोर्स का याद करा अपन ने बेटा, M L T minus two होता है, फोर्स अपॉन में एरिया निकाले जरा, M L T minus two, area क्या होगा, लेंथ का स्क्वायर, काटो M L minus one T minus two हो जाएगा। Simple dimension. एनर्जी कैसे निकालते हैं बेटा, force Work done energy same ही होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है, force into displacement F dot X, work done energy, M L T minus two, displacement की लेंथ आ गई, M L square T minus two, इसको भी याद रखना बेटा, इंपॉर्टेंट है ये वाला, M L square T minus two, बहुत सिंपल है। फोर्स का M L T minus two, energy का M L two T minus two, simple है। Work सेम हो जाएगा एनर्जी जैसा, सेम। यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बड़ा जी, अगेन बहुत इंपॉर्टेंट Dimension बेटा, बारह याद करना टोटल, ओनली ट्वेल्व याद करने। इसका याद करो पहले, बता-, बताऊंगा कैसा है, पहले याद करो। M minus one L cube T minus two, बेटा इसके ऊपर आठ बार PYQ ऐसे विद जी के ऊपर, eight times, this is very important. तो एक Dimension अगर कोई बोलेगा रट लो तो मैं जी का बोलता हूँ रट लो बेटा, कुछ मत रखो जी रट लो, जी बताओ ना जी, पार्ले भी जी होता है तो जी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, जिसने पार्ले जी खाया है वो जी याद रखे, जिसने नहीं खाया वो भी याद रखे। M minus one L cube T minus two, कैसे है देखते हैं। न्यूटन बाबा का ग्रेविटेशन का लॉ था, force is G M one M two upon में डिस्टेंस का स्क्वायर, याद आ रहा है। फोर्स का भी अपन ने पढ़ा, M L T minus two G mass one mass two M square upon length का स्क्वायर, लिया इधर एक एम से एक एम काटो, L square into L L cube हो जाएगा, एम नीचे आके माइनस वन हो जाएगा, टी माइनस टू। ये होता है जी का Dimension, याद करना है बेटा। आओ सवालों पे आए। One three two <laughs> first last negative, हाँ ठीक है बेटा, one three two one two three कर ले, <laughs> ऐसे कर ले तेरी इच्छा हो तो, ऐसे भी याद कर सकते हो आप।
जी बराबर M T L one two three, बीच में लगा देंगे minus one minus two three, ऐसे याद कर लो, आपको जी याद करना हो तो एम टी एल से याद कर लो, ठीक है, इजी है, ठीक है। मत मत जी बराबर मट्टल, जी बराबर मट्टल, सिंपल है, M T L one two three minus minus और फिर प्लस। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है जी का Dimension याद रखना बेटा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आओ बात करें बारह इंपॉर्टेंट Dimension. डाउट देखो ध्यान से देखो, बारह, ये ट्वेल्व Dimension है जो आपको रटे हुए होने चाहिए। इन ट्वेल्व Dimension पे बीस पच्चीस PYQ है बेटा, यही हर साल घूम घूम के आते, हर साल पूरे सिलेबस में से करीब पांच सौ सात सौ Dimension में से सिर्फ ये बारह निकाले गए हैं। बारह पप्पे Dimension बोल लो, बारह बबलू Dimension बोलो, जो चाहे नाम रखो, ये बस बारह याद रखने, ओनली दिस ट्वेल्व। रेडी हो भैया? मैं सारी हेल्प करता हूं बेटा। <laughs> मैं अनमोल भाई बैठा है, सब बताऊंगा लेक्चर के एंड में, अच्छे से बताऊंगा क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है। बारह बबलू Dimension याद करना है, एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले तो अपन ने बात करी नीटा, coefficient of viscosity, coefficient of viscosity, viscosity, viscosity Dimension होता है M L T one one one, ठीक है, बस one minus one minus one. तीन PYQ आए हैं, दो में तो यही पूछ लिया था, दो में यही पूछ लिया, बताओ क्या होगा Dimension. तीन PYQ है, दो में ये डायरेक्ट पूछ लिया, सोच रहे हो ऐसा आता है उठ के सवाल। सेकंड आएगा ग्रेविटेशन का कांस्टेंट बेटा, ये अपन ने याद करा M minus one L cube T minus two, ये वन टू थ्री से आपने कर लिया, ठीक है, इजी है। अगला फोर्स एनर्जी, दो अभी याद करवाए आपको, force M L T minus two, energy M L two T minus two, easy है, तो मुश्किल नहीं है बेटा, ठीक है। अगला एच आता है प्लैंक कांस्टेंट, फिफ्थ एच है प्लैंक कांस्टेंट। प्लैंक कांस्टेंट बेटा निकालते हैं जूल सेकंड या एनर्जी इनटू टाइम से, एक टाइम मल्टीप्लाई कर दो इसमें एनर्जी में, M L two T minus one हो जाएगा, झटाक से निकल जाता है, M L two T minus one, again multiple time exam में आया है। ये बारह बिल्कुल Basic है बेटा, बिल्कुल Basic Dimension है। चलो अगले अब और इजी है। अगर आपने पूरे साल पढ़ा है इलेवेंथ वाले, अब आपको थोड़ी प्रॉब्लम आएगी बेटा इन जगहों पे, तो आप लोग अगली बाद में याद करवाऊंगा मैं, ठीक है। एनर्जी के फॉर्मूले क्या होते हैं बेटा? एनर्जी इंडक्टर के लिए हाफ एल आई स्क्वायर था फॉर्मूला, रजिस्टर के लिए I square R T, Joule's law of heating, और कैपेसिटर के लिए Q square by two C था। तो इजी देखते हैं, मुश्किल कुछ नहीं है। देखो हाफ हाफ तो हटा दो, कोई मतलब का नहीं। तो इंडक्टर क्या हो जाता है बेटा, एनर्जी अपॉन में करंट का स्क्वायर। तो एनर्जी का तो पता था M L two T minus two होता है, करंट होता है ए स्क्वायर, तो इधर बस ए की पावर माइनस टू लगा दो, देखो और कुछ भी नहीं करा आपने, इजी है। रजिस्टर निकालूं, एनर्जी अपॉन में आई स्क्वायर टाइम, तो M L two T minus two था, एक टाइम और हो गया माइनस थ्री हो गया, और इसका ए माइनस टू आ गया, ऐसा कैसा उठ के ये आपका रजिस्टर आ गया। कि इसी कैसे निकालेंगे, क्यू स्क्वायर बाय क्या आ जाएगा, एनर्जी आ जाएगा नीचे, करंट होता है eight A two T two upon M L two T minus two, तो बस कुछ नहीं हो जाएगा, या ऊपर आके टी का पावर फोर हो जाएगा, एल, एल माइनस टू हो जाएगा, एम ऊपर आके माइनस वन हो जाएगा, और ए ऐसा का ऐसा ही। तो बेटा इन तीनों को मैंने याद नहीं कर रखा, पर मैं झटाक से निकाल लेता हूँ। ऐसे देखो कैसे निकालता हूँ मैं, inductor energy upon I square, R energy इसको पर आई स्क्वायर टी, और capacitor I square T square by energy. तो बहुत मुश्किल कुछ नहीं होता है, आसानी से निकल जाते हैं, तो बहुत आसानी से वाले Dimension निकल आते हैं, ठीक है। अगला आता है इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड का। ये रटने पड़ेंगे बेटा, थोड़े थोड़े रटने पड़ेंगे, ये बारह रटने के हैं बेटा, ये ट्वेल्व रटने, मैंने भी रटे आप भी रटो, फायदा हो जाएगा। नहीं तो निकालना सिखाई दिया कैसे निकालते हैं, नहीं रटना तो निकालना सिखा दिया आपको ऑलरेडी। ध्यान से देखो बेटा, नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व की बात करेंगे अब, इजी है। ये ई और भी इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड है बेटा। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड आपको पता है फोर्स बराबर क्वी, फोर्स बराबर क्वी होता है, पढ़ा था अपन ने। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, एफ बाय क्यू, तो एफ क्या M L two T minus M L T minus two force होता है बाय एट, तो M L T minus three हो गया by A minus one, simple. Magnetic field कैसे निकालते बेटा, इलेक्ट्रिक फील्ड अपॉन में speed of light T, M L T M M L T minus three A minus one हुआ, अपॉन में लाइट के अपने स्पीड का क्या होता है L T minus one, distance upon time, L L काटो, टी की पावर माइनस वन से कट के टी की पावर माइनस टू बचेगा, तो M T minus two A minus one. देखो यहाँ पे लेंथ आता ही नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड में लेंथ नहीं आता। आखिरी के जो बचे एप्सिलॉन और म्यू नॉट, एप्सिलॉन और म्यू, परमिटिविटी परमिएबिलिटी।
कैसे निकालते? डायरेक्ट है तो मुश्किल वाला काम नहीं, देखो ध्यान से, बहुत ईजी है। लिखो माल्ट, क्या लिखोगे? माल्ट, 1 2 3 4, ठीक है, malt 1 2 3 4 minus 1 minus 3। Permeability malt, फिर से लिखो 1 2 1 2, अगेन डायरेक्ट माइनस 2 माइनस 2, दैट्स इट। ये आपका एप्सिलॉन नॉट और म्यू निकल के आ गया, परमिटिविटी और परमिएबिलिटी। डायरेक्ट सवाल होते बेटा। तो ये 12 Dimension एक बार फिर से आपके स्क्रीन पे आ रहे हैं बेटा। This 12 will be again on your screen. फटाफट से देखो इसको अच्छे से, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, इसको याद करना है। पप्पी पॉइंट्स में तो लिखवाऊंगा ही सही, पर देन टू मैं बोलूंगा याद करना है। कर लोगे याद? इलेवेंथ वाले जाइए नहीं बेटा, इलेवेंथ वाले बैठे रहो अभी, अब आपको समझ में आएगा। इलेवेंथ वाले आपको हर पेज पे Dimension मिलने रहेंगे, आपको टीप के आंसर बताना है, ठीक है? ठीक है भैया, रेडी हो? MALT, mucosa associated lymphatic tissue होता है ना आपका, टॉन्सिल्स आता है, फिर आपका वो पेयर्स पैचेस वगैरह होता है, पढ़ा होगा आपने बायो में माल्ट वाल्ट। आपके सवाल चालू होते हैं अब, बताइए। If the dimension of physical quantity M A, M की पावर ए, एल की पावर बी और टी की पावर, टी की पावर सी है, ठीक है, फिजिकल क्वांटिटी विल बी बताना है आपको बेटा। ए बी सी दे रखा है। वेलोसिटी क्या होगा? ए है 1, बी है 0 और सी है माइनस वन। क्या वेलोसिटी ये होता है क्या? नहीं होता, काटो मास नहीं आता। एक्सेलरेशन एम है 1, एल है 1, टी है माइनस टू, ये भी नहीं होता। फोर्स एम है 0, एल है माइनस वन, टी है माइनस टू, नहीं होता। प्रेशर फोर्स अपॉन एरिया होता है, क्या दे रखा है ये? एम है 1, एल है माइनस वन, टी है माइनस टू। बताओ क्या ये होगा? चार में कौन सा सही होगा आप बताइए। 30 सेकेंड्स, ए बी सी डी, कौन सा करेक्ट है? अब इतना तो इलेवेंथ वाले ही बता सकते हैं कि सर फोर्स का टीप लो, नहीं पता तो दे रखा है M L T minus two होता है फोर्स का, अपॉन एरिया एल का स्क्वायर, इतना तो कर सकते हो तुम, एल माइनस वन आ जाएगा, खत्म। अब और इजी सवाल आएंगे, आंसर क्या आएगा बेटा इसका? डी। इजी था, मुझे नहीं लगता बहुत टफ सवाल था ये, आसान सवाल है। अब देखते हैं डी वाला, देखते हैं, देखते रिजल्ट भैया 100% सही है भाई साहब, पागल हो भाई, गजब काम कर दिया बेटा। तो अरे भाई फोटो वोटो लो भैया, इसका स्क्रीनशॉट लेके भेजो मेरे को, मजा दिला दिया, तुम मजा दिला दिया।
मजा आ गया, स्टोरी डालेगा मैं। Dimension of रेजिस्टेंस आर का पूछ लिया, देखो डायरेक्ट सवाल, सारे PYQ है, इलेवेंथ वाले देख के टिक कर लो, रजिस्टर कहाँ पे दे रखा है, बताओ क्या आंसर होगा, डायरेक्ट बताइए। <laughs> मैया आप जैसे मेरे साथ करते, मैं आपके साथ क्या करता हूँ बेटा, मैया मैया <laughs> मैया मैया <laughs> नहीं करता, तो अभी पढ़ाई करो, चलो इजी है। डायरेक्ट सवाल आ रहा है उठ उठ के, क्या होगा, ये क-, करंट को एक जगह आई लिख दिया और लिख दिया भाई M L two T minus three, M L two T minus three, I minus two, खत्म, टिक करो, आगे बढ़ो। बारह याद करना है बेटा। अगला, ratio of dimensions of Planck constant, moment of inertia. Planck constant H होता है बेटा, और मोमेंट of इनर्शिया को लिखते हैं मास इनटू लेंथ का स्क्वायर, एम एल स्क्वायर कहलाता है, ठीक है। इसका Dimension एम एल स्क्वायर होता है। अब क्या बोला, इन दोनों के रेशियो का Dimension पूछा है, निकालें बेटा, एच अपॉन में आई, एच का पता है M L two T minus one upon, अब आई आपको एम एल स्क्वायर काटो, Dimension क्या आ गया, वन अपॉन में टाइम, क्या आंसर होगा, वन अपॉन में टाइम क्या होता है बच्चों, अगेन बड़ा इजी है, टाइम का उल्टा क्या होता है, फ्रीक्वेंसी, खत्म। टाइम का उल्टा एक फ्रीक्वेंसी होता है, आंसर आ गया आपका। क्या ही सवाल है भाई। अगला देखो, Dimension of यूनिवर्सल ग्रेविटी, अरे भाई साहब डायरेक्ट पूछ लिया, क्या कर, दो बार पूछा है सेम सवाल, देख रहे हो आप, बताइए क्या होगा, इसको सही कर दो यार, ज्यादा मेरे को उम्मीद नहीं, पर ये सही कर दोगे तो मुझे इतनी उम्मीद है, ये तो सही कर दोगे, चलो इसमें गलती मत करियो। बताइए, पहला ही आंसर है, खत्म सवाल। ये सवाल आते हैं, हाँ, ऐसे ही आते हैं बेटा सवाल। Which of the following has dimension of pressure, बताइए प्रेशर का Dimension अभी अब आप कई बार निकाल लिया अपने, फोर्स अपॉन एरिया, तुम बताओ क्या होगा आंसर, जल्दी बताओ, डायरेक्ट सवाल, इजी है, इजी है। <laughs> पार्ट खत्म सवाल, इजी है, फोर्स अपॉन एरिया करना है, होमवर्क ले लो। Dimension formula of magnetic flux, flux magnetic क्या होता है बेटा, magnetic field into area. Magnetic field का Dimension आपको पता है, इनटू एरिया करना है बस। मैग्नेटिक फील्ड का पता है M T minus two A minus one, area करना है, एरिया होता है एल स्क्वायर। देख लो भैया, इस दोनों में एल स्क्वायर आ रहा है, M L square, T minus two A minus one. ऐसे सवाल होते हैं सर, हाँ ऐसे ही आते हैं बेटा एग्जाम में, डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल आते हैं बिल्कुल। Dimension formula of permeability of free space mu naught, बताइए, बताओ कितना टफ सवाल आ गया। देखो वन टू वन टू बढ़ा भी जस्ट, माल्ट कर लो वन टू वन टू, फटाफट से देखो आ गया आंसर। ये अगर आपको ये पता है तो डायरेक्ट टिक करोगे बेटा। बारह Dimension बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। अगला आगे ब्ला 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 ब्ला, ठीक है। Neta is called coefficient of viscosity, बताओ Dimension. बोला दो PYQ डायरेक्ट सवाल पूछ लिए, बकवास कर रहा है। आपको क्या पूछा है? कोफिशिएंट of विस्कोसिटी पूछ लिया है, बता दो क्या आंसर हो जाएगा यार इसका, क्या ही बकवास है ये तो यार, ज्यादा आसान नहीं है ये। वन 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 होता है, माइनस वन माइनस वन आ जाता है। डायरेक्ट सवाल आते हैं बेटा, डायरेक्ट उठ के आते हैं। आए भैया, डायरेक्ट सवाल उठ के आते हैं सवाल, ये बारह Dimension से सवाल आते हैं। टॉर्क, तो टॉर्क का Dimension होता है, इसको थोड़ा सा अपन इसको थोड़ा बाद में दे रहे हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा ये गड़बड़ यहाँ आ गया, इसको थोड़ा आगे आना चाहिए था मेरे सवाल को, एक सेकेंड थोड़ा सा आगे कर रहा हूँ उसको बेटा, है ना, अब कर लेंगे, यहाँ आ जाएगा समझ में। चलिए <clears throat> ये सवाल देखिए अभी, अगला सवाल, इफ सी एन आर, नहीं ये भी गलत आ गया यहाँ पे, एक सेकंड बेटा, इसको भी नीचे कर रहा हूँ मैं, ये जस्ट अभी थोड़ी देर में आने वाले सवाल, ये दो सवाल थोड़ी देर बाद के, छह कोइंसिडेंस के बाद के सवाल है ये। हाँ, एंगुलर मोमेंटम, ये थोड़े सवाल आगे पीछे हो गए, सॉरी थोड़ी मेरी गड़बड़ हो गई, अभी सही कर लेते हैं। हाँ, which of the following is a dimensional constant, होता है किसके Dimension होते हैं इनमें से, इन चारों से बताओ किसके Dimension होते हैं। ट्वेंटी नाइन रॉन्ग, देखिए जरा ट्वेंटी नाइन कहाँ है बेटा, ट्वेंटी नाइन रॉन्ग है, है कैसे? Permeability of free space mu naught M one L one T minus two A minus two, यही तो है, फुर्र, गलत, हाँ ये तो अभी हो गया, नहीं ये था डायमेंशनल कांस्टेंट, इनमें से कौन सा कांस्टेंट है इसके Dimension होते हैं, पता है ग्रेविटेशन पढ़े अपन ने, M minus one L cube T minus two, खत्म सवाल। अगला देखो, फिर वही सवाल बकवास करा हुआ है, देखो, A turpentine oil is flowing through a tube length L blah blah blah, pressure difference between two ends is blah blah blah, viscosity of oil is given by viscosity neta blah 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 blah, dimension of neta r blah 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 blah, neta के Dimension बताओ। अभी पढ़ा आपने, खुद देख रहे हो आप सवाल, फर्जी सवाल दिख रहा है आपको कुछ बकवास? अगर आपको पता है नीटा क्या है फटाक से आंसर आ जाएगा, वरना आप पागल हो जाओगे लगाते लगाते, पी का फिर इसका फिर इसका, पागल नहीं होना, डायरेक्ट सवाल का आंसर तो आगे बढ़ो। दो PYQ वैल्यू भी नहीं बदली, डायरेक्ट वैल्यू आ गई, देख रहे हो आप। तो सवाल देखो भैया, अब आता है छह कोइंसिडेंसेस, ये ऐसे किस्मत से आ गए और उसमें सवाल बार बार आता है बेटा। देखो तो ऐसा होता है कि जो टाइम होता है ये आर इंटू सी के बराबर भी होता है, एल बाय आर के बराबर भी होता है और अंडर रूट एल सी के बराबर होता है। ये तीनों का देखा गया कि ये अपने आप टाइम के बराबर निकल कर आ गए, किस्मत थी मतलब बाय कोइंसिडेंस।
इन दोनों को मल्टीप्लाई करा, एल बाई आर करा या अंडर रूट एल सी करा, तीनों टाइम के बराबर रहता है। दिस इज प्योर किस्मत। स्पीड of लाइट का फॉर्मूला होता है एल नहीं, वन अपॉन में under root mu E. Again pure coincidence. अगला, एनर्जी, Work और टॉर्क के Dimension सेम सेम होते हैं, सेम सेम पर डिफरेंट, ये स्केलर है वेक्टर, Dimension सेम। अगला, फोर्स इनटू टाइम को इंपल्स बोलते हैं और उसका मोमेंटम का Dimension फिर से सेम आ जाता है, सेम सेम। छह कोइंसिडेंस है बेटा। फिफ्थ, एनर्जी इनटू टाइम, अभी अपन ने पढ़ा प्लैंक कांस्टेंट होता है, इसका Dimension एंगुलर मोमेंटम के बराबर होता है, एमवीआर के बराबर। इनफैक्ट आप पढ़ते हो उधर, अभी एटॉमिक में पढ़ा एमवीआर बराबर N H by two pi, Bohr's model में पढ़ते हैं ना, एन और टू पाई हटा दो, एमवीआर का एच के बराबर आएगा Dimension एंगुलर मोमेंटम का। आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट, एनर्जी डेंसिटी का, एनर्जी अपॉन में वॉल्यूम, अपन ने फॉर्मूला पढ़ रखा है, epsilon naught into half epsilon naught E square के बराबर या B square by mu naught के बराबर, ई एम वी एफ से पढ़ा अपन ने। इसका Dimension प्रेशर के बराबर आ जाता है। प्रेशर क्या होता है? फोर्स अपॉन में एरिया, फोर्स अपॉन में एरिया स्ट्रेस भी होता है, और स्ट्रेस बराबर सारे coefficient of elasticity, Young's modulus, bulk modulus और रिजिडिटी का मॉड्यूलस, सबके पर Dimension बराबर आ जाते हैं, और सबके किसके बराबर होते हैं? M L minus one T minus two के बराबर होते हैं सबके सब, सारे के सारे इसी के बराबर निकल कर आते हैं, पता है आपको, M L minus one T minus two, pressure के बराबर है सारे के सारे। तो ये छह कोइंसिडेंसेस बड़े इंपॉर्टेंट है आपके जीवन में। अगेन भर भर के PYQ इनके ऊपर, इतने अभी से भी ज्यादा है। करो तुम सवाल करो बस, और तुम्हें सोचने की जरूरत ही नहीं है। सवाल देखो, if C and R dimension of C R बताओ क्या हो। अभी बड़ा अपन ने आर इंटू सी किसके बराबर हो जाता है? टाइम के बराबर। टिक करो, आगे बढ़ो। डायरेक्ट सवाल, डायरेक्ट। अगला सवाल देखो, dimension formula of angular momentum अभी पढ़ा अपन ने, M V R angular momentum H के बराबर होता है, एनर्जी इनटू टाइम के बराबर होता है। Dimension आपको एच का ऑलरेडी पता है, M L two T minus one. Tick करो, आगे बढ़ो। अगला सवाल, तो ऐसे सवाल, ऐसे ही सवाल आता है बेटा, सिंपल सिंपल। अब हर बार मैं लिख रहा हूं आपके लिए इजी करने के लिए, बाद में आपको याद होनी चाहिए। Dimension of, ये बताओ क्या होगा। देखो कोई इनमें से ये एल नहीं है, ये आई है, हाँ ये सॉरी, ये ये वन है ना, ये एल गलती से एल लिखने में आ गया बेटा, वन है ये। जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर, बताओ आप मुझे फटाफट से बताओ, झटाक से इसका आंसर बताओ क्या होगा इसका आंसर। वन अपॉन में under root mu naught epsilon naught, speed of light की स्पीड का Dimension क्या होता है? एल टी माइनस वन।
थर्ड आंसर है इसका। अब बन रहा है फटाफट फटाफट। एक और सवाल देखो, टॉर्क का, टॉर्क का एनर्जी के बराबर होता है, एनर्जी या Work के, बताइए क्या होगा आंसर। वही डायरेक्ट सवाल है बेटा, कुछ नए सवाल नहीं है तो वही उठ उठ के बार बार आ रहे हैं। क्या होगा? M L two T minus two, खत्म। क्या सही, इस पर क्या टाइम दूं मैं करने के लिए? अगला बताओ, स्ट्रेस का Dimension अगेन वही सेम, एनर्जी सब स्ट्रेस यहीं पर आता है। इन, इन छह के छह का dimension M L minus one T minus two होता है। Pressure, stress, energy density, epsilon naught E square, B square by two mu naught, pressure, stress, फिर सारे के सारे इलास्टिसिटी का कोफिशिएंट जो आता है, Young's modulus, bulk modulus, rigidity का मॉडुलस, सबका सेम आ जाता है। क्या होगा भैया? M L minus one T minus two. इतना आसान है कि कोई हद ही नहीं बेटा, घूम घूम के वही आ रहा है, घूम घूम के वही आ रहा है, हर बार वही आ रहा है। Which of the two following five physical parameters have same dimension? किन पांच के Dimension सेम है? देख के करो फटाफट, किन पांच के सेम दिख रहे हैं आपको, जल्दी बताओ। एकदम आसान सवाल है बेटा, किन पांच के सेम है बताओ। एनर्जी डेंसिटी यहाँ ये दिख रहा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नहीं, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट नहीं, यंग्स वहां पड़ा अपन तब यंग्स के बराबर आ जाता है, तो वन और फोर सेम हो जाएगा। खुद देखो ऐसे सवाल आते हैं एग्जाम में। अगला देखो, dimension of Planck constant equal to, आपके सामने प्लैंक कांस्टेंट है, किसके बराबर होंगे आप बता दो। अब चलो इसको मैं सॉल्व करने के लिए टाइम दे रहा हूँ, कर लो, चलो एक सवाल तो करो कम से कम। हम्म, रेडी हो? रेडी हो? अरे बोलो भैया रेडी हो? एक सवाल करोगे बस, एक ही सवाल, तैयार करें, टाइम स्टार्ट्स नाउ। बताइए ये सवाल एक कर दो बस, ज्यादा मांगता नहीं मैं आपसे, एक बस एक सवाल। एच का क्या होगा? सामने आपके सब कुछ सामने दे रखा है, बारह पप्पे डायमेंशंस और छह कोइंसिडेंसेस, दैट्स इट। पूरे चैप्टर में और कुछ याद ही नहीं करना है आपको, सवाल ही नहीं आते। और आंसर क्या होगा इसका? Angular momentum C, answer will be C. देखिए कितने लोगों ने सही करा, लेट्स सी, देखिए रिजल्ट क्या आ रहा है। और किस काफी लोगों ने सही करा। ए पिछले वाले का आंसर था क्या? हाँ, तो इसलिए ये थोड़ा सा उधर से आ गया, ठीक है कोई बात नहीं। अगला देखें, which pair do not have equal dimension, बताइए। ऐसे तो सारे PYQ देख रहे हो आप बेटा, सिर्फ PYQ तो कर रहे हो और कुछ कर ही नहीं रहे अपन यू भी। एनर्जी टॉर्क का तो बराबर होता है, फोर्स और इंपल्स का बराबर नहीं होता बेटा, फोर्स इंटू टाइम इंपल्स होता है, ये आंसर होगा। एंगुलर मोमेंटम प्लैंक का बराबर होता है, इलास्टिक मॉडुलस प्रेशर का बराबर होता है, आंसर आ जाएगा सेकंड वाला, सिंपल। <laughs> इजी है। अगला देखो, सेल्फ इंडक्टेंस एल का बताओ भैया, इधर कैसे आ गया है, तभी तो उधर पढ़ा था अपन ने। क्या होता है, एनर्जी बाई आई का square, M L two T minus two, A minus two आ जाएगा, M L two T minus two A minus two आ गया। इधर गलती से आ गया सवाल ये, कोई बात नहीं, कर तो लेंगे। Dimension of impulse, अगेन वही सवाल आ गया। इंपल्स फोर्स इंटू टाइम होता है, M L T minus two into time, M L T minus one, क्या होगा? अच्छा ये पूछा है किसके बराबर, सॉरी निकालना नहीं है। इंपल्स का किसके बराबर होगा बताओ? इंपल्स का बराबर होता है मोमेंटम और फोर्स इंटू टाइम के, लीनियर मोमेंटम, आंसर खत्म। <laughs> देख रहे हो कितना इजी है। तो ये दो याद करने पड़ेंगे, किसका Dimension सेम of टाइम होगा। टाइम के तीन पढ़े अपन ने, R into C, L by R या अंडर रूट एल सी। इनमें बताइए कौन सा होगा। आसान है, मुश्किल नहीं, आसान सवाल है बेटा, जल्दी बताओ। तो इसका सर बताओ कौन सा होगा। पहले ही दिख रहा है एल बाय आर, बाकी तो कोई नहीं मिलता हुआ दिख रहा। अंडर रूट एल सी होता तो हो जाता है ऐसा ही। और देख लो भैया, तो इस पे कितने सवाल आ रहे हैं तुम देख रहे हो? हाफ एप्सिलॉन डी स्क्वायर है तो एनर्जी डेंसिटी, तो यही आ गया, ठीक है। Dimension बताओ इसके किसके बराबर हो जाएगा? प्रेशर, इन सबके Dimension क्या बताया था अभी अपन ने? M L minus one T minus two होते हैं, सारे Dimension इनके यही होते हैं। जल्दी बताओ भैया क्या हो जाएगा, खत्म आंसर। <laughs> देख रहे हो आप खुद, वही घूम घूम के, वही घूम घूम के, वही घूम घूम के आ रहा है, नहीं चीज ही नहीं रही कुछ भी। आरसी का Dimension फिर देखो, मैं पैदा हुआ था उस साल का सवाल है, आरसी क्या होगा बताओ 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 क्या होगा आरसी का Dimension. अभी अपन ने पढ़ा, क्या यार कई सवाल आ रहे हैं यार, टाइम कब से देख रहे हैं, वही सवाल आ रहे हैं बार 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 बार, अभी खत्म नहीं हुए। Which of the following quantity one has dimension different from other, बताओ। एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम ये होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया प्रेशर को कहते हैं, सेम है। एंगुलर मोमेंटम अलग होगा, वो तो कहीं अलग ही जा रहा है एंगुलर मोमेंटम तो, तो ये आंसर हो जाएगा, ये जो भी होगा सही होगा, ये आंसर हो गया, खत्म, सिंपल बात है। आप करो product of voltage and charge per unit volume, तो voltage into charge per unit volume, बेटा तो वोल्टेज इनटू चार्ज एनर्जी हो जाता है क्यू वी, तो ये एनर्जी अपॉन वॉल्यूम ही दे रखा है और कुछ नहीं, सेम दे रखा है।
Pair of quantities having same dimension, फिर वही सवाल उठकर आ गया। चलो होमवर्क लो एक दो सवाल यार, वही सवाल बार बार आ रहे हैं उठ के। आंसर Work एंड टॉर्क होगा, दिख रहा है, डायरेक्ट दिखेगा आप तुमको ये चीज, ठीक है। तो अगला पे पॉइंट से बेटा ये है, ये वन बाई वन बाई होता है। सारे के सारे आपको ये बारह पप्पी Dimension और ये याद रखना है। यही सवाल आते हैं बार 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 बार। अगर सबको क्लियर हो गया कि ये रट लिया तो सवाल बन जाएगा। एक फटाफट सोचे बल्ले बल्ले दे दो तो बात जाऊंगा भैया यहाँ आपको समझ में आ चुकी है चीज, बिल्कुल Basic पे बात करी बेटा। अभी आप, आपको पांच सौ Dimension रटने नहीं है, आपको सिर्फ ये बारह पता होने चाहिए, और बारह में काम हो जाते हैं। और वो भी बारह भी याद करवाना सिखाए कैसे याद करते हैं, electric field, magnetic field, magnetic field में एल नहीं आता। कर लोगे भैया? अरे बोलो क्लियर है भैया? अच्छे से कर लोगे? ये टफ पार्ट हो गया चैप्टर का, अब आसान पार्ट पे आते हैं। Tough part done, let's come to easy part. Ready हो? अब बात करेंगे एरर की। आसान आसान बातें हैं भैया, देखो। अच्छा ये कौन सा Dimension आ गया, एक टाइप का सवाल थोड़ा बचा हुआ है। ये सवाल कैसे अटेम्प्ट, अजीब सवाल होते हैं थोड़ा, कैसे करते हैं सिखाता हूँ। देखो ऐसे सवाल आते हैं बेटा। अब फिजिक्स ये आखिरी में करेंगे, ये वाला, ये वाला लास्ट में करेंगे। पहले तीन चार सवाल दूसरे टाइप के करते हैं, इजी सवाल होते हैं। देखो जानते हैं, पहला सवाल देखिए जरा, ये सवाल आएगा ऐसा। देखो प्लैंक कांस्टेंट का एच है, स्पीड of लाइट सी है, ग्रेविटेशन कांस्टेंट जी दे दिया, ठीक है। Which of the following combination of these has dimensions of length? आप पहले करते हैं दो तरीके से सॉल्व, पहले नॉर्मल तरीके से करते हैं जैसे लोग दुनिया में करते आ रहे हैं, आपके मास्टर भी सब ऐसे ही करवाते हैं नाइन्टी परसेंट। देखो कैसे करेंगे, इजी है। तो आपको चाहिए लेंथ इन तीनों से, अरे तो आप बोलोगे क्या, पीछे हो भाई, क्या आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे एम, देखो हाँ, आप बोलोगे क्या, देखना ध्यान से बेटा, एच की पावर एक्स, सी की पावर वाई, जी की पावर जेड बराबर क्या आएगा length M zero L one T zero. आप वैल्यू डालोगे एच की जगह, डालो एच की वैल्यू क्या होती है, M L two T minus one की पावर एक्स, सी क्या होगा एल टी माइनस वन की पावर वाई, जी क्या होगा M minus one L cube T minus two की power Z is equal to M की पावर जीरो, एल की पावर वन, टी की पावर जीरो। अब सबका एम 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 अलग निकालो बेटा, एम यहाँ वन है, यहाँ माइनस वन है, तो एम एक्स माइनस जेड, सबका एल निकालें। यहाँ टू एक्स होगा, यहाँ वाई होगा, यहाँ थ्री जेड होगा, सबका टी निकालें। यहाँ माइनस एक्स होगा, या माइनस वाई होगा, या माइनस टू जेड होगा, बराबर है M zero L one T zero. अब कंपेयर करें बेटा, इसके माथे पे जीरो, इसके माथे पे ये, तो एक्स माइनस जेड बराबर जीरो। इधर एल के माथे पे ये आ रहा है, इधर एल के माथे पे वन आ रहा है। Two x plus y plus three z बराबर वन, और फिर ये बराबर जीरो आ रहा है, minus x minus y minus two z बराबर जीरो। तीन इक्वेशन सॉल्व कर लो, एक्स वाई जेड आ जाएगा, आप बड़े खुश हो जाओगे, हैप्पी हैप्पी हैप्पी। थूकू मैं इसमें सर फालतू ऐसे कौन कौन करना चाहता है बताओ, किस किस को देख के गंदा लग गया सर करना है सर, पढ़ना छोड़ देंगे सर, ये नहीं क्वेश्चन छोड़ाएँगे। कौन कौन एग्जाम में क्वेश्चन छोड़ के आता, झूठ नहीं बोलना, बताओ। <laughs> अरे बताओ बताओ बताओ, कौन कौन ऐसे करके आएगा, बताओ बताओ बताओ, कौन कौन ऐसे करके आएगा, करोगे ऐसे कि नहीं करोगे? ठीक, सब किताबों में ऐसे करें, ऐसे ही करते हैं नॉर्मल लोग भी। आप मेरे बच्चे आप ऐसे नहीं करेंगे, आप दिमाग लगाएँगे। देखो अब आपको Dimension चाहिए लेंथ के, आपको पता है स्पीड of लाइट का तो एल टी माइनस वन ही आएगा। अब देखो आखिरी में सिर्फ लेंथ बचाना है, तो जी में माइनस वन आता है एम की पावर में, एच में वन आता है, ठीक है, तो मास तो कट के जीरो ही होना चाहिए, तो ये दोनों हमेशा मल्टीप्लाई होंगे और कोई ऑप्शन नहीं है। तो एच इंटू जी कर लेता हूँ डायरेक्ट, ठीक है, तो एम का क्या होता है, M L, uh, two T minus one, G का क्या हो जाएगा, M minus one L cube T minus two. M से एम काटो, ये हमेशा मल्टीप्लाई होंगे ताकि ये एम एम कट जाए, क्योंकि आखिरी में सिर्फ लेंथ चाहिए। तो देखो ऑप्शन में भी चारों में मल्टीप्लाई कर, जिसमें मल्टीप्लाई नहीं करा वो हटा दो, इसमें नहीं करा हटा दो, इन दोनों में से एक आंसर होगा आपका। तो एच इंटू जी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एल का क्यूब टी की पावर है माइनस थ्री। चलो ठीक है, अब मुझे क्या निकालना है, इससे लेंथ चाहिए, एच इंटू जी की वैल्यू सिंपल है। तो क्या करूँगा भैया, <clears throat> दोनों ऑप्शन में अंडर रूट ले रखा है, मैं भी अंडर रूट ले लेता हूँ, सिंपल सी बात है। अब सी की पावर दोनों में से एक भी रख के देख लो, जिससे आंसर आ जाए वो करेक्ट है, ठीक है। इसमें सी की पावर में टू मतलब क्या हो जाता है, पावर में टू मतलब होता है अंडर रूट होना, तो ये under root H G by C cube दे रखा है, ये under root H G by C की पावर फाइव दे रखा है। चलो देखिए अपन पहले क्या रख, सी रख के देख लेते हैं, सी का क्यूब रख लेते हैं, क्या हो जाएगा, L cube T minus three, काटो, एल स्क्वायर बचेगा, काटो, टी से टी पूरा कट गया, आंसर एल आ गया, आंसर वन हो गया, खत्म सवाल। सवाल इजी होता है, थोड़ा दिमाग लगाना होता है बेटा। कई बार तो इतने से मैं कट पिट के आंसर ही आ जाता है निकल के, एक्सट्रीम इजी क्वेश्चन होता है। आया भी समझ में? <laughs> ठीक है, एकदम आसान सवाल। एक और बार देखते हैं सवाल। देखो, Dimension of coefficient of viscosity velocity, critical velocity for liquid flowing through tube are expressed as ये eta rho r, coefficient of viscosity है, डेंसिटी of लिक्विड है और रेडियस of ट्यूब है। ठीक है, value of X Y Z are given by dimension of critical velocity, ये तीनों मिला के मतलब क्या हो रहा है, एल टी माइनस वन आ रहा है, बराबर क्या हो रहा है, विस्कोसिटी की पावर एक्स, डेंसिटी मतलब मास अपॉन वॉल्यूम की पावर वाई और आर की पावर जेड। बकवास सवाल। अब डायरेक्ट सवाल तरीके से करते हैं बेटा। देखो विस्कोसिटी क्या होता है, M L minus one T minus one होता है। देखो फाइनल आंसर में मास नहीं चाहिए। डेंसिटी क्या होता है बेटा, डेंसिटी होता है मास अपॉन में volume, M L minus three. अब मुझे बताओ मास काटना है आपको, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे या डिवाइड करोगे? Basic बता दो, बहुत टफ कुछ नहीं पूछ रहा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो एम का स्क्वायर हो जाएगा, वो तो चाहिए ही नहीं अपने को, डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, तो अगर इनमें से कोई भी एक वन आ रहा है तो दूसरा माइनस वन होना चाहिए, तो ये दोनों सेम नहीं हो सकते बेटा। ठीक है, माइनस वन माइनस वन नहीं हो सकता, वन वन नहीं हो सकता, या तो ये होगा या तो ये होगा, सिंपल सी बात, इजी है। कोई भी एक लेके चलो, चलो ऐसा कर लेते हैं, नीटा इंटू रो कर लिया, वन नीटा बाय रो कर लिया, और माइनस वन मतलब आर भी अपॉन में ले गया। चलो देखते हैं, तो M L minus one T minus one upon M L minus cube, और आर तो लेंथ हो जाएगा। देख क्या आ रहा है, मास मास कट गया। ठीक है, अब क्या बच रहा है, ये एल माइनस वन, ये एल मल्टीप्लाई होगा तो एल माइनस टू हो जाएगा, टी माइनस वन ऊपर जाएगा तो ये ऊपर जाके एल का स्क्वायर तो one, two minus one one होगा, एल टी माइनस वन आ गया है वेलोसिटी, ये आंसर है। <laughs> आप हमसे कभी अच्छे से बात नहीं करते, मैया मैया आपसे अच्छे से ही बात करते हैं बेटा, बेकार तरीके से तो बात ही नहीं करता मैं कभी। मेरे अम्मी पापा ने मेरे को सिखाया हमेशा अच्छे से बात करो, चाहे दुश्मन ही क्यों ना हो। अब आप तो दुश्मन नहीं हो, दोस्त हो। अरे वो क्लियर है भैया बात?
सर लेक्चर के एंड में डांस, हाँ चलो आज लेक्चर के एंड में डांस कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, पढ़ो अभी। बात समझ में आई बेटा? नहीं तो वो एक्स वाई जेड वाले तरीके से तो आ ही जाता है, थोड़ा लेंदी होता है पर आंसर आ जाता है, ठीक है। अब एक दो सवाल होमवर्क लो, सेम सेम टाइप के सवाल है, इजी होते हैं, करो होमवर्क। आगे बात करते हैं बेटा, देखो आओ रूल्स of Dimension की बात करें बेटा। Same dimension can be equated, added और सब्ट्रैक्टेड। मतलब मैंने बोला A plus B minus C बराबर डी, इसका मतलब है ए बी सी और डी का Dimension सेम होना चाहिए। मल्टीप्लाई डिवाइड कभी भी कर सकते हो, ठीक है, पर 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 ऐड सब्ट्रैक्ट ऐड और सब्ट्रैक्ट इक्वल टू करने में Dimension सेम होना चाहिए बेटा। देखो मल्टीप्लाई किसी भी कर सकते हो पर जुड़ते सेम टाइप के लोग हैं, ठीक है। एडिशन देखो कचौरे में कचौरी, समोसे में समोसे जुड़ते हैं, तो अलग अलग Dimension नहीं जुड़ सकते। मैंने बोला दस ले दस दस किलो प्लस दो मीटर कुछ भी नहीं होता, ठीक है। तो आप ऐड सब्ट्रैक्ट इक्वल टू सिर्फ सेम Dimension में कर सकते हो। सेकेंड रूल होता है बेटा, जो भी साइन होता है, जैसे साइन के अंदर की वैल्यू, कॉस के अंदर की वैल्यू, लॉग के अंदर की वैल्यू, कोई भी एक्सपोनेंट टू की पावर कुछ भी, ई की पावर कुछ भी, कोई भी एक्सपोनेंट वैल्यू, ये सारी की सारी हमेशा क्या होती है बेटा, डायमेंशनलेस आती है। This all value will always be dimensionless. मेरा बच्चा आप हो कैरेक्टरलेस, ये वैल्यूज होती है डायमेंशनलेस। अरे बोलो समझ में आए बात? सवाल देखो, the velocity v of a particle is given by इस तरीके से, ये क्वेश्चन दे दिया आपको, ए बी सी Dimension बताना है। देखो सबसे पहले कैसे करोगे, बहुत सिंपल सी बात है, मुश्किल कुछ भी नहीं, आसान सवाल है। देखो पहले तो ये टी प्लस सी हुआ है, दिख रहा है, एट सेम Dimension में होता है, तो टी बराबर सी हो जाएगा, सी का Dimension आ गया टाइम, टाइम आंसर आ गया खत्म, <laughs> गेम ओवर। डायरेक्ट सवाल, इतना आसान होता है? हाँ इतना ही आसान होता है। तो बच्चे भी निकाल दो, निकाल लो, क्या दिक्कत है उसमें। देखो ये दोनों भी सेम Dimension होंगे, v बराबर a into time, a बराबर v by time, L T minus one upon में time, L T minus two आ गया। देखो ये भी सेम Dimension होंगे, हाँ v बराबर b बाय टी, एक ही कर दिया इसको, तो b v into T बराबर v, L T minus one into T काटो एल आर, निकाल सकते हो, आसान सवाल होते हैं, हर से होते हैं हमारे सवाल। अरे बोलो भैया क्लियर है? <laughs> आगे देखो अगला सवाल, आसान आसान सवाल है बेटा।
<laughs> इनको पर्सनल चैट भी तो पब्लिक में करनी होती है बेटा। हाँ मैं तो पब्लिक में ही करता हूँ पर्सनल चैट। अगला सवाल देखो, ये आपका वॉन्डरवॉल इक्वेशन है बेटा, पहले गैसियस स्टेट में था, अब सिलेबस से हट गया है, ये रियल गैस का था। इक्वेशन ऐसे दी गई है, ब्ला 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 ब्ला, Dimension कांस्टेंट ए के पूछ रहे हैं बस। देखो ये प्रेशर और ये इनको ऐड करा है, Dimension सेम होगा, मतलब प्रेशर बराबर ए बाय वी का स्क्वायर, वॉल्यूम का स्क्वायर। प्रेशर का Dimension क्या होता है, M L minus one T minus two. Volume क्या होता है, एल क्यूब का स्क्वायर, एल की पावर सिक्स, मल्टीप्लाई हो जाएगा, एम टी माइनस टू और एल की पावर फाइव आ जाएगा, एम टी, ये आंसर आ गया आपका, ठीक है। <laughs> सर ऐसे ही चैट पढ़ते हैं, ठीक है भैया। <laughs> इजी है सर, ज्यादा आसान नहीं, ऐसे ही आसान आसान सवाल आते हैं बेटा एग्जाम में भी। अगला देखो, the time dependence of a physical quantity is given by इस तरीके से। बेटा ये ई की पावर में, ई एक्स मतलब ई की पावर में एक्सपोनेंट दे रखा है, ठीक है। कांस्टेंट है बताओ, ये डायमेंशनलेस होना चाहिए, तो मेरा बच्चा कैरेक्टरलेस, मेरा बच्चा मैनरलेस, मेरा बच्चा शेमलेस, ठीक है, बस नीटलेस मत हो जाना, neet तो कर लेना कम से कम। ए टी स्क्वायर डायमेंशनलेस मतलब वन होना चाहिए, कोई Dimension नहीं। ए क्या हो जाएगा, one by T square, T की पावर माइनस टू, खत्म खत्म सवाल। <laughs> आपसे बेटा हाँ क्लास के बाद बात कर लूंगा मैं, कोई दिक्कत नहीं, अरे इजी चिल रहता लोड मत लो, ठीक है, आसानी बात है। अभी बात करेंगे आराम से, बहुत बात करेंगे, एक घंटे का चैप्टर बचा था बच्चा नहीं, एक डेढ़ घंटे का चैप्टर बचा है बेटा, फिर अपन बातें ही बातें करेंगे, ठीक है, सब बात सब डाउट सॉल्व कर लूंगा। अब एक होमवर्क कर लो यार, सिंपल सवाल है, फर्जी फर्जी सवाल आते हैं, एक दो होमवर्क ले, होमवर्क में ले लो, ठीक है। तो अपन ने बस कुछ रूल्स पढ़ लिया, ये A plus minus B equal to C, तो ए बी सी का आपका Dimension क्या होता है, सेम होता है, सिंपल सी बात है। ये वन पढ़ा था अपन ने, ये वेक्टर है, हाँ, ठीक है। साइन एक्स कॉस एक्स की पावर एक्स डायमेंशनलेस हो जाता है। अब आता है मेरिट्स इसकी, फटाफट से देख क्या फायदा होता है इसका बेटा, आप एक चेक वेरीफाई कर सकते हो कि भाई इक्वेशन सही है गलत है, Dimension ही मैच नहीं हो रहा तो इक्वेशन गलत हो जाती है। अगला रिलेशन निकाल सकते हो फिजिकल क्वांटिटीज में, ठीक है, और यूनिट चेंज करने के काम आता है, ये आखिरी में सिखाऊंगा, इजी चीजें होती है। नुकसान वाली बात क्या है, ठीक है, doesn't give information about constant, जैसे एनर्जी अपॉन वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है half epsilon naught E square, अब ये हाफ कहां से आया ये नहीं बता पाएगा, फॉर्मूले में कोई भी ऐसा टू थ्री फोर फाइव ऐसा कांस्टेंट आ गया, वो ये नहीं बता पाता बेटा, ठीक है। अगला देखें, अब इसमें क्या होता है, ट्रिग्नोमेट्री एक्सपोनेंशियल फंक्शन डाल दिए तो फर्जी हो गया फॉर्मूला, क्यों, डायमेंशनलेस होता है वो। अब आपका फॉर्मूला जो आता है जैसे टू डी साइन थीटा या इंटेंसिटी का फॉर्मूला वाई डी सी में four I naught cos square five by two, ये बता ही नहीं पाएगा, क्यों, क्योंकि कॉस Dimension में आएगा ही नहीं, तो फालतू हो गया, तो गड़बड़ हो गई। अगला ये बताता नहीं स्केलर है या वेक्टर है, जैसे एनर्जी और टॉर्क दोनों का dimension M L two T minus two होता है, ये स्केलर है और ये वेक्टर है, Dimension को कुछ पता ही नहीं है। एक डॉट प्रोडक्ट है, क्रॉस प्रोडक्ट, मतलब ही नहीं है, डीमेरिट हो गई इसकी। दिक्कतें हैं भैया इसके साथ में, सिंपल सिंपल बातें थी। चलिए अब आते हैं अगला टॉपिक सिग्निफिकेंट फिगर्स पे। एक और बहुत फर्जी सा टॉपिक है, एक्चुअली बहुत फर्जी टॉपिक है, आपको हंसी आ जाएगी। टॉपिक पढ़ते क्यों है, क्योंकि एनसीईआरटी में दे रखा है बेटा। तो पहले सिग्निफिकेंट फिगर होता है, कितने फिगर सिग्निफिकेंट होते हैं, नाम से पता पड़ रहा है। देखिए इधर ध्यान से, जो जीरो नहीं है वो सिग्निफिकेंट है, टू सेवन थ्री एट चारों सिग्निफिकेंट है। बहुत सारे सवाल अभी इस पे कराऊंगा, बहुत सारे सवाल कराऊंगा। अगला, जो जीरो बीच में आता है वो भी सिग्निफिकेंट होता है, टू जीरो नाइन तीनों सिग्निफिकेंट है, चार सिग्निफिकेंट है, सिंपल सी बात है। अगला, अब देखो बेटा ध्यान से देखना, अगर, अगर आपने क्या कर रखा है, डेसिमल लगा रखा है, ठीक है, तो जो पहले वाले जीरो जीरो होते हैं ये फालतू होते हैं, इसकी कोई वैल्यू नहीं होती। तो सिग्निफिकेंट एक दो तीन सिग्निफिकेंट कहलाएंगे इसमें। अगला क्या है समझो, अगर ये सब बाद वाले जीरो की भी कोई इज्जत नहीं होती, डेसिमल नहीं है तो, तो ये तीन सिग्निफिकेंट है इन सब में। अगला, अगर पॉइंट लगाए तो बाद वाले जीरो की इज्जत हो जाती है, एक दो तीन चार सिग्निफिकेंट होते हैं इसमें, और यूनिट बदलने से फर्क नहीं पड़ता। अब बकवास है, मैं आपको शॉर्ट में समझाता हूँ, कुछ नहीं है। एट द एंड जीरो की बात ही होती है। तो देखो अगर आपने लिखा है one zero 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 zero, ना ये सिग्निफिकेंट ना ये सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट सिर्फ ये, या ऐसे ले लो zero one two three zero zero, ये भी फालतू ये भी फालतू, सिग्निफिकेंट आ गए तीन। Zero point zero zero one two three zero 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 zero, अगर पॉइंट लगा दिया तो पहले के फालतू है, बाद वाले काम आ जाते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात सिग्निफिकेंट हो गए। यही है जो कंफ्यूजन होता है, बस यहाँ पे क्लियर कर लो और कुछ नहीं, ठीक है। अगर पॉइंट नहीं है तो सिर्फ कोई जीरो काम का नहीं है, बीच में आ गया तो ठीक है, आना आगे का ना पीछे का। वो पॉइंट है तो पहले का फालतू है, सिर्फ बात का काम का है, दैट्स इट, और कुछ नहीं होता, ठीक है। और अगर दम-, ऐसा है क्या one point zero zero three zero zero zero, अब वन और अब तो सब काम के हो गए क्योंकि वन आ गया इधर, जीरो नहीं है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एट सिग्निफिकेंट हो गए। अब आप सवाल करो, फटाफट से। सिग्निफिकेंट फिगर बताना है आपको। अब ये तो सिंपल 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 सारे चल रहे हैं, फिफ्थ वाला बताओ कितने होंगे, ठीक है। फिर सिंपल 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 चल रहे हैं, फालतू ये चलो सिक्स्थ वाला बताओ कितने होंगे, सेवन्थ वाला बताओ, ये तीन बताओ फटाफट से, फिफ्थ सिक्स सेवन्थ, और कोई मतलब का नहीं, बाकी सब फालतू होता है। फिफ्थ सिक्स सेवन्थ बता दो बस कितने होंगे। इजी सिग्निफिकेंट है, बीच के जीरो काउंट होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः हो गए, इधर के जीरो फालतू हो जाते हैं, इसमें से भी एक सिग्निफिकेंट हो गया, फालतू हो गए जीरो, तीन सिग्निफिकेंट हो गए, खत्म बात, ठीक है। और कोई लेना है, इधर देख लो, फोर्टीन बताओ, सिक्सटीन बताओ, सेवनटीन बताओ, बस बचे हुए अपने घर पे कर लेना, आसान है। क्या होगा जल्दी बताओ, फोर्टीन सिक्सटीन सेवनटीन, बड़ा आसान होता है, कोई मुश्किल मुश्किल नहीं होता, आसान सवाल होता है, फटाफट से करो। क्या होगा भैया इसमें, सब ये तो एक दो तीन चार पाँचों काउंट होंगे, अब जीरो पॉइंट है, इधर के सब जीरो फालतू हो गए, सिर्फ वन हो गया, इधर के जीरो फालतू हो गए, वन टू थ्री, इधर पीछे के जीरो काउंट हो जाते हैं, दैट्स इट, यही होता है। ये आगे सिग्निफिकेंट हो गया और कुछ नहीं होता, ठीक है। एक ही वाला देख लो बेटा, इसमें ये टेन की पावर वाला में टेन की पावर फालतू होती है, कोई मतलब की नहीं होती, हटा दो, आपको डायरेक्ट ये करना होता है। इसमें एक होगा, इसमें तीन होगा, इसमें दो होगा, डायरेक्ट हो जाते हैं सवाल, ठीक है। तो फर्जी सवाल होते हैं सारे के सारे सिग्निफिकेंट के, तो भगवान से उम्मीद करो ऐसे तीन सवाल आ जाए आपको, फ्री के नंबर एनटीए बांट देती है, ठीक है, फ्री के नंबर बढ़ते हैं बेटा। अगला सेम कंसेप्ट है, इसमें कैलकुलेशन कैसे होती है बेटा, देखो जब भी ऐड सब्ट्रैक्ट करते हैं, देखो रूल सिंपल है, मल्टीप्लाई करेंगे तो लीस्ट जिसके सिग्निफिकेंट फिगर कम होते हैं, सिग्निफिकेंट फिगर कम होते हैं, लेस, उतने ही आंसर में होते हैं, ठीक है। मल्टी मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं तो मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं तो ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या होता है बेटा, ठीक है, डेसिमल के बाद के सिग्निफिकेंट गिनते हैं, डेसिमल के बाद के सिग्निफिकेंट कम के बराबर होंगे, लेस वाले के बराबर हो जाएंगे। जैसे एग्जांपल देखें, सवाल से समझते हैं, ये कितने सिग्निफिकेंट है डेसिमल के बाद, एक, या डेसिमल का कितने हैं, दो, तो आंसर में एक ही होगा। आप ऐड कर लो, पॉइंट से पॉइंट मिला थ्री पॉइंट सेवन सिक्स होगा, पर ये आंसर गलत है। सिग्निफिकेंट के अकॉर्डिंग आंसर क्या होना चाहिए बेटा, पॉइंट के बाद एक है, पॉइंट के बाद दो है, तो पॉइंट के बाद एक वाला ही आंसर होगा, तो इसको हटा देंगे, आंसर लिखेंगे थ्री पॉइंट सेवन, क्योंकि पॉइंट के बाद बराबर डेसिमल होना चाहिए, तो सबसे छोटे वाले के बराबर आ जाता है, ठीक है। चलो सेकंड वाला करके दिखाओ फटाफट से, One point two four five, point के बाद तीन है, six point eight nine seven six, इससे ज़्यादा करके भी क्या कर लोगे, ठीक है। चलो, क्योंकि मतलब नहीं है कितने भी हो, तीन ही आएंगे पॉइंट के बाद। तो आंसर क्या हो जाएगा, ये जुड़ेगा twelve, fourteen, eleven, eight point four one two, ये आंसर आ जाएगा। भैया आया समझ में? आ रहा भैया समझ में? कैसे आंसर होता है? बड़े इजीली सवाल हो जाते हैं बेटा, पर याद रखना पॉइंट के बाद जो होता है बराबर होना चाहिए, अलग अलग नहीं चलता बेटा। पॉइंट के बाद बराबर होना चाहिए, अलग अलग नहीं चलता। राउंड राउंड ऑफ करने के बाद सिखाऊंगा ना बेटा, राउंड ऑफ करने के बाद सिखाऊंगा, ठीक है। <laughs> चलो राउंड ऑफ करने के बाद सिखाऊंगा। अगेन और कोई सा देखना है आपको? चलो ये वाला करके दिखाओ। यहाँ पॉइंट के बाद कितने हैं? तीन है, यहाँ पे कितने? दो हैं। One point zero zero one minus point से पॉइंट मिला, करो कैलकुलेट कैसा होगा, तो ये तो कैसे होगा, ये जीरो पॉइंट होगा, टेन कटेगा नाइन टेन, ठीक है। अभी सही लग रहा है मेरे को, ये वन आएगा, यहाँ वन आएगा, कितना आ जाएगा नाइन, zero point one one. Answer क्या लिखोगे लेकिन इसका, ये आखिरी, चलो इसमें पॉइंट के बाद कितने हो सकते हैं वैलिड, अरे पूरा ही लिखना पड़ेगा इसमें तो, क्योंकि दो सिग्निफिकेंट थे, ये वाला तो सिग्निफिकेंट होगा नहीं, तो ये पूरा आंसर में आ जाएगा काउंट, दो ही सिग्निफिकेंट है इसमें भी, देख रहे हो आप, पॉइंट के बाद तीन है, पॉइंट के बाद दो है, पॉइंट के बाद दो आना चाहिए, तो दो आ गए सिग्निफिकेंट, पूरा सही होगा बेटा ये, क्योंकि इधर वाले जीरो सिग्निफिकेंट नहीं होते ना। अच्छा सवाल था। <laughs> अगला देखो, चलो सिक्स वाला बताओ, सिक्स वाला बहुत मस्त सवाल है। यहाँ पॉइंट के बाद एक भी सिग्निफिकेंट नहीं है, यहाँ पॉइंट के बाद एक दो तीन चार पाँच सिग्निफिकेंट है, इसका आंसर अप्रोक्सीमेटली वन ही कर दो आप, तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। ये राउंडिंग ऑफ के बाद ये सवाल समझ में आएगा। मल्टीप्लाई डिवाइड में क्या हो जाएगा, इसे वाला देखो कितने सिग्निफिकेंट है, तीन तीन तीन, इसमें डेसिमल के बाद का नहीं देखते बेटा, मल्टीप्लाई डिवाइड में तीन कम है तो तीन ही रहेगा। कैलकुलेटर निकालो फटाफट से, जब अपन ने कैलकुलेटर निकाला, अपन ने करा one point zero one into one point zero one into one point zero one, तो ये आंसर क्या निकल के आ जाएगा one point zero three zero three zero one. तीन ही चाहिए अपने को, फटाक आंसर आ जाएगा one point zero three, that's it. ऐसे करना होता है सवाल। आया भी समझ में? अप्रोक्सीमेटली वन ही रहेगा, जो कि बहुत ज्यादा पीछे चले जाएगा, मतलब का नहीं रहेगा, राउंड ऑफ करके वन ही आ जाता है। तो अब इसको समझ में आया, चलो इसको बताओ करके। Three point zero point one point zero, एक सिग्निफिकेंट एक सिग्निफिकेंट, आंसर में भी एक सिग्निफिकेंट ही रहेगा, आंसर आ जाएगा थ्री पॉइंट जीरो, या सिर्फ थ्री बोल लो।
आया समझ में बेटा? या थ्री पॉइंट जीरो बोलो, सॉरी दो सिग्निफिकेंट है, पॉइंट के बाद जीरो, इसमें भी, इसमें चार सिग्निफिकेंट है, तो आंसर में दो ही रहेंगे, थ्री पॉइंट जीरो आ जाएगा। तो ये इंटरेस्टिंग ही होती है सिग्निफिकेंट की। मल्टीप्लाई डिवाइड में जो छोटे सिग्निफिकेंट हो जाते हैं इतने हो जाते हैं, एडिशन सब्ट्रैक्शन में डेसिमल के बाद के सिग्निफिकेंट छोटे वाले हो जाते हैं। देख यही सवाल होता है, कोई सवाल नहीं होते बेटा। सवाल है देखो, what is the value of ये माइनस ये, सिग्निफिकेंट फिगर देखते हुए फटाफट बताइए इसका आंसर क्या होगा। A B C D sixty second दे रहा हूँ करने के लिए, इजी सवाल। नाइन पॉइंट नाइन नाइन डेसिमल के बाद दो है, minus zero point zero zero nine nine, ये एक ही पीवाई की उसके ऊपर आया आपके पास में। बताओ क्या होगा इसका आंसर, बताओ फटाफट से क्या होगा इसका आंसर। Nine point nine eight zero one कुछ आ रहा है, ये डेसिमल का दो सिग्निफिकेंट है, यहाँ भी दो ही चलेगा, काटो आंसर आ जाएगा nine point nine eight, that's it, खत्म। आए समझ में? बच्चों नहीं लिख सकते आप, ठीक है, ये मत लिख देना, गलत हो जाएगा। सिग्निफिकेंट फिगर में पूछा है, आंसर आएगा भी। और काफी सारे लोगों ने सही करा, बहुत सही। अगला सवाल देखो, अब राउंडिंग ऑफ करते हैं फटाफट से। देखो राउंड ऑफ में सिंपल सी बात है, आपको पता है, बहुत सिंपल सी, जब बकवास बातें सब हटा रहा हूँ मैं, अपने मन से बता रहा हूँ। देखो ये सब रूल लिखे हुए जिसको पढ़ना हो तो। अगर यहाँ पे टू पॉइंट फाइव सेवन है तो ये फाइव से बड़ा है ना, यहाँ पे ये फिफ्टी से बड़ा है एक तरीके से देखो, तो राउंड ऑफ करके इसको तीन कर दो आप, खत्म बात। या इसको लेट्स से टू पॉइंट टू टू सिक्स है, राउंड ऑफ करना है दो दो डिजिट तक, ये पाँच से बड़ा है छोटा है, बड़ा है, तो इसको आप ये टू पॉइंट टू थ्री रख दोगे, सिंपल सी बात है। टू पॉइंट टू टू फोर है, फाइव से छोटा है तो टू पॉइंट टू टू छोड़ दोगे। प्रॉब्लम सिर्फ फाइव वाले में आती है, तो टू पॉइंट टू टू सिर्फ फाइव है, अगर फाइव वन भी हुआ तो बड़ा हो गया ना फिफ्टी से, देखो तो टू पॉइंट टू थ्री हो जाएगा। प्रॉब्लम आती है जब सिर्फ कितना है टू पॉइंट टू टू फाइव, सिर्फ फाइव है, तब कुछ भी नहीं है, तब कैसे करते। तो इधर पहले वाला नंबर देखेंगे, अगर ये इवन है तो टू पॉइंट टू टू सेम ऐसा छोड़ देते हैं, और टू पॉइंट ऐसे टू पॉइंट सेवन फाइव है, तो पहले वाला नंबर अगर ऑड है तो ऑड दिखने में अच्छा नहीं लगता ना बेटा टू पॉइंट सेवन, तो एक बढ़ा देंगे टू पॉइंट एट कर देते हैं, टू पॉइंट टू एट कर देंगे। बस यही तरीका, यही आखिरी की स्टेप काम की है। देखो इवन टू फोर सिक्स एट दिखने में सुंदर लगते हैं, कैलकुलेशन इजी जाती है। अब आपको भी पता है सेवन थ्री फाइव देख के अंदर अच्छी चीज़ है, गंदे कैलकुलेशन, तो कैसे करेंगे, अगर इवन हुआ तो छोड़ देंगे, फाइव है अगर तो सिर्फ फाइव है, अगर फाइव के आगे कुछ भी और हुआ फाइव जीरो जीरो वन हुआ तो भी बढ़ जाएगा, फिर तो पचास के ऊपर चला गया ना।
अगर आपका क्या है यहाँ पर ऑड है तो गंदा दिखता है, एक बढ़ा दो बस, ऑड में प्लस वन कर दो, इवन में वैसा का वैसा छोड़ दो, यही और कुछ भी नहीं होता। सवाल देखो फटाफट देखो, राउंड ऑफ करो दो डिजिमल, दो डेसिमल तक, रैंडम पाथ देख लेते हैं। तो फर्जी सवाल है, देखो वन है छोटा है वन पॉइंट जीरो जीरो कर देंगे, नाइन बड़ा है फाइव से वन पॉइंट जीरो वन कर देंगे। चलो अपन ये सब बकवास हटाते हैं, अपन ये वाले सवाल करते इधर से। चलो देखो ये वाला देखो टू पॉइंट टू, अब ये फाइव वन हो गया, फिफ्टी से बड़ा हो गया ये फाइव से, बट टू पॉइंट टू फोर हो जाएगा, ठीक है। प्रॉब्लम आती है इन सवालों में, ये आखिरी वाले ये जो है, ये करो फटाफट से, ये अलग होते हैं। टू जीरो पॉइंट वन, अब यहाँ इवन है फाइव, यहाँ फिर एग्जैक्ट बीच में आया बेटा, एग्जैक्ट बीच में फिफ्टी पे, यहाँ इवन है, ऐसा कैसा छोड़ दो, ठीक है। और यहाँ पर थर्टीन पॉइंट एट नाइन, अब यह ऑड है, एक जोड़ दो तो नाइन जीरो हो जाएगा ये, सिंपल सी बात है। इसमें देखो जीरो पॉइंट जीरो वन, अब ये ऑड है, एग्जैक्ट बीच में आया, बढ़ा दो, टू कर दो, दैट्स इट, और कोई सवाल नहीं होते बेटा। करना है कैसे करते हैं इन सवालों को, ये एकदम फर्जी सवाल होते हैं सारे के सारे। आई होप समझ में आ गया हो कैसे करते हैं। नेत्रा सोली, आप मेरे इंस्टा मैसेज का रिप्लाई नहीं करते बेटा, टाइम नहीं मिल पा रहा। अब आज मेरे को थोड़ा टाइम मिलेगा आज की क्लास के बाद, आज की क्लास के बाद जाके मैं भर भर के रिप्लाई करूंगा, ठीक है। कल मेरी छुट्टी है, कल पूरा दिन मैं रिप्लाई करूंगा सब बच्चों को, ठीक है। तो आज की क्लास के बाद जो मैसेज करेगा सबको रिप्लाई मिलेगा neet तक, कोई दिक्कत नहीं। आया समझ में बात? इजी है। तो ये बहुत मुश्किल सवाल नहीं होते बेटा, सवाल इजी इजी होते। आया भैया? अरे बोलो भैया, जीरो पॉइंट जीरो टू किसका आंसर निकाल रहे हो बे? हाँ जीरो पॉइंट जीरो टू इसका सही आंसर निकाल रहे हो। चलो ये अपना एक और पार्ट खत्म हो गया। सिग्निफिकेंट में काम का यही होता है। बाकी देखो अगर इधर पॉइंट नहीं है तो पहला बात दोनों जीरो खत्म, और जीरो से छोटा है तो आगे के पॉइंट को काम करनी, बाद के पॉइंट काम आते हैं, बस यही है। राउंड ऑफ में अगर एकदम फाइव है, इधर ऑड है, प्लस वन कर दो, इवन और फिर फाइव है तो कुछ मत करो, ऐड प्लस जीरो कर दो। जो काम का है वही याद रखो बेटा, बाकी तो बकवास रूल तो आपको यूं ही देख के समझ में आ जाएंगे। <laughs> ठीक है, जिसको डीएम करना है करो, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब तीन तीन दुनिया में हमेशा इंपॉसिबल होती है। पहला, कुत्ते की पूंछ सीधी होना, इट इज नॉट पॉसिबल, कुत्ते की पूंछ सीधी कभी नहीं हो सकती। दूसरा, गंजी चुड़ैल के बाल निकल जाए, गंजी चुड़ैल हमेशा गंजी रहती है, गंजी चुड़ैल के बाल नहीं आता कभी भी बेटा। तीसरी चीज क्या होती है, exact true value of physical quantity, कभी नहीं निकाल सकते बेटा आप।
एग्जैक्ट ट्रू वैल्यू पॉसिबल नहीं होती। अब हमने देखा अपन छोटा निकाल सकते हैं, अपन स्केल से निकाल रहे थे, फिर वर्नियर कैलिपर पे गए, फिर स्क्रू गेज पे गए, अपन छोटा कर, अब इसी को और मैग्नीफाई पांच हजार गुना कर दोगे, फिर मालूम पड़ेगा कुछ एग्जैक्ट एरर आ गया। दुनिया में एग्जैक्ट वैल्यू किसी चीज की भी नहीं निकाल सकते, समझ रहे हो बात को? अरे बात समझ में आई? एग्जैक्ट चीज कभी कोई बता ही नहीं सकता, कोई भी क्वांटिटी हो, थोड़ा सा एरर तो आता ही है, वो आपके लीस्ट काउंट के बराबर होता है, थोड़ा सा एरर तो आता ही है भैया, हमेशा आएगा। मेरी मम्मी देखती है गंजी चुड़ैल, हाँ, सब लोगों की मम्मी गंजी चुड़ैल देखती है, पता है। एटीन, एटीन तो बहुत पीछे चला गया बेटा, आखिरी में करते हैं। तो एरर मतलब क्या होता है बेटा, आपने वैल्यू निकाली टू पॉइंट वन वन थ्री, पर अब वो एग्जैक्ट वैल्यू जो थी वो टू, वो थी one point two point one one five थी। तो आपका कितने का एरर आया बेटा? एरर कैसे निकालोगे? ट्रू वैल्यू माइनस, या आपकी एक सिंपली बोलो experimental value, experimental minus true value. आपने निकाला twelve point one one five minus twelve point one one three, zero point zero zero two का आपका क्या आ गया? एरर आ गया। ये होता है एरर, और कुछ एरर नहीं होता बेटा। जो आपने निकाला और जो असलियत उसमें फर्क है वो एरर आ गया। आपको लगता था वो आपसे प्यार करती है, पर वो किसी और से प्यार करती थी, तो जो डिफरेंस आया आपके बीच में वो आपका एरर हो गया। ठीक है, बबली के पास दो रिश्ते आए, एक के पास एक की सैलरी थी छह लाख की, एक की सैलरी थी साढ़े छह लाख, उसे चूज करे साढ़े छह लाख वाला, आपको नहीं करा, आपका एरर कितना आया? पॉइंट फाइव लाख का। सिंपल है, जीवन बड़ा आसान है बेटा। Experimental minus true value error, life is very simple. बात समझ में आई? एकदम आसान कंसेप्ट, कुछ मुश्किल मुश्किल है ही नहीं इसमें। ये डेफिनेशन लिखी हुई है, देखो, difference between measured value of physical quantity using a device जो आप नापते हो, and true value of physical quantity obtained using a theoretical formula is termed as error. ठीक है बेटा, इसे बोलते हैं एरर। अब एरर दो टाइप के हो सकते हैं, ठीक है, एरर दो टाइप के हो सकते हैं, एक होता है सिस्टमेटिक एरर और एक होता है रैंडम एरर। क्या होता है दोनों में डिफरेंस देखो। रैंडम मतलब रैंडमली हो गया, कोई कमेंट नहीं कर सकता कैसे हुआ। कि कोई एक्सपेरिमेंट कर रहा था, अचानक से जोर हवा का झोंका आया, थोड़ा ऊपर नीचे हो गया थर्मोमीटर, एरर आ गया तेरा। टेम्परेचर कम ज्यादा हो गया, किसी ने फूंक मार दी गलती से, कोई पे हल्का सा अर्थक्वेक के कारण हल्के से वाइब्रेशन हो गए, तो लाइट कम ज्यादा हो गई, हजारों रैंडम चीजें हो सकती है एक्सपेरिमेंट में गड़बड़, वो होता है रैंडम एरर। ठीक है, इसे कम कैसे करते हैं? नंबर of ट्रायल बढ़ा के। जैसे आप लोगों ने स्कूल में नापा होगा चीजें, कभी भी कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं तो एक वैल्यू नहीं निकालते, एक दो तीन चार पाँच ऐसे अलग अलग वैल्यू निकाली जाती है और फिर उन सबका एवरेज लिया जाता है। याद आया कुछ करा था स्कूल में? क्यों? ताकि रैंडम एरर कम हो जाए बेटा। इनमें फॉर्मूला होता है बेटा इसका नेन्ने नेन्ने, जितना नंबर of ऑब्जर्वेशन बढ़ाओगे, नंबर of ऑब्जर्वेशन इतना इनटू एरर हमेशा कांस्टेंट होता है बेटा। मतलब नंबर of ऑब्जर्वेशन होता है इनवर्स of एरर। तो अगर आपको एरर कम करना है, ऑब्जर्वेशन बढ़ा दो, तो एरर अपने आप ही कम हो जाता है, रैंडम एरर। तो सिस्टमेटिक क्या होता है जो बेटा सिस्टमेटिकली आप कर सकते हो, हर बार सेम गलती कर रहे हो। जैसे कोई एक आदमी है उसकी आंख ऐसे टेढ़ी है, वो हर बार लेंथ इधर एक सेंटीमीटर कम नाप लेता है, तो ये सिस्टमिक हो गया ना, हर बार एक सेंटीमीटर कम नाप रहा है, तो ये फिक्स हो गई बात। तो जो हर बार सेम तरीके से आ जाए आप निकाल के सही कर सकते हो सिस्टमेटिक एरर। जैसे जीरो एरर हो गया आपके इंस्ट्रूमेंट का, कोई आपको ऐसे बोल, आपका दोस्त है हर बार दस रुपये ज़्यादा बताता है, ठीक है, तो हर बार अब आपको पता है उसने तीन सौ दस होता है, मतलब तीन सौ रुपये होंगे, आपने कम कर लिया। सिस्टमिक एरर को आप एलिमिनेट कर सकते हो कैलकुलेशन करके कि हाँ भैया हर बार वही गलती हो रही है, ठीक है। Errors which can be calculated value different from time, मतलब differentiate from time from true value in consistent way. हर बार बीस रुपए ज़्यादा तो हर बार बीस रुपए ज़्यादा दिखा रहा है, उस टाइप का एरर हो जाता है। रैंडम में कोई लॉजिक वॉजिक नहीं होता, सिर्फ नेन्ने होता है। सवाल करो फटाफट से, देखो रैंडम एरर का सवाल बिल्कुल सिंपल है, नेन्ने एक ही सवाल बनता है इसके ऊपर। अच्छा PYQ में आज तक नहीं आया। रैंडम एरर दस ऑब्जर्वेशन में चार है, दो सौ में बताओ क्या करोगे? नेन्ने दस में है चार, दो सौ में हो जाएगा ई, क्या जाएगा चालीस बाय दो सौ, काटो काटो, फोर से one by five, zero point two. Tough था, यही होता है ये, इससे तो कोई औकात ही नहीं होता इस टॉपिक की, यही नहीं, क्या करोगे। अगला देखो भैया, बीस ऑब्जर्वेशन में जीरो पॉइंट थ्री है, सौ में बताओ, आपका वेट करो, आप करके बताएंगे भैया। देखो बड़ा ही अगेन बड़ा इजी सवाल होता है, नेन्ने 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 <laughs> इजी है बात। ऐसा लग रहा है सर दारू पी के पढ़ा रहे हैं। हाँ बेटा ये तो काम करता हूँ मैं, क्लास के पहले पांच बोतल दारू पीता हूँ, हर टाइप की दारू की ब्रांड पीता हूँ, और के सारे, और गांजा, सिगरेट और तंबाकू, विक्स, वाइटनर, और क्या होता है सर्फ एक्सल और वैनिश पिंक और क्या पेट्रोल, ये सब चाट के आता हूँ मैं क्लास में, तभी तो पढ़ा पाता हूँ। ताबे शक्ति का राज ही यही है बेटा, पढ़ाई कर चुपचाप बंदर। बीस ऑब्जर्वेशन में एरर है जीरो पॉइंट थ्री, सौ में कितना होगा ई, twenty into zero point three by सौ, जीरो से पॉइंट काटेगा सिक्स बाय सौ, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स।
इजी है भैया। अरे बोलो क्लियर है? इजी बात, इसको कोई मुश्किल मुश्किल ना होता, आसान आसान सी चीज है, ठीक है। अगला सवाल देखो आप, सिस्टमिक एरर होते हैं तीन टाइप के। देखो तीन तरीके की आप गलतियाँ कर सकते हो सिस्टमेटिकली। पहला, इंस्ट्रूमेंट में ही गलत, नाच न जाने आँगन टेढ़ा, इंस्ट्रूमेंट ही खराब है आपका, थर्मोमीटर खराब है, वर्नियर कैलिपर खराब है, इंस्ट्रूमेंट ही खराब हो गया, ठीक है। तो अरे कब तक तेरी गलतियों का टोकरा अपने सर पे लेकर घूमता रहूँगा मजनू। वही है, मजनू आपका इंस्ट्रूमेंट है, वो गलती करता है, आपको गाली पड़ती है। तो पहले गलती इंस्ट्रूमेंट की थी। दूसरा, टेक्निक ही गलत है तुम्हारी, और तुम गलत तरीके से देख रहे हो। जैसे मेनिस्कस की जो लेंथ नापते हैं वो नीचे से नापी जाती है, अब तुम हर बार ऊपर से नाप रहे हो, तो तुम्हारी टेक्निक ही गलत है भैया। तुम हर बार दस सेकंड लेट स्टार्ट करते हो एक्सपेरिमेंट। बोला अरे दौड़ रहे टाइप स्टॉप वॉच कर, वो पार कर गया, दो सेकंड बाद तू दबा रहा है, तेरी टेक्निक ही गलत है, योर प्रॉब्लम। फिर पर्सनल एरर, अब आँख ही तुम्हारी टेढ़ी तो क्या करोगे भैया, पर्सनल प्रॉब्लम तुम्हारी कोई, हर बार हर बार वही गलती करते हो तुम, पर्सनल प्रॉब्लम। तुम कलर ब्लाइंड हो, तुम रेड कलर देख ही नहीं पा रहे हर बार, तुम उसको हर बार ब्राउन ब्लू कुछ और कलर टिक करके आ रहे हो, पर्सनल एरर है। तो ये तीन टाइप के क्या होते हैं सिस्टमिक एरर होते हैं बेटा, ठीक है, इंस्ट्रूमेंटल, टेक्निकल और पर्सनल। इंस्ट्रूमेंट में एक होता है जीरो एरर, जो अपन ने अभी पढ़ा था। जीरो एरर भी किसका पार्ट होता है, इंस्ट्रूमेंट का ही सब पार्ट होता है बेटा। बात समझ में आई? अरे बोलो क्लियर है भैया, बात समझ में आई बात? अब सब तीन टाइप के सिस्टमिक होते हैं और एरर रैंडम होता है, आसान सी बात है बेटा, ठीक है। चलो अब एक सवाल सिंपल सा, जीरो एरर इन थर्मोमीटर चार डिग्री है, तो हर बार चार ज्यादा दिखा देता है, चार रुपये ज्यादा होते हैं, तो ट्वेंटी नाइन दिखा रहा है, तो एक्चुअल टेम्परेचर चार कम कर दो कितना होगा बताओ। चलो इंटीजर टाइप सवाल करो इसको, सिक्सटी सेकेंड है, आंसर टाइप करो फटाफट से, एकदम फर्जी सवाल है। आपसे कैसे कांटेक्ट करें बेटा, मैं हर जगह कांटेक्ट कर सकता हूँ, मैं हर सोशल मीडिया पे अवेलेबल हूँ, हर जगह, यूट्यूब के कमेंट से लेकर इंस्टाग्राम से लेकर रेडिट से लेकर फेसबुक से, फेसबुक पर नहीं बता कर, फेसबुक पर मम्मी पापा बहुत ज़्यादा एक्टिव है। जब मम्मी पापा होते हैं ना वहाँ आपका ज़्यादा मन नहीं लगता ना, मतलब घर में अच्छा लगता है। सोशल मीडिया पे मम्मी पापा, फेसबुक पर क्या होता है, फेसबुक पर आता हूँ वो पागल सामान, मतलब मम्मी पापा फिर मैं वहाँ पे अलग अलग अजीब अजीब चीज़ें करते हैं, ठीक है। मेरे को कभी कभी समझ भी नहीं आता वो लोग क्या क्या शेयर करते रहते हैं। एक तो मम्मी पापा का वो आपको पता है वो चीज़ बड़ी अजीब करते हैं वो लोग, वो बिल्कुल अपना एक फ़ोटो लगाते हैं और फिर उसके लिए कैप्शन अलग ही गंदे से व्हाट्सएप वाले फ़ोन में कैप्शन लिखते हैं, आज हमने गार्डन में ये करा, गार्डन पे रंग पंचमी के उत्सव पे हमने इस तरीके से नाच नाच गाना करा गया, शुद्ध हिंदी में। तो ऐसा मुझे लगता है मैं शेयर कर दूँगा तो मेरे को लग, लोगों को लगने लग जाएगा इसकी हिंदी अच्छे कब से हो गई। और मम्मी पापा की मेरी हिंदी इतनी अच्छी है कि मतलब मैं, मेरे को शर्म आ जाती है उनके सामने हिंदी बोलने में, उनके मैं पापा के सामने इंग्लिश में बात करने लगता हूँ, ठीक है। <laughs> पर ठीक है कोई बात नहीं। तो मम्मी पापा जिस सोशल मीडिया पे आप नहीं हो, जैसे आपके मम्मी पापा लोग इंस्टाग्राम पर है तो आप लोग भाग के स्नैपचैट पे चले गए, वैसे सेम हमारे मम्मी पापा फेसबुक पे, हम लोग भाग के इंस्टाग्राम पे आ गए थे। चलो इधर देखें तो असली आंसर क्या होगा भैया इसका, ट्वेंटी फाइव होगा, करेक्ट जवाब।
टू फाइव, बताया कितनों ने सही आंसर दिया है, तो काफी लोग लगभग सबने सही आंसर दे दिया, बहुत सही, आई लाइक इट। चलो अब एरर नापने के तीन तरीके, एब्सोल्यूट एरर डेल्टा ए, वही जो भी अपन ने निकाला था मैं डिफरेंस करके, वो एब्सोल्यूट एरर होता है। अगला होता है रिलेटिव एरर और परसेंटेज एरर। रिलेटिव एरर क्या होता है बेटा, जैसे कोई भी वैल्यू दे रखी है ए प्लस डेल्टा ए, इसे बोला टेन प्लस माइनस टू, तो जो टू है ये होता है absolute error delta A. Relative error क्या हो जाएगा, delta A by A ratio two by ten, और परसेंटेज एरर क्या हो जाएगा, delta A by A into hundred, दो बाय दस इंटू सौ, काटो बीस परसेंट, ये हो गया परसेंटेज एरर। सिंपल सिंपल बातें होती है बेटा, देखो आगे बहुत बहुत कॉमन सेंस की बात है, कोई टफ वफ नहीं है। देखो अभी देखना समझ, दस में दो का डिफरेंस आ रहा है, सौ में बीस का हो जाएगा, सौ में जितना होता है वही तो परसेंटेज हो जाता है, तो दो दस का कितना होता है, बीस परसेंट, इतना एरर दे दिया तूने भाई। क्लियर है बच्चों बात खत्म। यही यही होता है, तीन टाइप के एरर होते हैं, एब्स-, नापने के तीन तरीके होते हैं, एब्सोल्यूट, रिलेटिव और परसेंटेज। इसमें रिलेटिव को कोई भाव नहीं देता, बात सिर्फ एब्सोल्यूट की और परसेंटेज की होती है। सवाल देखो, यहाँ पर ट्रू वैल्यू दस है, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू आई बारह, ठीक है, बताओ कितना एरर आया, प्लस टू का, रिलेटिव कितना हो जाएगा, टू बाय दस कितना होगा, पॉइंट टू, परसेंट क्या हो जाएगा, ये इंटू हंड्रेड, बीस परसेंट। सिंपल सवाल। अगेन ये बताओ, हंड्रेड है, एट आ गया भैया, कितने का एरर आया, माइनस टू का, दो कम आया, परसेंटेज वही point, minus point two relative, और ये माइनस बीस परसेंट का एरर आ गया। अब उल्टा सवाल बेटा, अब उल्टा सवाल, इससे बोला दस में दो परसेंट एरर आया, दस में दो परसेंट एरर आया, मतलब दस का दो परसेंट कितना होगा, two percent of ten, two percent मतलब अपॉन में हंड्रेड होता है, of मतलब टेन होता है, काटो ये आ जाएगा पॉइंट टू, तो ये आया पॉइंट टू, और ये एरर आया पॉइंट टू का, आया बच्चा समझ में, तो ये पॉइंट टू, इसका आंसर क्या हो जाएगा टेन पॉइंट टू, खत्म, वैल्यू टेन पॉइंट टू आई होगी। आया समझ में, आया समझ में, इजी है। ये बोला दस में पांच परसेंट एरर आया, दस में पांच परसेंट है, तो दस का पांच परसेंट कितना होगा, पॉइंट फाइव, कर लो five percent of ten, point five आएगा, तो कितने का एरर आया बेटा, पॉइंट फाइव का, तो ये आंसर टेन पॉइंट फाइव होगा।
आए बस समझ में? सवाल तो बड़े आसान होते हैं। हाँ आसान ही होते बेटा, ये तो बड़े इजी सवाल है, ठीक है। हाँ अब देखो समझो, यहाँ जो आंसर हो सकता है बेटा, आप जब भी ऐसा दे रखो, आप बता, बताया नहीं हो प्लस या माइनस अलग से, तो 10.2 और 9.8 दोनों हो सकते हैं प्लस माइनस में, फिर 10.5 और 9.5 दोनों हो सकते हैं। अगर मेंशन नहीं करा है पॉजिटिव या नेगेटिव तो एरर दोनों साइड लिया जाता है हमेशा, कुछ भी इसमें से इसमें वैल्यू हो सकती है, आप कमेंट नहीं कर सकते बेटा। तो इसको इसलिए अपन कैसे लिखते हैं, इसको वैल्यू को 10 से 2.2 कम ज्यादा, तो इसको अपन लिखेंगे 10 प्लस माइनस पॉइंट टू, ये लिखने का तरीका होता है, 10 प्लस माइनस पॉइंट फाइव। क्यों ऐसा? क्योंकि आपको पता है पॉइंट टू कम ज्यादा पॉइंट फाइव कम ज्यादा हो सकती है वैल्यू। सिंपल होता है, मुश्किल मुश्किल कुछ होता है, फर्जी फर्जी सवाल होते हैं सारे के सारे। सर बड़ा आसान नहीं है यार, बहुत ही आसान होता है बेटा, बहुत आसान होता है। करो फटाफट सवाल करते समझ में आएगा। एरर कैलकुलेशन के कुछ Basic रूल्स होते हैं बेटा। जब भी आप ऐड करोगे या सब्ट्रैक्ट करोगे तो हमेशा एब्सोल्यूट एरर ऐड होता है, और जब भी मल्टीप्लाई करोगे या डिवाइड करोगे तो हमेशा परसेंटेज एरर ऐड होता है, तो हमेशा परसेंटेज यूज होता है बेटा, ठीक है। क्या दिया है उससे कोई मतलब नहीं है, ऐड सब्ट्रैक्ट करना है तो एब्सोल्यूट होगा, मल्टीप्लाई या डिवाइड करना है तो क्या परसेंटेज होगा। सवाल देखो, सवाल से समझ में आती चीजें। मैंने बोला एफ बराबर बी प्लस सी, बी है 40 प्लस माइनस टू, सी है 80 प्लस माइनस फाइव। चलो बताओ एफ की वैल्यू बतानी है, एफ क्या होगा बताओ, कैलकुलेट वैल्यू of एफ, बस इतना बताओ, बाकी बकवास बात है। चलो बताओ कैसे करोगे। एफ है बी प्लस सी, अब 40 प्लस माइनस टू है प्लस 80 प्लस माइनस फाइव है, तो ये हो जाएगा कितना 120। एरर हमेशा ऐड होता है बेटा, प्लस माइनस सेवन। गलती हमेशा बढ़ती है, ऐसा नहीं होता बेटा थोड़ी गलती करी थोड़ी गलती करी, गलती से गलती कैंसिल नहीं, गलती हमेशा बढ़ती है। तुमने गलती करी और गलती करी, गलती और बढ़ जाएगी, गलती कभी कम नहीं होती बेटा, समझ रहे हो बात को? गलतियां कभी खत्म नहीं होती, सिंपल सी बात। अगर यहाँ परसेंटेज होता दो चार पांच परसेंट तो सॉल्व नहीं कर पाते बेटा, पहले एब्सोल्यूट निकालना पड़ता फिर ही ऐड कर सकते हो, तो एब्सोल्यूट में हो सकता है ये। समझ में आए बच्चों, इजी है। अगला बताओ ये वाला करके बताइए। एफ है सी माइनस बी, सी क्या दे रखा है एटी प्लस माइनस फाइव, बी क्या दे रखा है? Forty plus minus two, eighty minus forty कितना? Forty plus minus seven. Sir minus नहीं बेटा, एरर कभी माइनस नहीं होता बेटा, एरर गलतियां सिर्फ ऐड होती है, तो गलतियां सिर्फ ऐड होगी बेटा, गलतियां कभी कम नहीं होती, गलतियां सिर्फ बढ़ती है, ठीक है। थ्री मत कर देना बेटा, कितने लोगों ने थ्री करा, गलती कर दी ना थ्री करके बेटा, ग-, गलतियां सिर्फ हमेशा ऐड होती है, एरर माइनस नहीं होता, चाहे प्लस करो चाहे माइनस करो, ठीक है। क्लियर है बच्चों बात? उज्जवल बेटा Basic math में पढ़ाया है, जाके देख आखिरी आखिरी का पार्ट, ये ज्यादा मुश्किल मुश्किल कुछ नहीं है। साढ़े सात हो रही है, आठ बजे तक फ्री कर दूं क्या? साढ़े आठ तक ब्रेक दे दूंगा मैं आपको, चलो ठीक है, उसके थोड़ा सा और पढ़ा दूंगा, पर साढ़े आठ बजे ब्रेक दे दूंगा। इजी भैया, कुछ मुश्किल नहीं इसमें तो। अगला सवाल देखो, अब ये बोला बी एफ बराबर बी पर सी, तो बी कितना, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा? Fifty plus minus two percent plus hundred plus minus five percent. Solve नहीं हो पाएगा बेटा, नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ऐड सब्ट्रैक्शन में एब्सोल्यूट लगता है बेटा, यहां एब्सोल्यूट नहीं है। अरे बोलो भैया आया समझ में? This is not absolute, तो यहां एब्सोल्यूट एरर निकालना पड़ेगा परसेंटेज से। निकालो भाई, बताओ दो परसेंट क्या होगा पचास का? निकाले two percent of delta B कैसे निकालोगे? Two percent of fifty, eighty कर दिया <laughs> two by hundred into fifty, काटो टू काटो वन, वन आ जाएगा। डेल्टा सी कैसे निकालोगे? फाइव परसेंट of हंड्रेड, तो फाइव ही होगा ये तो, फिर five percent of hundred five हो जाएगा। अब सॉल्व कर सकते हो, एफ बराबर बी प्लस सी, बी कितना आएगा? फिफ्टी प्लस माइनस वन, सी कितना आएगा? फाइव, सॉरी सी कितना आएगा? हंड्रेड प्लस माइनस फाइव। अब सॉल्व आ जाएगा answer one fifty plus minus six. अब सॉल्व कर सकते हो, बात की वैल्यू कोई मतलब नहीं सवाल में, सिर्फ इतना सा निकालना है आपको। भाई ये करना है बेटा, कैसे करते हैं? तो जब भी ऐड सब्ट्रैक्ट करेंगे क्या करना पड़ेगा, हमेशा एब्सोल्यूट निकाल कर ही होगा, परसेंटेज दे रखा हो तो भी। मल्टीप्लाई डिवाइड में उल्टा हो जाएगा, कैसे देखते हैं। यहां डायरेक्ट परसेंटेज होता है मल्टीप्लाई डिवाइड में, कैसे? एफ बराबर बी इंटू सी, बी कितना है fifty plus minus two percent, C कितना है hundred plus minus five percent, B into C fifty into hundred पांच हजार, प्लस माइनस डायरेक्ट ये जब भी मल्टीप्लाई डिवाइड करते हैं एरर ऐड हो जाता है। दो और पांच का कितना हो जाएगा? सेवन परसेंट। परसेंटेज एरर लगता है डायरेक्ट। तो मल्टीप्लाई डिवाइड में डायरेक्ट क्या कर देते हैं? परसेंटेज कर देते हैं बेटा। ऐड सब्ट्रैक्शन में एब्सोल्यूट करना पड़ता है, मल्टीप्लाई डिवाइड में डायरेक्ट परसेंटेज का काम हो जाता है। सिंपल रूल होते हैं बेटा एरर के। Error is not difficult, simple simple से रूल है। आया कि नहीं आया? अरे बोलो भैया आया। <laughs> आसान है भैया, कुछ डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल होते हैं, इसमें कुछ टफ नहीं होता, हर चीज से सवाल होते हैं। आई होप थोड़ा समझ में आ गया होगा आपको। डिवाइड करो, सब्ट्रैक्ट कभी नहीं होगा, याद रखना। करके बताओ ये वाला सवाल। सी बाय बी है, two hundred plus minus five percent, division है, ठीक है, परसेंटेज सही है, चलेगा। Hundred plus minus two percent, काटो या जाएगा टू, और ये तो ऐड ही होता है, five four to seven percent, answer आ गया आपका। आया भैया समझ? इजी होता है। गला बहुत ज्यादा अटक रहा है, सही बोल रहा, पानी ड्रिंक कर लेते। हम्म। करके बताओ ये वाला, पक्का गलत करोगे, गारंटी।
बराबर बी इंटू सी होता है sir. Sixty plus minus six into eighty plus minus four हो जाएगा। हाँ सर, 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 जीरो, हाँ, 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 एट सिक्स फोर्टी एट सर, हाँ, हाँ, हाँ सर, सिक्स और फोर सर टेन हो जाएगा। काला।
बताओ गलत क्यों हो गया? बताओ गलत क्यों हुआ? अरे बोल गलत क्यों हुआ, बता गलत क्यों हुआ, बता क्या गलती करी इसमें तूने? <laughs> बेटा ये मल्टीप्लाई हुआ है और ये एब्सोल्यूट दे रखा है। मल्टी डिवाइड, डिवाइड में क्या लगता है? परसेंटेज निकालना पड़ेगा आपको। Delta B by B into hundred निकालो, परसेंटेज एरर कितना होगा? Six by ten, six by sixty into hundred आएगा टेन परसेंट। इधर इधर निकालो four by eighty into hundred कितना आ जाएगा? फोर से काटो, फोर ट्वेंटी था, काटो फाइव परसेंट आएगा। अब कर पाओगे तुम मल्टीप्लाई। एफ बराबर sixty plus minus ten percent into eighty plus minus five percent. अब हो जाएगा four eight zero zero plus minus ये ऐड हो जाएगा फिफ्टीन परसेंट, आंसर आ जाएगा। अब करना है बच्चा बाटी, अभी आया गलती समझ में आ गई? सबको गलती समझ में आ गई? बेटा एक्सपेरिमेंटल फिजिक्स पढ़ा दिया है, हर्षित वर्नियर कैलिपर स्क्रू के एक्सपेरिमेंटल था, वही आता है एक्सपेरिमेंटल से, बस ऑलरेडी हो गया एक्सपेरिमेंटल बेटा स्टार्टिंग के एक घंटे में, टेंशन ना लो इतना, वही होता है एक्सपेरिमेंटल और कुछ नहीं होता है, ठीक है। <laughs> आया हर्षित, टेंशन ना लेता भाई, भाई ये सब पढ़ाएगा। चलो स्मॉल परसेंटेज चेंज कैसे निकालते हैं, ये बड़े इंटरेस्टिंग सवाल है बेटा। देखो मैंने बोला ए बराबर बी, पूरे सिलेबस में सवाल आता है, बी की पावर एन, तो परसेंटेज चेंज इन ए बराबर हो जाएगा N times percentage change in B. बेटा ये लॉगरिथम से निकल के आता है, लॉग में होता है ना सेम रूल, सर वाले को नीचे ले आते हैं, सेम यहाँ पे हो जाती है बात, और कुछ नहीं। स्मॉल परसेंटेज निकालने का तरीका क्या होता है, जो सर पर है उसे देके नीचे पटक देते हैं, बस, और कुछ नहीं होता। सवाल देखो, ए बराबर बी स्क्वायर, बी बढ़ गया दो परसेंट से, ए में क्या होगा? डायरेक्ट करो, परसेंटेज चेंज of ए पटक के बी नीचे आ जाए, टू नीचे आ जाएगा, two time percentage change of B. जल्दी बताओ क्या होगा आंसर बेटा, percentage change of A two into B का दे दिया दो परसेंट, आंसर आ जाएगा चार परसेंट। इजी है, ठीक है, इजी आता है, मुश्किल कुछ नहीं है। फिजिकल वर्ल्ड पढ़ाओ बेटा, उठा के थप्पड़ खाना है आपको, मार खाओगे। फिजिकल वर्ल्ड पढ़ो, फिजिकल वर्ल्ड बता देता हूँ बेटा, दुनिया में अपने चार टाइप के फोर्स होते हैं। एक होता है ग्रेविटेशन का फोर्स, एक होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, एक होता है वीक न्यूक्लियर का स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर। सबसे ताकतवर कौन सा है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर। सबसे वीक कौन सा है? ग्रेविटेशनल फोर्स। पर स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर अपने दायरे में रहता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को और वीक न्यूक्लियर को मिला के आजकल इलेक्ट्रो वीक फोर्स बोलने लग गए हैं। अपन दो टाइप की स्टडी होती है, एक माइक्रोस्कोपिक, एक मैक्रोस्कोपिक, एक मीजोस्कोपिक, दोनों के बीच का जाता है भैया ये। और क्या हो जाता है भैया, दुनिया में हम ये फिजिक्स क्यों पढ़ रहे हैं, फिजिक्स की दुनिया क्यों आई, फिजिक्स मतलब नेचर की स्टडी करना, तो नेचर के फिनोमिनन को स्टडी करना, उसकी से एक्सपेरिमेंट करना, उसको प्रैक्टिकल यूज करना, ये सारा फिजिक्स कहलाता है। ये हो गया तेरा फिजिकल वर्ल्ड में चैप्टर यही है बंदर। <laughs> ए बराबर बी स्क्वायर। मैं टेलीग्राम पे फिजिकल वर्ल्ड का पंद्रह जो एनसीईआरटी के सवाल है, फिर भी मैं आपको अभी आपका यकीन सिक्स पॉइंट का जो ग्रुप है उसके ऊपर पंद्रह बीस सवाल भी उसके आंसर डाल दूंगा, उससे ज़्यादा बन नहीं सकता कुछ उस चैप्टर में। ए बराबर बी स्क्वायर, बी बढ़ गया तीन परसेंट से, ए बताओ डायरेक्ट करो, अब टू नीचे आ जाएगा, टू इंटू थ्री कर लो डायरेक्ट, आंसर क्या आ जाएगा सिक्स परसेंट। आया समझ में भैया? हो गया चैप्टर खत्म। देखो कितने फास्ट चैप्टर खत्म कर दिया। हाँ यार यही चैप्टर, इसे तो है ही नहीं चैप्टर बेटा कुछ भी। पढ़ो इधर, आया अच्छे से आया, अप एंड डाउन बेटा करवा तो दिया बेटा, रिलेटिव मोशन में करवाया है, किसमें कराया था रिलेटिव मोशन अपन ने? टू डी में पढ़ा था अपन ने, करवाया जैसे पूरा का पूरा। आगे देखो, अब एक होमवर्क लो, अगला सवाल रूट वाला आएगा। ए बराबर बी का रूट, रूट मतलब पावर में वन बाय टू, नीचे आ जाएगा ये भी। Percentage change in A is half of percentage change in B, खत्म। बताओ क्या होगा इसका आंसर? बी में कितने से हुआ? दो से, तो दो बाय दो काटो, ए में कितने से आ जाएगा? वन परसेंट। आंसर आ गया। इससे आसान कुछ होगा?
बेटा एक घंटे का भी नहीं बचा मुझे लग रहा है, ये आखिरी बड़ा टॉपिक है। कि इंट्रोडक्शन तो दस मिनट का चैप्टर का आपको ऑलरेडी आता है वो सब, ठीक है। पावर पॉइंट रिवाइज करके छोड़, आधे घंटे में फ्री हो जाओगे, बस बीस मिनट मान लो। चलो ऐसे दो चार पांच सवाल आपको और करने, एक सवाल बस ये वाला आखिरी कर लो, इससे और समझ में आ जाएगा आपको कितना आया है। फिर पी वाई क्यू करेंगे, बी स्क्वायर सी वही हो जाएगा, परसेंटेज चेंज इन क्या हो जाएगा, दो बार बी का, सी की पावर में वन है तो एक बार सी का, क्या होगा जल्दी आंसर, कितना चेंज होगा इसमें जल्दी बताओ आप, एक मिनट दे रहा हूँ, इंटीजर टाइप, बताओ कितना परसेंटेज आंसर आएगा इसका। डायरेक्ट सवाल बेटा, वही अभी नहीं करा मल्टीप्लाई का एरर, वही सेम एरर जो पढ़ रहे वही होता है, कुछ नहीं होता। डायरेक्ट तरीका, direct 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 बताओ फटाफट से बताओ। तो फिजिकल वर्ल्ड से बेटा आज तक कोई सवाल नहीं आया, पूरे neet के तीस पैंतीस साल में आज तक उस चैप्टर से एक भी सवाल नहीं आया है। हाँ चार टाइप के फोर्स पूछ लेगा, ये सवाल हो गया, और क्या पूछेगा बताइए क्या होगा इसका आंसर। देखिए दो टाइम बी में कितने का है, दो का, सी में कितने का है, तीन का, फोर प्लस थ्री सेवन परसेंट, ये आंसर है, आंसर है। स्टॉप करें, देखें, और काफी सारे लोगों ने सही आंसर दिया, सब बात। अब सवाल देखिए पीवाईक्यू पे आते डायरेक्ट, क्या हो गया भैया, A B C D one two three four percent, X से ए का स्क्वायर, बी की पावर वन बाय टू। अच्छा ये नीचे वाले भी ऊपर ही लिख दो, है ना, कोई मतलब के नहीं, नीचे ऊपर नीचे लिखने कोई सेंस नहीं बनाता। सी की पावर, क्योंकि हमेशा ऐड ही होगा एरर तो, और डी का क्यूब निकाल लो फटाफट से, क्या क्या होगा फटाफट से निकालो आंसर। टू इंटू ए में कितना आया एक परसेंट, आधा इंटू बी में कितना आया दो percent, one by three into C में कितना आया तीन परसेंट। एरर हमेशा ऐड ही होता है बेटा। और फोर थ्री इंटू डी में कितना आया फोर परसेंट। क्या जाएगा ए बी सी डी, जल्दी बताओ क्या आंसर आएगा आप लोग। टू प्लस वन का आटो वन हो गया, का आटो वन हो गया, और ये हो गया बारह, तेरह चौदह पंद्रह सोलह, आंसर आ जाएगा सिक्सटीन परसेंट। किसी का आया तो बड़ा आसान नहीं हो गया, <laughs> होता ही आसान है। आंसर है इसका थर्ड वाला सी। कितने लोगों ने सही किया, सौ परसेंट सही। फिर से हट, अगला देखो एक्सपेरिमेंट चार ले ली, वही सेम सेम सवाल आ गया, क्या होगा, A cube B square C D ऐसे लिख लो। अब डायरेक्ट करो, डायरेक्ट डायरेक्ट करो, थ्री टाइम्स हो जाएगा, ए में कितना है वन, टू टाइम्स बी में कितना है टू, और सी डी में तो वन वन है, थ्री फोर ऐड हो जाएगा, three four seven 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 fourteen answer है। होमवर्क करो सवाल बेटा, सिंपल सिंपल सवाल होते हैं वाले, ऐसे दो चार सवाल सेम इसी तरीके के सवाल है बेटा। ये वाला एक करके दिखा रहा हूँ, ये अच्छा सवाल है। Student measure distance travelled in free fall initially at rest, blah blah blah, जी निकाला इसने, जी बराबर हाफ डिस्टेंस क्या होता है, एच बराबर हाफ जी टी स्क्वायर होता है, हाफ का कोई मतलब नहीं, ठीक है। He uses this to estimate G निकाला उसने एच बाई टी स्क्वायर से, ठीक है भैया, ठीक है। Maximum percentage error in distance and time E one और ई टू है, इसमें ई वन है, इसमें ई टू है, एरर ऐड ही होते हैं, तो ये टू टू है तो E one plus two E two हो जाएगा, जी में जो एरर आएगा डेल्टा जी का परसेंट, इसमें ई है, ये पावर टू नीचे जाएगी और हमेशा ऐड हो जाता है, E one plus two E two आपका आंसर आ गया। अरे बोलो भैया आया समझ में, इजी है बेटा, ये मेन सिलेबस की लास्ट क्लास है, रिवीजन की तो बात ही नहीं करी अपन ने, वो बात समझ में डायरेक्ट डायरेक्ट सवाल आता है बेटा, कुछ मुश्किल आता नहीं इन सवालों में। ऐसे एक सवाल अब आप कर लेना, एक आध होमवर्क कर लो, बहुत बहुत फर्जी फर्जी सवाल है बेटा, इनमें कोई दम नहीं है सवालों में, ठीक है। सारे दो सब PYQ same same type के, सेम सेम टाइप के सवाल में डिफरेंस ही नहीं है। चलो एरर पड़ा अपन ने, रैंडम होता है और सिस्टमेटिक होता है। रैंडम में नए नए लगा देते हैं, सिस्टमेटिक पर्सनल टेक्निक इंस्ट्रूमेंटल जिसमें एक जीरो एरर आता है, इनके ऊपर आज तक कोई सवाल नहीं आया। एब्सोल्यूट एरर डेल्टा है, इसका delta A by delta A by into hundred percentage error हो जाएगा। सवाल एडिशन सब्ट्रैक्शन में हमेशा एब्सोल्यूट करते हैं और मल-, डिवीजन मल्टीप्लिकेशन में अपन क्या करते हैं, रिलेटिव करते हैं। सवाल सिर्फ इस पे आया आज तक, इन किसी में भी कोई सवाल नहीं आया, सिर्फ इस-, इसी पे सवाल आया। एरर हमेशा ऐड होता है बस। तो ए बराबर एन बी है तो एन नीचे आ जाता है। सवाल सिर्फ पूरे एरर में सिर्फ इसी पे सवाल आया, इसी पे दस सवाल आए, बच्चों पे कोई सवाल ही नहीं आया एरर में, इसी पे आते सवाल। बात करें एक्यूरेसी और प्रिसीजन की, ठीक है, समझते हैं, सिंपल सी बात है। देखो बेटा, देखो समझो, मान लो करेक्ट आंसर है दस, ठीक है, करेक्ट आंसर है दस, आपका आंसर आया एक बार पांच, एक बार पंद्रह, आपने निकाला एवरेज पांच प्लस पंद्रह बाय दो कितना आ गया, बीस बाय दो दस, तो आपका आंसर कहलाएगा एक्यूरेट।
एक्यूरेट आंसर है। समझ में? एक्यूरेट मतलब क्या होता है भैया, समझो, फाइंड वैल्यू ऑफ लॉग 2.1 बता, आखिरी में बता देता हूँ। एक्यूरेट मतलब क्या हो जाता है, बिल्कुल एग्जैक्ट आपके आंसर के आसपास आंसर आ रहा है, एवरेज जो है, ठीक है। इनफैक्ट, इनफैक्ट आपका आंसर 10 है, एक का आंसर आया 0 और एक का आया 20, तो भी एवरेज क्या आ जाएगा 10। तो ये भी एक्यूरेट है, आप दोनों को बराबर नंबर मिलेंगे, ये भी एक्यूरेट ये भी एक्यूरेट। अरे सर ये तो गलत बात है, लेकिन आप बताओ, आप बताओ ज्यादा नंबर किसको मिलने चाहिए? दोनों तो बराबर एक्यूरेट है, मतलब एक्यूरेसी सफिशिएंट नहीं है। एक और चीज लगती है, इसे बोलते हैं प्रिसीजन। प्रिसीजन मतलब कितने आसपास होते हैं, कितने आसपास है, आसपास। तो ये ज्यादा प्रिसाइज आंसर है, ये प्रिसाइज आंसर नहीं है, इसलिए इसके ज्यादा नंबर मिलेंगे। सिंपल सी बात। अब समझते हैं दोनों के इंपॉर्टेंस है बेटा। देखो लेट से आपका आंसर आना चाहिए था 10, समझो एक बार आया 0, एक बार आया 20, तो ये एक्यूरेट है पर प्रिसाइज नहीं है। सिंपल सी बात है। चलो एक बार क्या करा, आपका आंसर आ गया 10 आना चाहिए था, आपका आंसर आ गया बिल्कुल 19 और 20, एवरेज 19.5। ये आंसर आसपास है सारे, तो ये प्रिसाइज तो है पर क्या ये एक्यूरेट है? दूर है बहुत, एक्यूरेट नहीं है, ठीक है। अब आपका जो आंसर आया, समझो बहुत सिंपल सी बात है बेटा, ज्यादा मुश्किल सवाल नहीं है, ठीक है। आपका आंसर बिल्कुल यही आ गया, एकदम यहीं के यहीं पर ही आ गया, तो इसका एवरेज भी सही आ रहा है और आसपास भी है, तो ये एक्यूरेट भी है और प्रिसाइज भी है। और आखिर के ऐसा हो जाएगा, आंसर आना है 10, आपका आंसर एक बार 100 आया और एक बार 500 आ गया, तो बकवास है ना, ये एक्यूरेट है ना ये प्रिसाइज है। प्रिसाइज है तो कितने आसपास आ रही है बात है। एक और एग्जांपल देखते हैं और समझ में आएगा। जब आप ये डार्ट्स खेल रहे हो, घर पे लेकर आए भैया डार्ट खेलेंगे हम ऐसे, वो मारते थे यूँ लेके आपने मारा, फचाक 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 मार रहे हो आप डार्ट्स में, ठीक है। पहला लगा यहाँ निशाना, यहाँ लगा, यहाँ लगा, यहाँ लगा, आप जीतोगे हारोगे? आपका आंसर हाईली एक्यूरेट है, देखो एवरेज करो बीच में आ गया, एक्यूरेट आंसर है, पर आप जीतोगे क्या? नहीं जीतोगे, क्योंकि प्रिसाइज नहीं है। अगला ने बोला प्रिसाइज, खचाक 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 खचाक, चारों यहाँ भर दिए, समझ रहे हो, तो भी नहीं जीतोगे।
क्यों नहीं जीतोगे? क्योंकि आंसर प्रिसाइज तो है पर एक्यूरेसी तो बहुत दूर है, एक्यूरेट नहीं है। ठीक है भैया, आपने बोला खचाक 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 खचाक, आपका आंसर ना तो एक्यूरेट है ना ही प्रिसाइज है, दूर दूर आ रहा है और सही भी नहीं आ रहा है। और आखिरी खचाक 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 खचाक, इसमें एक्यूरेट भी है और आसपास प्रिसाइज भी है। डिफरेंस समझ में आ गया बेटा सबको? एक्यूरेट मतलब एवरेज की बात होती है और प्रिसाइज मतलब कितना आसपास है। आप बताओ, आपका दोस्त बेस्ट फ्रेंड को बताओ आपका बेस्ट फ्रेंड कैसे खेलता है, ठीक है, क्या निशाना लगाया, आप ऐसे खेलोगे क्या? देखो ऊपर नीचे इधर इधर मार दिया, ले मैं जीत गया, एक्यूरेट है, प्रिसाइज नहीं है, लेकिन <laughs> तुम लोग यही करते हो, पक्की बात है। <laughs> बताओ क्लियर है? आप बताओ जीतने के लिए क्या लिखोगे, ऐसा चाहिए होगा आपको? 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर या 4 नंबर, कैसे जीतोगे आप? आंसर एक्यूरेट भी होना चाहिए बेटा और प्रिसाइज भी होना चाहिए। इसलिए एक्सपेरिमेंट में एक्यूरेसी और प्रिसीजन दोनों इंपॉर्टेंट होता है कि भाई तुमने निकाला वैल्यू, एक बार आंसर आना था 500, एक बार तुम्हारी वैल्यू आ गई माइनस हजार, एक बार 1500, तो तुम्हारी टीचर तुम्हें उठा के बाहर फेंक दो, मतलब कहीं नहीं है। एवरेज सही आया सर मेरा, अरे प्रिसीजन भी तो चाहिए बेटा, आसपास आंसर आना चाहिए। क्लियर है बच्चों बात? <laughs> अगला देखिए बेटा, एक सवाल है, सिंपल सा सवाल है, ये एक्सपेरिमेंटल का सवाल आया था लास्ट ईयर। देखो, diameter of spherical bob measured with vernier caliper yielded ये, ये, ये और ये, ठीक है, मींस डायमीटर बताओ कितनी हो जाएगी, बताओ कैसे निकालोगे? बहुत प्रैक्टिकल, इससे आसान कोई सवाल ही नहीं होगा। इसका एवरेज निकालना है, 3.33 प्लस 3.34 प्लस 3.33 प्लस 3.32 अपॉन 4, बस ये एवरेज निकालना है। है ये सवाल आया था बेटा। वाह कितना टफ है, इतना भी नहीं लिख रहा मैं तो डायरेक्ट इनको देख लेता हूँ बेटा। 33, 34, 33, 32 अपॉन 4 कर लेते फटाफट से, एकदम आसान सवाल, करो फटाफट से। क्या होगा, 2 ऐसे लिख लो भले से, 33, 33, 32, 34, क्या होगा, 4 2 6 9 12, 3 3 3 3 12, 132 डिवाइड बाय 4 करो, वही कुछ ना वही आना है उठ के, 12 4 3 जा 12, 33 आ जाएगा, वो आना भी वही चाहिए था। देखो दो 33 और एक ऊपर एक नीचे, तो आना 33 था, तो आंसर तो वही आ जाएगा 3.33।
थ्री पॉइंट थ्री थ्री आएगा आंसर। ये बिल्कुल करेक्ट है। ये क्यों करेक्ट हुआ? क्योंकि यहाँ पे पॉइंट के बाद दो डेसिमल है, तो पॉइंट के बाद आपको भी दो डेसिमल लगाने पड़ेंगे। आया भी समझ में? ये सवाल था इस बार की neet का, देख लो ऐसे सवाल आते हैं। ये इंस्ट्रूमेंट का सवाल आया था, देखो इंस्ट्रूमेंट बना था ना बेटा हर्षित तेरे को, ये था इंस्ट्रूमेंट का सवाल, देखो माओ माय गॉड, ओ ओ कितना टफ था, बिल मेरे मुँह से निकल आई। <laughs> ऐसे सवाल आते हैं, देख लो भाई तू, ठीक है। चलो तो अपन ने ये बात कर ली यहाँ पर एक्यूरेसी प्रिसीजन की। ये डायग्राम से समझ में आ जाएगा जब भी भूलोगे तुम। और सारे PYQ चैप्टर के हो चुके हैं, चैप्टर का इंट्रोडक्शन पार्ट आ चुका है, दस मिनट का चैप्टर बचा है बस। अब वो बात मुझे बताना जरूरी है क्योंकि सिलेबस में है, पता है आपको यूनिट क्या होती है, मेजर करने के काम आती है। अब आपने नाप लिया भैया ये लेंथ है कितनी, फीट, लेंथ, मीटर, सेंटीमीटर बताना पड़ेगा ना, तो नापने के काम हो जाती है। हाँ बेटा वेबसाइट गुरु देख लिया मैंने तेरा सवाल तेरे को। अच्छा अर्जुन का अच्छा तुम लोगों को कल संडे को टेलीग्राम पे वीडियो सॉल्यूशन आ जाएगा पूरे की पूरी क्लास का, लोड ना लो, ठीक है। चलो reference standard use to measure physical quantity. अब मन से नहीं बना सकते थे, लेट से मैंने बोला भैया मैंने अच्छा मास नापने के लिए मैंने नई यूनिट बना दी, इसका नाम रख दिया मैंने चिपकोग्राम, चिपकली के बराबर होता है, तो एक चिपकोग्राम बराबर एक चिपकली का वजन, एक चिपकोग्राम बना दी। तो यहाँ पे एक मास्टर था, बहुत बहुत गंदा मास्टर था, बच्चों को बहुत मारता था, उसको सर काट के रख दिया, बोला कितना कितना चिपको, तो बोला भैया ये मास्टर का सर बराबर पांच चिपकोग्राम होगा, five C G, five C H G चिपकोग्राम के बराबर होगा। सिंपल सी बात है। तो मैंने बनाया भैया नई यूनिट बनाई मैंने, तो मुझे उठा के बाहर फेंक दिया जाएगा, ये यूनिट कोई काम की नहीं है। क्यों? ये स्टैंडर्ड नहीं बन सकती। प्रॉब्लम क्या क्या है, क्योंकि स्टैंडर्ड यूनिट जो होती है बेटा वो फ-, उसमें क्या होता है, फिक्स साइज होनी चाहिए और वेल डिफाइंड होनी चाहिए। अब कभी चिपकली ने दो गाजर ज्यादा खा ली, दो मधुमक्खी खा ली, भैया तो चिपकली ने दो मच्छर खा लिया, मांस बढ़ गया उसका, फिर यूनिट फेल हो गई। हमेशा सेम होनी चाहिए वो चीज़, और रिप-, आराम से रिप्रोड्यूस कर सकते हो उसको। कैसे? कि चिपकली के तो बस एक मेल चिप-, फीमेल चिपकली को तो चुम्मा चुम्मा करवाना पड़ेगा, और फिर उनके बच्चे होंगे, फिर उनके बड़े होने का वेट करना पड़ेगा, वो पॉसिबल नहीं है इतना टाइम। वहीं लोहे वोहे को इजीली आप डुप्लीकेट कर सकते हो, तो इजीली रिप्रोड्यूसिबल भी नहीं थी वो, ठीक है। टाइम के साथ बदलनी चाहिए। मेरे चिपकली तो छोटे से बड़े होके फिर खाना खा लिया, वजन बढ़ गया, हक दिया, वजन कम हो गया, वो भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिजिकल कंडीशन के साथ बदलना नहीं चाहिए। मेरे चिपकली का तो अलग है, गर्मी में पसीना ज़्यादा निकल गया, जैसे चिपकली को पसीना नहीं निकलता, पर गर्मी और ग-, गर्म ठंडे में फर्क पड़ जाता है इसके अंदर बहुत सारी फिजियोलॉजी का, समझ में बच्चों। और इजीली का एक्सपेरिमेंटल होना चाहिए। जैसे मेरा भाई रहते हैं ऑस्ट्रेलिया में भैया, वहाँ बोला मास्टर का मुंडी काट के भेजी, बोला भाई मेरा तो चार चिपकली के बराबर आया, तेरा तीन चिपकली के बराबर आया, कोई और बड़ी चिपकली लिया एक चिपकली के बराबर आ गया। तो हर जगह ईजी नहीं है। तो स्टैंडर्ड यूनिट क्या होती है, चिपकोग्राम नहीं हो सकती। क्यों? सुटेबल साइज होनी चाहिए, वेल डिफाइंड होनी चाहिए, रिप्रोड्यूसिबल होनी चाहिए, बदलनी नहीं चाहिए, टाइम हो या फिजिकल कंडीशन के साथ हो या कोई भी एक्सपेरिमेंटली डुप्लीकेट कर सकता है। आए बच्चों बात समझ में?
तीन टाइप की यूनिट होती है, फंडामेंटल, डिराइव्ड और सप्लीमेंट्री, ठीक है। अब अलग-अलग टाइप के सिस्टम होते हैं इनके लिए, तीन तरीके के। आपका फंडामेंटल यूनिट क्या हो जाती है, जो अपन Basic यूनिट लेते हैं, जो एसआई सिस्टम ने डिफाइन करके रखी है। एसआई का फुल फॉर्म क्या होता है बेटा, international system of units, SI unit. तो एसआई यूनिट एक्चुअल में आईएसयू होता है, एसआईयू आईएसयू होता है, इंटरनेशनल सिस्टम of यूनिट। वो फ्रेंच में होता है, सिस्टम इंटरनेशनल दे यूनिट टाइप का कुछ लिखा हुआ होता है, फ्रेंच ही फुल फॉर्म होता है, इसलिए ऐसा यूनिट आया। उल्टा लिखते हैं वो लोग, कुछ कुछ चीजें अजीब अजीब होते हैं लोग, ठीक है। ये किसी पे डिपेंडेंट नहीं होते, बाकी सब इनसे डिराइव कर लेते हैं, जो डिराइव करते हैं नो डिराइव्ड UNITS बोलते हैं। सप्लीमेंट्री होती है जो डायमेंशनलेस होती है पर यूज में आ जाती है। दो ही सप्लीमेंट्री यूनिट में, एंगल और सॉलिड एंगल, एंगल और सॉलिड एंगल। बेटा इन सब पे आज तक कोई सवाल नहीं है, बकवास कर रहे हैं पर बस आखिरी के पांच मिनट कंप्लीट करने के लिए। सवाल सारे PYQ ऑलरेडी हो चुके हैं आपके, ठीक है। अगला देखो सवाल क्या है। अब सिस्टम of यूनिट में एसआई के अलावा अलग-अलग भी हैं, तो एक अपना सिस्टम होता है एफपीएस, सीजीएस और एमकेएस को ही एसआई यूनिट फॉलो करते हैं। एफपीएस मतलब फुट पाउंड सेकेंड, लेंथ नापते हैं फुट में, मास नापते हैं पाउंड में और टाइम नापते हैं सेकेंड में। क्रिकेट स्टेडियम का जो डायमीटर वगैरह होती है फुट में नापते हैं ना, आपको पता होगा इतने फुट की डायमीटर है क्रिकेट स्टेडियम वगैरह की। पाउंड में जनरली वजन नापा जाता है, वो आपने देखा होगा बॉक्सर वॉक्सर का 400 पाउंड का, 350 पाउंड का बॉक्सर है, तो बॉक्सर का वजन पाउंड में नापा जाता है, इसे एलबी से देते हैं, एलबी मतलब पाउंड होता है, ठीक है। सीजीएस यूनिट में सेंटीमीटर, ग्राम, सेकेंड, ठीक है। अपन के सिलेबस में चलते हैं एमकेएस यूनिट, मीटर, किलोग्राम और सेकेंड, जिसको अपन मेन फॉलो करते हैं। अलग अलग UNITS होती है और कुछ नहीं, ठीक है। <laughs> मेरा सिलेक्शन हो गया तो मैं आऊंगा इंदौर, भाई कभी भी आ जाए बेटा, कोई दिक्कत नहीं। अब ऐसा ही सिस्टम है, वही अपन ने जो पढ़ा एमएलटी का एलटी पढ़ा था, बस मीटर, किलोग्राम, सेकेंड, करंट का एम्पियर, अमाउंट of सब्सटेंस का मोल, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, कंडेला, ये इंपॉर्टेंट है बेटा। इसमें सिर्फ ये एक ही सवाल बनता है पूरे सिलेबस में। ल्यूमिनस इंटेंसिटी यूनिट होती है कंडेला, कंडेला किसकी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी की, बस। टेम्परेचर केल्विन में, सप्लीमेंट्री में दो है, एंगल रेडियन और सॉलिड एंगल स्टे रेडियन। आपको ऑलरेडी पता है बेटा, अब तो साल खत्म होने आ गया है, एग्जाम है एक महीने बाद, ये नहीं पता तो फिर मार खाएगा तू, पता होना चाहिए चीज। अब इससे तो पता फिर टेम्परेचर सर केल्विन में नापते हैं क्या? अरे बबलू क्या कर रहा है तू, 20 दिन में neet है टेम्परेचर बबलू को नहीं पता टेम्परेचर कैसे नापते हैं बेटा। How many of the following statement are correct, कितने करेक्ट है बताना है, 1 2 3 4 बताओ इसमें से, या आप कर इसमें बता दो इसमें से। आ, how many of the following नहीं, which is correct, how many हट दो, which Which of the following is correct, कौन सा करेक्ट? इनमें से भी एक ही करेक्ट है बेटा। नहीं, how many correct, how many सही था, कितने सही है बताओ, जल्दी बताओ। पहला देखिए, fundamental unit can only measure, ऐसे हट पागल है तू, कैसे भी कर सकता है तू फंडामेंटल को, बस जरूरत नहीं मीटर में करे, सेंटीमीटर में भी कर सकता है। फंडामेंटल यूनिट नापना है। Mass force upon acceleration and derived, हट मास होती है फंडामेंटल, ये दोनों डिराइव्ड होती है, गलत बात। सप्लीमेंट्री यूजलेस नहीं, बिल्कुल यूजलेस नहीं होती, काम आता है, एंगल काम का नहीं तेरे हैं, तो जब कोई लड़की पर लड़के आते तो मुंडी क्यों घुमाता है, घुमाता है ना, एंगल काम का है, फालतू बात है। Candela is used to measure intensity, गलत है बेटा, इंटेंसिटी नहीं, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी बेटा। सवाल ये गलत हो गया, आसान है, मुश्किल कुछ नहीं है। आगे देखिए बेटा, what is the unit of thermal conductivity? के फॉर्मूला होता है बेटा D Q by D T is K L by L delta T, काल डेल्टा टी, काटो बाय एल, याद करो याद आपको थर्मल में, क्यू होता है हीट, टी होता है टाइम, के निकालना है, A area, L length, T और डेल्टा टी टेम्परेचर है। बड़ा सिंपल है। Energy upon time, power watt में देते हैं, के area metre square, length M और टेम्परेचर केल्विन, काटो, के यूनिट क्या आ जाएगी, वॉट पर मीटर केल्विन। सिंपल आंसर क्या होगा इसका, फर्स्ट वाला। तो इजी सवाल आता है बेटा। बेटा इलेवेंथ का केमिस्ट्री नहीं पढ़ाऊंगा बेटा मैं, केमिस्ट्री पढ़ाना मैंने रिटायर हो गया केमिस्ट्री से, अब मैं सिर्फ फिजिक्स पढ़ाता है, ठीक है, ठीक है, क्रेजी क्रेजी इजी है। Damping force on a oscillation is directly proportional to velocity, F बराबर K V, force unit of constant of proportionality बता दो, ठीक है भैया, देखो फटाफट से देखो, फोर्स कैसे निकालते हैं, M L T minus two K, V होता है L T minus one, L L काटो, एम टी माइनस वन से एक कटेगा, टी माइनस वन बचेगा। मास का क्या हो जाएगा, के जी पर टाइम का हो जाएगा सेकेंड, के जी पर सेकेंड आंसर आ गया आपका, खत्म सवाल। यही सवाल आते हैं बेटा, और कोई सवाल ही नहीं होते आपको। सर सर ऐसे समझ नहीं आया, कोई बात नहीं। एफ बराबर के वी, फोर्स होता है मा, मास होता है वेलोसिटी अपॉन टाइम, एक्सेलरेशन हो जाता है, वी वी काटो, क्या आ गया मास अपॉन टाइम, आ गया के जी पर सेकेंड। कैसे भी करो बेटा, तुम्हें छोड़ खुला छोड़ दिया है, बस करो सवाल और कुछ नहीं। Unit of permittivity of free space, अरे ये तो अभी सिखाई आपको, एप्सिलॉन नॉट, होमवर्क करो चलो।
आखिरी टॉपिक है बेटा इंटर कन्वर्जन बेटा। तो जितने भी सिलेबस में आपके इंटर कन्वर्जन है पूरे सिलेबस के, ठीक है, पूरे सिलेबस के इंटर कन्वर्जन मैंने आपके तीन पेज में लिख दिए हैं। आपको चाहिए डिलीट कर दूं, बता दो आप जैसा बोलोगे। पूरे सिलेबस के इंटर कन्वर्जन मैंने तीन पेज में लिख दिए हैं, तो आपको चाहिए तो छोड़ूंगा, नहीं चाहिए तो मैं डिलीट कर दूंगा। क्या करना है बताओ, रहने दूं या डिलीट कर दूं? मैंने देखो वही लेंथ का हो गया, मास का, टाइम का, सारे डेंसिटी, जितने भी इंटर कन्वर्जन, प्रेशर, वॉल्यूम, जितने फिजिक्स प्लस केमिस्ट्री में जितने इंटर कन्वर्जन है सारे के सारे आपको एंगल वेंगल जितने सारे के सारे तीन पेज में लिख दिए, ठीक है, आपके लिए, ताकि आपको भटकना ना पड़े। मतलब आखिरी में परेशानी होती है ना सर कितना वो रट सर क्या याद होना चाहिए, याद होना चाहिए, आपके लिए एक बार में एक जगह पर है। तो भाई डिलीट कर दूं, काम का नहीं है, रहने दूं, डिलीट कर दूं, तो ये आपको करना है, ठीक है, मजाक नहीं है, फालतू में नहीं लिखे मैंने, मेहनत करी है बहुत, ठीक है। अब इंटर कन्वर्ट कर सके करते कैसे, सिंपल फॉर्मूला था नुन्नू फॉर्मूला, नुन्नू नेने पढ़ा था या नुन्नू पढ़ेंगे, एन वन यू वन बराबर N two U two, that's it. कुछ नंबर इंटू यूनिट बराबर नंबर इंटू यूनिट। जैसे मुझे एक सवाल दे दिया आपने, लेते हैं दस, मुझे पता है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल होता है। नुन्नू फॉर्मूला बड़ा सिंपल होता है बेटा, ऐसा मुश्किल मुश्किल कुछ ना होता है इसमें। मुझे बोला फाइंड वैल्यू of फिफ्टीन या हाँ value of five electron volt. Again direct common sense unitary से कर दो, ठीक है, ऐसे direct common sense unitary method से कर दो, भैया एक में इतना तो पांच में इतना होगा, नहीं सर दिमाग ही नहीं लगता हमारा कन्वर्जन में।
हाँ मैं हूँ डोरा, क्या आपको नुन्नू दिख रहा है? मुझे भी दिख रहा है, सिंपल। यहाँ पे एन दे रखा है फाइव, यूनिट दे रखी है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इधर एन निकालना है, यूनिट किसमें चाहिए, जूल में। अब आपको पता है ये कन्वर्जन पता होना चाहिए, रख दो, सिंपल है।
फाइव एक इलेक्ट्रॉन को क्या रख दोगे, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की power minus nineteen joule is equal to N into J. Joule से जूल काटो, एन निकल कर आ गया, सिक्सटीन फाइव एटी होता है, एट इंटू टेन की पावर माइनस नाइन आंसर आ जाएगा आपका, इतना जूल में हो गई वैल्यू। तो बड़ा इजी सवाल होता है बेटा, ठीक है, भयंकर आसान सवाल होते हैं, इसमें कुछ मुश्किल नहीं होता बेटा। तो सिंपल, आप नुन्नू की वजह से कोई से भी फॉर्मूले से कोई से भी यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हो, एक यूनिट से दूसरी यूनिट में जाना, नुन्नू का इस्तेमाल करें, सिंपल। आइए भैया समझ में, नेने पढ़ा था वहां पे अपन ने, ठीक है, वो किसमें था, रैंडम एरर के लिए। ये सिंपल होता है बेटा, पूरे सिलेबस में यही लगता है। तो आपको ये तीन UNITS पता होनी चाहिए बस बेटा, ठीक है।
तीन पेज भर के यूनिट एक साथ सारे यूनिट आपको दे दी बेटा, जितनी भी सिलेबस में सब एक साथ दे दिए। आए भैया, लास्ट सवाल आज का और चैप्टर खत्म। लास्ट सवाल, the density of a mass material in CGS system इतना दे रखा है, ठीक है। System of unit in which length is 10 centimetre, तो नया कोई नई यूनिट निकाल दी मैंने, लेंथ बराबर अपन ने लिख दिया नया, इसका नाम क्या रख दे, आयुध मीटर ए एम, ये 10 सेंटीमीटर होता है। और नई मास की यूनिट 100 ग्राम, आयुध ग्राम ए जी बराबर 100 ग्राम होता है। इसमें वैल्यू बताओ कितनी होगी, सिंपल है। डेंसिटी कितना दे रखा है इन्होंने, 4 ग्राम पर सेंटीमीटर का क्यूब, 1 ग्राम को रख दो एक बाय सौ, ग्राम को च-, ग्राम को क्या रख दोगे आप, ए जी बाय सौ रख दो, ए जी आ गया ये। और सेंटीमीटर को क्या रख सकते हो आप, वन बाय टेन, तो वन बाय टेन का क्यूब, ए सी का क्यूब, क्या ए एम का क्यूब कितना आ जाएगा, फोर बाय हंड्रेड, ऊपर आ जाएगा थाउजेंड, काटो काटो हो जाएगा forty, A G upon A M का क्यूब। तो ये नई यूनिट में निकल कर आ गया 40। तो बड़े फर्जी सवाल होते हैं बेटा ये, इन सवालों में बिल्कुल दम नहीं होता, एक नंबर के फर्जी सवाल होते हैं ये। कुछ नहीं बोला इन्होंने, इन्होंने नई यूनिट बना दी, 1 सेंटीमीटर और 100 ग्राम में बताओ, तो 1 सेंटीमीटर के नई यूनिट बना दी अपन ने आयुध मीटर, और एक 100 ग्राम की नहीं बना दी आयुध ग्राम। अब बस सेंटीमीटर की जगह पे ये रख दो और ग्राम की जगह पे ये रख दो, सॉल्व हो गया। बहुत फर्जी सवाल होते हैं ये, इनमें कोई दम वम भी नहीं होता। आए भाई क्लियर हुई बात? आखिरी सवाल हो गया है, करें रिवीजन, डाल दो नोट। पूरा चैप्टर बड़ा इजीली चालू होता है बेटा। क्या होता है चैप्टर के अंदर, N number of vernier caliper से स्टार्ट करें बेटा। अगर वर्नियर कैलिपर के वैसे होते हैं ना, एन डिवीजन बराबर इसके एन माइनस एक्स, तो लीस्ट काउंट एक्स अपॉन में एन हो जाता है इंटू मुच्छड़ या मुच्छड़ माइनस चिड़िया। लेंथ कैसे नापते हैं, main scale reading plus least count into vernier scale reading से नापा जाता है। अगर लेंथ एक्चुअल नापना है तो जीरो एरर को माइनस करना पड़ता है। माइक्रोमीटर में सेम लीस्ट काउंट हो जाता है, पिच अपॉन में नंबर ऑफ डिवीजन से। लेंथ नाप लेते हैं, क्या वही same M S R plus least count into C S R हो जाता है, इसमें अपना सर्कुलर स्केल रीडिंग आ जाती है। अरे बोलो भैया क्लियर है? अगला सात फंडामेंटल जो क्वालिटी क्वांटिटी होती है, एम एल टी कल्टी होती है, mass, time, length, current, amount of substance, temperature और ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ठीक है। इसको नापते हैं कैंडेला में, उधर लिखा हुआ है। 12 अपने Basic पप्पे डायमेंशन होते हैं, Basic Basic बताना चाहिए आपको। इसमें ये वेक्टर होते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड। अब नीटा M one L minus one T minus one होता है। ग्रेविटेशन याद करा M minus one L cube और T minus two. Force M L T minus two, energy M L two T minus two, basic basic है। एनर्जी में टाइम कर दिया तो टी माइनस वन हो गया, एच आ जाता है, ठीक है। अब समझो एल निकालते ई बाई आई का स्क्वायर, आर निकालते ई बाई आई का स्क्वायर इंटू टाइम, इससे आई निकल आ, ये निक, आर निकल के आ जाता है, ठीक है। सी निकाल लेते उल्टा करना पड़ता है अपना क्यू स्क्वायर बाई ई का, इससे ई निकल आता है, अपना सी निकल आता है। इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स अपॉन में चार्ज, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड अपॉन में एल टी माइनस वन, इससे आ जाता है अपना ये। एप्सिलॉन डायरेक्ट है, माल्ट लिखो one two three four minus minus, mu one two one two, malt लिखो one two one two minus two minus two कर दो, सिंपल सिंपल बात हो जाती है। अगला छह कोइंसिडेंसेस, टाइम का R C L by R और L under root L C तीनों टाइम के बराबर होता है। स्पीड ऑफ लाइट सी बराबर one by under root mu ही होती है, जो कि under root L T minus one के बराबर आता है। Work एनर्जी टॉर्क तीनों का direction M L two T minus two होता है। फोर्स इनटू टाइम या इंपल्स या मोमेंटम सबका Dimension सेम होता है। एनर्जी इनटू टाइम एच बराबर एल बराबर एम, एंगुलर मोमेंटम बराबर एम वी आर होता है, जो M L two T minus one हो जाता है। और आखिरी energy density energy upon volume, epsilon T square B square mu naught P, pressure force upon area stress, ये सारे लास्ट मॉड्यूलस, ये सबका क्या होता है M L minus one T minus two होता है। प्रेशर से निकाल सकते हैं, फोर्स अपॉन एरिया से डायरेक्ट निकल आता है। रूल्स Dimension के ऐड करने के क्या होते हैं बेटा, Dimension में ए अगर ऐड सब्ट्रैक्ट इक्वल टू करा तो Dimension बराबर होगा, और साइन कॉस ई की पावर इन सब के अंदर जो भी होता है Dimension लेस होना चाहिए। एरर रैंडम होता है, नेने नेबर निकालना आता है आपको, ऑब्जर्वेशन का बड़ा होगा एरर कम हो जाएगा। सिस्टमिक में तीन टाइप के होते हैं, पर्सनल टेक्निक, इंस्ट्रूमेंटल जिसका टाइप होता है जीरो एरर, ठीक है। एब्सोल्यूट डेल्टा ए डिफरेंस निकलता है, रिलेटिव में रेशो आ जाता है और एरर में इंटू हंड्रेड कर देते हैं। जब भी ऐड सब्ट्रैक्ट करेंगे हमेशा क्या होगा, ऐड हो जाएगा एब्सोल्यूट एरर, और जब भी मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे हमेशा क्या हो जाएगा, ऐड परसेंटेज एरर। काम का सवाल सिर्फ यही आता है, ए बराबर बी के और एन है, एन नीचे आ जाता है परसेंटेज के टाइम पे, और कुछ नहीं, चेंज परसेंटेज निकाल लेते हैं बेटा। एक्यूरेसी प्रिसीजन में एक्यूरेसी मतलब एवरेज जो होता है ये एक्यूरेट है, प्रिसीजन नहीं है। प्रिसाइज मतलब ये आसपास आना चाहिए, असली वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, ना एक्यूरेट है ना प्रिसाइज है, एक्यूरेट भी है प्रिसाइज भी है, ये सबसे बढ़िया होता है, होना चाहिए, ठीक है। सिग्निफिकेंट में अगर पॉइंट नहीं है तो आगे पीछे दोनों के जीरो कोई मतलब के नहीं है, पॉइंट डाल दे तो पहले के जीरो बकवास, सिर्फ बाद के जीरो मतलब के होते हैं। राउंड अगर आप ऐड कर रहे हो कभी भी, अगर आप किसी को भी ऐड करते हो बेटा तो क्या होता है, हमेशा ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो पॉइंट के बाद के सिग्निफिकेंट सेम हो, सिग्निफिकेंट जो होते हैं कम होने चाहिए। और अगर आप क्या कर रहे हो, मल्टीप्लाई कर रहे हो या डिवाइड कर रहे हो तो टोटल में सिग्निफिकेंट कम होने चाहिए, सिग्निफिकेंट कम वाले के बराबर होने चाहिए। सिंपल रूल होते हैं बेटा। राउंड ऑफ में अगर फाइव के पहले ऑड है तो वन हो जाएगा, अगर फाइव से बड़ा है तो और छोटा तो निकालना आता है, फाइव में प्रॉब्लम आती है तो वन एक जोड़ देंगे, इवन दिखने में अच्छा लगता है, इवन है तो कुछ नहीं करेंगे। यूनिट अभी अपन ने पढ़ ली, वही सातों क्वांटिटी की है, मास की किलोग्राम, लेंथ की मीटर, टाइम की सेकेंड, सी करंट की एम्पियर, ए अपना अमाउंट ऑफ सब्सटेंस की मोल है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी कंडेला है, टेम्परेचर की केल्विन है। कन्वर-, कन्वर्जन नुन्नू से कर देते अपन फटाफट से कोई सा भी। सीरियस यूनिट में ग्राम सेंटीमीटर सेकंड है, एफपीएस से पाउंड फीट सेकंड हो जाता है। सप्लीमेंट्री एंगल रेडियन और सॉलिड एंगल स्टेरेडियन।
सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल क्यों लिख दिया, स्टेरेडियन आएगा, स्टेरेडियन। एंड यहाँ आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। सेव कर दो, बोले ना उड़ ना जाए, क्योंकि बहुत बड़ा फाइल हो गई है ये। सात बार बनाई मैंने बेटा फाइल, सात बार इंप्रूवमेंट करा, बना बना के, बना बना के, तब जाके आपके लिए परफेक्ट रेडी हुआ है बेटा। कैसे ये लेक्चर बना मेरे को पता है, मजा आया नहीं आया भाई बताओ। अब हो गया सिलेबस खत्म पूरा। पुराना लेक्चर बेटा केमिस्ट्री के मेरे मिल जाएंगे, pw के ऐप पे पड़े हुए होंगे, टेलीग्राम पे बहुत सारे लोग, इधर यूट्यूब पे बहुत से लोग पायरेसी करके डाल देते हैं। हालांकि pw के खजाना अगर होगा तो वहाँ मिल जाना चाहिए तुमको एक्सेस। क्रैश कोर्स के लेक्चर ढूंढ लेना, लास्ट ईयर जो कराया था उससे बहुत शॉर्ट में कराया हुआ होगा, ठीक है भैया। बहुत प्यारा सफर था अपना, हम्म, छः सात आठ, तीन घंटे में हो गया, छोटा चैप्टर था। अब बताओ मजा आया नहीं आया, इंटरेस्टिंग था? <laughs> चलो महा रिवीजन अगर मौका मिलेगा तो करा दूंगा बेटा, ठीक है। सब इंस्ट्रूमेंट वगैरह सब कुछ हो गया, मजा आया नहीं आया तुम सच बताओ। तो बहुत छोटी सी एक बात करनी है बेटा आप लोगों के, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। तो प्रचंड मेरा पहला लाइव यूट्यूब बैच था इतना बड़ा लेवल पे जिस पर अपना काम करा, और मजाक नहीं करा, दस हज़ार बच्चे से चालू किया था, हज़ार बच्चे एक दिन रुके, जो आपको बोलते हैं वन टेंथ ही होते हैं जो एक्चुअल में आखिरी तक पढ़ते हैं, आप वो लोगों में जो आखिरी तक बैठे हैं पढ़ने के लिए। तो बहुत इमोशनल मोमेंट है मेरे लिए भी बेटा ये, ठीक है। और, अ, बहुत मज़ा आया अपने को इसके अंदर। लीडर बोर्ड दिखा देता हूँ आपको मैं। और, अ, मतलब भयंकर मेहनत करी यार, इतनी मेहनत कोई नहीं करता। आठ आठ नौ नौ घंटे आप भी बैठे रहे, मैं भी बैठा रहा, साथ में पढ़ाई करिए, सब भूख प्यास खाना वाना सब छोड़ के बैठे हो। बस अब एग्जाम बहुत पास आ गई है बेटा, पता है। और जब एग्जाम पास में आती है ना, अंदर घबराहट बढ़ती है, ठीक है। कई बार पढ़ने का मन नहीं करता, अजीब लगने लगता है, हमको ही लगता है यार, हर लेक्चर के पहले लगता है। जैसे आज के लेक्चर के पंद्रह मिनट पहले ही बोला था यार होगा नहीं होगा, अच्छा जाएगा नहीं जाएगा, जो कि मैंने खुद को चेंज करा। वन ईयर के लिए पर स्क्रू मैंने स्टार्टिंग में पढ़ाया, एंड में पढ़ाने की जगह। मैं वो, वो टफ पार्ट पहले लूंगा, मैंने इंट्रोडक्शन सबसे आखिरी में कर दिया, क्योंकि उससे सवाल ही नहीं आते ना बेटा। मैंने उल्टा गेम खेला, बोला यार सवाल आते हैं, अम, उसके अकॉर्डिंग करवाऊंगा, ठीक है। स्टार्टिंग से तो इलेवेंथ वाले ही पढ़ लेते, पर थोड़ा उल्टा कर दिया मैंने, बोला नहीं यार इलेवेंथ वालों के पास तो अभी बहुत टाइम है, अभी आप ड्रॉपरों पे फोकस करना जरूरी है। तो ड्रॉपरों के लिए सबसे अप्रोप्रिएट कौन सा था, उस हिसाब से मैंने पढ़ाया, ठीक है। और, अ, बहुत बहुत मिस करूंगा आप लोगों को बेटा मैं, ठीक है। पहला बैच है मेरा ये इस साल का। अब यूट्यूब का इतना बड़ा बैच पहली बार पढ़ाया मैंने, पहली बार सिलेबस कंप्लीट हुआ है मेरा ऑनलाइन में, क्योंकि इसके पहले तो मैं कोचिंग में बदलता था ना बेटा दो दो महीने में। <laughs> pw इकलौती है जिसमें मेरे को मजा आया पढ़ाने में सबसे ज्यादा। अब मजा तो सब जगह पे आता है, मतलब pw में आके मैं गया नहीं। <laughs> बोला कि अच्छा फिर ये भी बदल लोगे? नहीं नहीं, pw नहीं बदल रहा बेटा, मैं pw में ही रहूंगा कई सालों तक, चिंता मत करो, ठीक है। तो <laughs> बहुत अच्छा टाइम अपन ने स्पेंड करा है, बस टेंशन मत लो बेटा, बहुत टेंशन का टाइम आ रहा है। अभी अभी दस दिन में इतना प्रेशर बढ़ जाएगा ना, घर वाले पूछेंगे, दोस्त फोन कर रहा है, बोला तेरा सिलेबस हो गया, मैंने पच्चीस बार रिवीजन कर लिया बेटा, मैंने तो सौ बार एनसीईआरटी पढ़ ली मैंने बेटा, हर दिन दो बार पढ़ता हूँ मैं पूरी एनसीईआरटी, पूरी याद है मेरे को। ये परेशान करने आएंगे क्योंकि ऐसे आप भी दूसरों को करो, पता है, उल्टा परेशान कर दो, कोई बोला अरे तेरा सिलेबस कर, हाँ चार बार हो गया, नहीं हुआ तो क्या फर्क पड़ता है, उससे क्या पता पड़ रहा है, सिलेक्ट तो यूं भी नहीं हो रहे थे। किसी को तुम्हें डिप्रेस मत करने दो, ठीक है, फुल कॉन्फिडेंस है। तो एग्जाम के पहले कुछ कुछ चीज़ें याद रखना। एक तो एग्जाम अगर तुम्हारी दो बजे स्टार्ट होगी तो नौ बजे से पानी पीना बंद कर दो, ठीक है, मजाक नहीं, नौ के बाद पानी पीना बंद कर देना, गर्मी का टाइम है, कंट्रोल करके पीना, बहुत कम कम बूंद बूंद लो, क्यों एग्जाम में सुसु आ जाएगी, भाग के जाना पड़ेगा वहाँ पे, दो चार मिनट पाँच मिनट पूरे वेस्ट हो जाते हैं, वो बचाना होता है बेटा आपको। बहुत ये सिंपल सिंपल बात है। पहले एक चेकलिस्ट बना लेना, क्या क्या लेकर जाना है, आधार कार्ड ले जाना है, ड्राइविंग लाइसेंस ले जाना है, जो भी दोनों में से ले जाना है, जो जो चीज़ें ले जानी है, पूरा स्ट्रिक्ट एक लिस्ट बना लो, उस इसको चेकलिस्ट को पूरा दिख कर एक दिन पहले बैग जमा लो, लेकर जाओ। अंदर तो कुछ भी यूं भी ले जाने नहीं देते, वो Basic आइडेंटिटी वगैरह के अलावा कुछ भी नहीं लगता है। बहुत अच्छे से उस चीज़ को परफेक्टली कर लो, ठीक है। अपना पेन लेकर जाओ, पेन लेकर जाओगे तो भगा देंगे, वो पेन देते हैं, फिर भी एक बैकअप लेके चले जाओ, नहीं दिया तो ब-, बोलेंगे तो बाहर रख देना कहीं पर भी रस्ते वस्ते में, बाद में जाओ तो मिले तो मिले, नहीं तो कोई ले गया तो ले गया, कोई दिक्कत नहीं, पेन ही तो था, ठीक है। और खाना बहुत ज़्यादा मत खाना चालू कर देना सुबह सुबह से, लाइट सा ब्रेकफास्ट करना थोड़ी एनर्जी के लिए, ग्लूकोज की बोतल थोड़ी सी पानी भर के लेके जाना, पानी ग्लूकोज वाला पानी, एग्जाम में जाने के बाद थोड़ा सा एक ग्लास पिया, फट से घुस गए एग्जाम देने के लिए, थोड़ी एनर्जी रहती है ग्लूकोज है तो, क्योंकि ज़रूरी है बेटा। ऐसे वहाँ बाथरूम आ गए तो फिर सुसु पोटी में बाट लग जाती है, पंद्रह मिनट निकल जाते हैं एग्जाम के। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। क्या क्या लेकर जाना है, चेकलिस्ट पूरी बना दो, बाकी मैं आपको एक दो दिन में, दो चार दिन में एक neet के पाँच तारीख को ना, एक तारीख को मैं चेकलिस्ट दे दूंगा, ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, यकीन सिक्स पॉइंट में डाल दूंगा, तो याद से देख लेना उस चीज़ को, ठीक है। इंस्टाग्राम पे भी डाल दूंगा, हर जगह डाल दूंगा इंपॉर्टेंट चीज़ें। और एग्जाम में जब तुम बैठे होगे, अगर तुमसे कोई सवाल बन रहा है तो ओवर कॉन्फिडेंट नहीं हो तो भी थोड़ा सा, थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंट चलता है बेटा। Over confidence is always better than under confident, याद रखना। तुमसे अगर कोई सवाल नहीं बन रहा तो मानो किसी से नहीं बन रहा, मेरे से नहीं बना किसी से नहीं बनेगा, मेरे से बन गया तो हाय मेरे से तो बन गया, तुम लोग होते कौन हो, मैं ही टॉप करूंगा। हमेशा ऐसा कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल 99 पर टच करके रखो, डिप्रेस नहीं होना। पांच सवाल नहीं बने, अरे कोई बात नहीं, पांच नहीं बने किसी से नहीं बनेंगे पांच, सभी बेकार है, सवाल ही टफ आए, कोई दिक्कत नहीं, मैं आगे करता हूँ सॉल्व, ठीक है। ड्रेस कोड फॉलो जरूर कर लेना बेटा, है ना। मैं बताऊँ कुछ नहीं, पजामा पहन के जाओ, पजामा चप्पल और ऊपर मस्त बनियान वाली टी शर्ट आती है ना, स्लीवलेस टाइप या थोड़ी सी हाफ हाफ स्लीव, बस बनियान वाली टी शर्ट पहनो, मस्त नीचे ऐसे मस्त पजामा पहनकर जाओ, छोरा छोरी दोनों बेस्ट चिल एकदम, ठीक है। लड़कियां बालों में चिट मत छुपाना, पकड़ में आ जाती है, ठीक, पकड़ लेते हैं वो लोग, बाल में चिट मत छुपाइए, लड़कियां करती है बाल में चिट छुपा देती है, ठीक है। वो स्कर्ट स्कर्ट के नीचे भी छुपा के ले जाती है, मत करिए, पकड़ में आ जाती है बेटा, बहुत इजीली पकड़ लेते हैं। neet में चीटिंग करना बहुत मुश्किल है, ठीक है, वो मत करना। बात समझ में आए? सिंपल सी बात है बेटा, जिसने अब तक पढ़ना चालू नहीं करा है, अब चालू करा है तो अब मत करो, अगले साल की तैयारी करो बेटा, ये टाइम अब ड्रॉप लेने, अरे ये साल आप अगर पढ़ना ही तो करो। और ये सब होने के बाद भी सिलेक्शन नहीं हो, हो जाए तो बहुत ही बढ़िया, मिलने आओ अच्छा लगेगा, नहीं हो तो भी मिलने आ सकते हो तुम, तुम्हारा बड़े भाई का घर है, ठीक है, कभी भी कहीं पर भी रोड पे भी मिल जाए तो बस कुछ नहीं, याद कर लेना एक बार बड़े भाई को, ठीक है। कभी भी कुछ भी लाइफ में ज़रूरत पड़े बेटा, तुम्हारा बड़ा भाई है, ठीक है। एक चाइनीज़ कहावत रहती है बेटा कि एक दिन का टीचर हमेशा का बाप बन जाता है। तो अगर किसी ने आपको एक बार लाइफ में पढ़ा दिया तो वो फादर समान हो जाता है आपके। तो आपन ने तो बहुत ज़्यादा ही पढ़ा दिया, घंटे घंटे पढ़ाया है, ठीक है, तो बाप तो नहीं बनना हमको, we are not daddy, daddy material, हम बड़े भाई जैसे, ठीक है। तो आप लोगों को कुछ भी लगे कभी भी लाइफ में, आप बिंदास रीच आउट कर सकते हो कभी भी, टेंशन नहीं लेना, ठीक है। तो और नहीं सिलेक्ट हो तो परेशान मत होइए भैया, ठीक है, तो गलत कदम मत उठा लेना बस। बहुत तरीके सक्सेस के, neet इकलौता तरीका नहीं है, ठीक है, हजारों रास्ते सक्सेस होने के, कोई और रास्ता मिलेगा यार, निकाल लेंगे, टेंशन नहीं लेना, ठीक है। लीडर बोर्ड देख लो यार, याशिका फिर से टॉप कर दिया बच्चा, Rohan, Huda, cyanobacteria, Afreen, Shikha, Anisha, S S, Indrajeet, Vedika, Deepesh, lucky gamer, Charu, Suchi, Rashi, Rashi, Madhu, Khushi, Ayushi, Vaishnavi, Yoronix, Ritvika, Rutuja, tiny kid, Ripu Sudhan, eleventh के बच्चे भी टॉप कर रहे हैं, Aishwarya, Ritul, Hrithik, Nisha, future, Akki, Shanu, Bubble, Sulekha, Manal, Purva, Soni, N Rai, Malti, doctor Ayudhya, <laughs> Ankit, Neha, Gauri, Soumyajit, Bharti, Ravi, Simranpreet Kaur, Ruby, Himani, Rana Jiyar, Heena, Jayant, और बच्चे लोग भी देख लो बेटा, ले लो स्क्रीनशॉट लेना हो तुमको तो, इसके बाद कहाँ ही मौका मिलेगा, हैं, ठीक है। देख लो हंड्रेड तक दिखा देता हूँ, चलो आखिरी दिन है, थोड़ा सा और एक सौ दस तक देख लो, जाओ देख लो यार, तुम भी क्या याद रखोगे, चलो देख लो थोड़ा और देख लो, देख लो, देख लो वन फिफ्टी तक देख लो, ठीक है, पढ़ लो, हो गया ये, यही था यार, ठीक है। बाकी तो यकीन सिक्स पॉइंट में रिवीजन होगा, सब टीचर मिलके लेंगे रिवीजन को, तीन लेक्चर में लूँगा, ऐसे कर करके सब टीचरों ने आपस में बांटा revision, three point two, four point five point, बढ़िया रिवीजन होगा, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। सिक्स पॉइंट टू में रिवीजन होगा, अच्छे से होगा, ठीक है। <laughs> ब्लैकिंग में आप रिप्लाई करूंगा आज क्लास के बाद, कल संडे में पूरे दिन में जो जो मैसेज करेगा सबको रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। मिलते बेटा, बहुत उम्मीद है आपसे और बिल्कुल उम्मीद नहीं भी है आपसे, दोनों चीज़ें। सिलेक्शन लेकर आओ तो बहुत बढ़िया, नहीं लेकर आओ तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अपना बेस्ट दो लड़ाई में, जीते हारे सेकेंडरी है यार, फिर क्या करना है तब की तब सोचेंगे, एग्जाम देने का ये नहीं होना चाहिए आए यार और मैं जो हुआ बेस्ट करा हमने हमारा। सबके लिए हर चीजें नहीं होती, ठीक है। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट रखो, गलत कदम नहीं उठाना, ठीक है। और कभी लगे बहुत भयंकर डिप्रेशन हो रहा है सर, नहीं हो पा रहा एग्जाम के बाद, नहीं हो सिलेक्शन, रिजल्ट एग्जाम देने के बाद खत्म हो गया, कुछ भी नहीं हुआ, तो भाई को याद करना, तुमसे बेकार हालत में मैं था, ठीक है, टेंशन ना लो, ठीक है भैया, बेस्ट of लक। डाउट देख ले किसी का कुछ है तो। लव यू बेटा, लव यू चित्रांशु, बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चा। आज तो आपने फॉर्मूला भी रिवाइज करवाना थे ना, रिवाइज करवाते थे बेटा लगभग सारे फॉर्मूला। फाइव एटी तक लाना है, प्लीज गाइड अबाउट। फाइव एटी से सिक्स फिफ्टी लाने का तरीका बेटा ईजी है, टेस्ट दे। पाँच सौ पचास के बाद सिर्फ टेस्टिंग नंबर बढ़ते हैं और कुछ नहीं होता। टेस्ट का एनालिसिस का क्या गलती करा, उसे मिस्टेक मत करा। नेक्स्ट अब आप लोगों को बेटा सिर्फ टेस्ट देना है, full syllabus, full syllabus, full syllabus रोज दो। सुबह एक टेस्ट दो, एनालिसिस करो, शाम को वही दो, फिर दो, फिर दो। अगर अच्छे नंबर कंटिन्यू बढ़ने लगे तो सुबह शाम, सुबह शाम टेस्ट दो। सिर्फ टेस्ट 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 दो। जितनी गलतियां कर सकते हो आने वाले बीस दिन में कर लो बेटा, दाव से जाओ। पपी पॉइंट्स अच्छे से पढ़े हुए हैं तुमने, पपी पॉइंट्स पढ़ो, टेस्ट दो, बस, और कुछ नहीं करना, तुम फोड़ोगे। मेरा आशीर्वाद है बेटा, अच्छे से करोगे, जितना हो सकता है बेस्ट दो, ठीक है। होए तो भी कॉलेज में जाकर घमंड नहीं करना, कुछ शुरुआत ही होगी वो भी फिर से, तब भी दिक्कत हो भाई को याद करना, नहीं हो तो भी भाई को याद करना। सिंपल सी बात है, भाई को याद करते रहना। खुश तुम हो याद करो ना करो, दुख हो और गम में जरूर याद करना, ठीक है। ठीक है बच्चा पार्टी, कोई ऐसा बोल रहे हो भूल जाओगे, अभी देखना दो दिन बाद भूल जाओगे। कौन कल, कल को रोड में मिल गए तो बोलोगे कौन है भाई तू, अच्छा मास्टर है, पढ़ाता पढ़ाता है, ठीक है ठीक है निकल, ऐसा ही होगा ना। <laughs> चलो कोई बात नहीं बच्चा, आज नहीं सिलेक्शन, चलो मिलते बेटा, ठीक है, कभी जरूर मिलने आना। Bye bye, love you.